So hello dear students, I welcome you all in this very first session of JEE Ultima series. जैसा कि बच्चों मैंने आपसे स्ट्रेटजी सेशन में प्रॉमिस किया था कि आपके जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं वो हम आपको रिवाइज करने वाले हैं, तो आज उसका आगाज हो चुका है। और पता है कौन से चैप्टर से आप देख पा रहे हैं? Physics का one of the most important chapter, और ऐसा चैप्टर जिससे बच्चे बहुत डरते हैं। इनफैक्ट आप बच्चों ने ही हमको कमेंट बॉक्स में लिखा था कि सर इलेक्ट्रोस्टैट से पहले स्टार्ट करवा दीजिए, तो बच्चों इलेक्ट्रोस्टैट से आपका आज स्टार्ट होने वाला है। इस चैप्टर के नाम से जो करंट दौड़ जाता है वो करंट आज आपकी एनर्जी में भी दिखना चाहिए बच्चों जब आप उसको पढ़ रहे होंगे, राइट। अब ऐसे में मेरे को दो बातें आपसे बोलनी है। पहली बात तो ये है बच्चों कि जब सर पढ़ा रहे होंगे ना उस टाइम आपको नोट्स खुद के बनाने की जरूरत नहीं है, because वो जो भी एंटायर नोट्स होंगे जो ऑलरेडी इसके, आ, सर लिखेंगे, आपको एग्जाम्पल्स कराएंगे, सारी चीज़ें, उसका पीडीएफ ऑटोमेटिकली आपको जेई के टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल मिल जाएगा। लेकिन दूसरी बात, आपको नोटबुक और पेन साथ में जरूर रखना है बच्चों, सो that जब सर आपको क्वेश्चंस करा रहे होंगे ना तो आप खुद भी साथ साथ में सॉल्व कीजिए, कोशिश कीजिए सर से भी पहले सॉल्व कर लें और सर को कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर बताना। सही हो गलत फर्क नहीं पड़ता बच्चों, लेकिन जैसा मैंने आपसे प्रॉमिस मांगा था कि आपका डेडिकेशन और सिंसियरिटी रिक्वायर्ड रहेगी अगर वाकई में आपको फाइनल अपने ड्रीम कॉलेज और ड्रीम ब्रांच तक पहुंचना है, तो आप ऐसा करोगे या नहीं मेरे को कमेंट बॉक्स में सबसे पहले बताओ कि हाँ हम कमिटमेंट देते हैं सर, अपनी तरफ से क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, पूरे इन्वॉल्वमेंट के साथ पढ़ेंगे। तभी बच्चों आपको ना इस सेशन में वो क्लासरूम वाली एकदम फील आने वाली है और बहुत मजे से पढ़ने वाले हो आप, सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होने वाले हैं। बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को देख के, मोस्टली बच्चे ये बोल रहे हैं कि यस सर हम इस चीज़ को करते रहेंगे, आंसर्स देते रहेंगे। That's wonderful बच्चों। नेक्स्ट बात जो सर आपको ये चैप्टर पढ़ाने वाले हैं वो है हमारे आशीष अजमेरा सर, Physics के one of the very good and senior faculty हैं। So Ashish sir, I welcome you, come over to the stage and it is over to you now. बहुत मजे से पढ़ना बच्चों, all the best. Ashish sir please.
Thank you so much sir. Hello बच्चों, क्या हाल है आप सबके? I hope आप सब लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई को पूरा अच्छे से करने की पूरी इच्छा से लगे हुए होंगे, है ना। तो बच्चों, अ, मैं स्वागत करता हूं allen डिजिटल की तरफ से। आपके लिए एक हम बहुत शानदार सीरीज़ लेकर आए हैं, इसका नाम है JEE Ultima series. जैसा कि अनाउंसमेंट भी हो चुका है, अब सभी चीज़ों का, है ना, पर्दा उठ गया है, आपको पता है कि ये सब क्या होने वाला है, है ना। तो इसके अंदर आज जो है हम जो टॉपिक लेकर आए हैं इसमें वो है Electrostatics. बच्चों इसके अंदर हमने देखिए कोशिश की है कि वो प्रॉब्लम, वो एरियाज, वो कॉन्सेप्ट जहां बच्चों को प्रॉब्लम ज़्यादा आती है वो हम फोकस करें, जैसा हम पहले भी अनाउंस कर चुके हैं, उनके अंदर हम चलेंगे, उनको हम पढ़ेंगे, है ना। बच्चों की जो प्रॉब्लम रहती है, हम जो पढ़ाते हैं वो एक्सपीरियंस से, अनुभव से हमने देखा है यहाँ प्रॉब्लम आती है, वो भी मैं आपको बताता चला जाऊँगा।
मेरा ये मानना है कि एक स्मार्ट तरीके से आपका एक रिवीजन हो रहा होगा। स्मार्ट इसलिए कि जो प्रॉब्लम वाली चीज़ें हैं, भाई सिंपल वाली चीज़ें तो कर लेते हैं बच्चे, आप भी कर लेंगे, पर जब वहाँ जहाँ प्रॉब्लम वाली चीज़ें कि यहाँ ज़्यादा प्रॉब्लम आती है तो आपको देख करके रिलेट होगा कि यार ये मेरी भी प्रॉब्लम सही हो रही है। तो आप मुझे बिल्कुल इसमें कमेंट करके बताइएगा, मैं देखूंगा इसके अंदर कि यस वाकई में यही सर, ये, ये भी मेरी भी यही प्रॉब्लम है, ऐसा लिखिएगा जो प्रॉब्लम आपको अपनी प्रॉब्लम फील हो रही होगी उसमें, ठीक है, तो उसको हम मैच कर पाएंगे, ठीक है। तो बच्चों Start करते हैं इस टॉपिक को। ये जो टॉपिक है, चैप्टर है, इलेक्ट्रोस्टैटिक है, देखिए है ना, ये एक वाइट जो है बड़ा चैप्टर है, तो इसको हम दो लेक्चर में कवर करने वाले हैं। और अब इसके अंदर हम जो चीज़ें लेने वाले हैं इसमें बच्चों यकीन मानिएगा ऐसे इंपॉर्टेंट बढ़िया कॉन्सेप्ट्स हैं जो एडवांस मेंस सबके लिए एप्लीकेबल है, है ना। तो यस I hope आप सबको बड़ा मज़ा आएगा। और देखिए बच्चों मैं ये कहना चाह रहा हूँ आप लोगों से कि जब भी अपना क्वेश्चन चले, सीखने की अगर जिनमें लगन है ना, वो क्या करेंगे, क्वेश्चन मैंने जब दिया, जैसे टॉपिक मैंने पढ़ाया, उसके बाद जब मैं क्वेश्चन दूंगा तो एक बार के लिए आप उसको रोक करके या आप देखें कि मैं मुझे सॉल्व करना है, एक बार सॉल्व करके आंसर दीजिएगा, मैच करिएगा कि क्या आप सीख भी गए हैं क्या उसको। ट्रिक्स भी हमने बोला है कि कुछ कुछ जगह ट्रिक्स भी आती है, तो दिल थाम के बैठिए बच्चों, यहाँ पर भी आज ट्रिक्स आने वाली हैं, बड़ा मजा आने वाला है। तो जो लगन से बैठे हैं, सीखने के लिए बैठे हैं, सीखने के एटीट्यूड से बैठे हैं, उन्हें वाकई में बहुत कुछ गेन होगा, ये मेरा वादा है बच्चों आपसे, है ना। तो आइए बच्चों यस इसे Start करते हैं। देखिए काफ़ी बच्चे सही से कमेंट कर रहे हैं, बढ़िया लिख रहे हैं, यस काफ़ी इंतजार है। चलो बच्चों Start करते हैं हम इस पूरे टॉपिक को, ठीक है ना। तो बच्चों चैप्टर का नाम है आज Electrostatics, ठीक है, आपको अनाउंस हो ही गया था ये। तो क्या बोलते हो, फील आ रही है ना, बिजली चमक रही है, आपको थोड़ा सा लग रहा है ना, दैट्स Electrostatics, ठीक है। Electrostatics को हम Start करते हैं बच्चों। तो जैसा कि कुछ बेसिक चीज़ें हैं, चार्ज, चार्ज के बारे में हम जानते हैं। चार्ज अगर रुका हो तो पूरा एक चैप्टर आता है, इसका नाम है Electrostatics, है ना। रुका हो या नियरली चल रहा हो, है ना, उसको बोलते हैं वेरी स्लोली, सारी जो काइनेटिक एनर्जी और इनके पोटेंशियल की डेफिनेशन है उसमें। और अगर चार्ज फ्लो होने लग जाए तो नया चैप्टर बन जाता है, उसका नाम है करंट इलेक्ट्रिसिटी। तो ये जो चैप्टर है, हम Electrostatics की बात करेंगे इसमें, है ना। तो अब हम वो कॉन्सेप्ट्स लेंगे इसके अंदर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये पहले ही हम बता भी चुके हैं। तो अब देखिए बच्चों, प्री रिक्विसाइट्स, प्री रिक्विसाइट्स वो होता है कि हमें इस चैप्टर को पढ़ने के लिए क्या-क्या चीज़ों की जरूरत होगी, क्या-क्या हमें आना चाहिए। तो इसमें बच्चों देखिए, एक तो differential integral calculus, I hope ये आता भी होगा आप लोगों को। Dealing with differential elements, differential element मानेंगे जब हमें इंटीग्रेशन करना पड़ता है। रॉड के लिए एलिमेंट क्या माने, रिंग है, डिस्क है, स्फीयर है, सिलेंडर है, इनके लिए एलिमेंट्स क्या मानना है, ये थोड़ा सा प्रैक्टिस होनी चाहिए। ये I hope आपने सेंटर ऑफ मास में भी प्रैक्टिस की थी तो बहुत अच्छे से आपने एलिमेंट्स वगैरह पढ़े हुए हैं, वो काम आएंगे। वर्क पावर एंड एनर्जी, तो इसमें भी बच्चों हम work energy theorem, energy conservation ये लगाएंगे, है ना, जब हम पोटेंशियल एनर्जी और उससे आगे पोटेंशियल पे चलेंगे। इसके बाद बच्चों ग्रेडियंट फॉर्म ऑफ फोर्स जो होता है, है ना, यू एफ जो होता है बच्चों minus D U by D R, ये हम वर्क पावर एनर्जी में पढ़ ही लेते हैं वैसे भी।
Parallelogram law of vector addition, triangle law of vector addition, तो लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन थोड़े अपने को आने चाहिए, ठीक है बच्चों। तो यस, चलिए करेंगे शुरुआत। और भी चीजें हैं, थोड़ा सा और बता, real life application of electrostatics होता है ना, ये चैप्टर कहाँ काम आने वाला है सर, लाइफ में कहाँ काम आने वाला है, पढ़ाई करेंगे तो आगे कहाँ काम आएगा। तो ये एक वन ऑफ द ये पूरा लिस्ट है आपके पास, जिसको चाहिए वो आप इसको देखें, है ना। वैसे अभी तो बहुत ज़्यादा जरूरत नहीं है इसकी, पर रखें अपने पास में, आपको पता रहना चाहिए कि ये चैप्टर के क्या क्या स्कोप है आगे। चलिए बच्चों आगे चलते हैं। व्हाट वी लर्न, देखिए ये पूरा चैप्टर जो है इसका कंटेंट, कंटेंट है पूरा, इसमें ये सारी चीज़ें आती हैं ना, चार्ज आएगा, कूलम लॉ आएगा, force field, field lines, electric flux, बहुत शानदार टॉपिक है, ध्यान दीजिएगा। Gauss law and its application, ये तो जान है बच्चों इस चैप्टर की, है ना। यहाँ बच्चों को दिक्कत भी काफ़ी आती है, तो आज हम इससे भी काफ़ी बढ़िया डील करने वाले हैं। Electric potential, potential energy, equipotential surface, electric dipole, खास तौर से कंडक्टर और अर्थिंग, ये ऐसे दो टॉपिक हैं जहां बच्चों को प्रॉब्लम खूब आती है। बच्चे कई सारे आके बताते हैं सर ये जो चैप्टर, ये जो टॉपिक है मतलब अर्थिंग, कंडक्टर, ये काफ़ी दिक्कत देता है। चलिए तो करेंगे इसको, है ना। इस पूरे चैप्टर को मैं हम ये कवर करने वाले हैं, इसको दो पार्ट में हम करने वाले हैं। तो चलिए आज का पार्ट देखते हैं कहाँ तक पहुंचता है, वहां पर हम चलते हैं, बस मजे से चलेंगे। बच्चों वेटेज की बात करें तो लास्ट के फाइव इयर्स में कभी फिफ्टीन एटीन परसेंट के आसपास इसका बच्चों वेटेज वेरी करता है। ऐसे ही जेईई मेंस की बात करें तो भी यही टेन टू ट्वेल्व परसेंट आ रहा है, मतलब एक अच्छा गुड अमाउंट ऑफ बच्चों परसेंटेज इस चैप्टर का। तो ये चैप्टर इंपॉर्टेंट चैप्टर की कैटेगरी में रखेंगे, इसलिए हमने रखा भी हुआ है इसको, और हम चाहते हैं कि आपका भी उसी तरीके से स्ट्रांग बन जाए। आगे बच्चों चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को, ठीक है। सबसे पहले हम कूलम्स लॉ उठाते हैं, हालांकि बेसिक है, कई लोग पढ़ चुके हैं, इसलिए हम बहुत ज़्यादा इस पर नहीं रुकेंगे। कुछ कुछ कॉन्सेप्ट ऐसे हैं बच्चों जिसमें मैं Introduction दूंगा और ज़्यादा मैं वहाँ नहीं रुक पाऊंगा, क्योंकि वो है ना ईजी, ये कहते हैं बेसिक है सब। तो हम कुछ अच्छी चीज़ों पे चलने वाले, उन पे आगे बढ़ने का ये मतलब है कि हम कुछ अच्छी चीज़ों पे अच्छा समय देने वाले हैं, ठीक है। तो <clears throat> बताइए मुझे, हाँ बच्चों, तो यस बच्चों, कौन है? खुशी राजपूत, यस बेटा बिल्कुल लाइव हो रहा है ये, हाँ ये लाइव सेशन है, बहुत इंपॉर्टेंट है और आप बिल्कुल इसको लगे रहें ईमानदारी से, नोटबुक और पेन लेकर बैठिएगा बच्चों, है ना। खास तौर से थ्योरी तो आप समझ जाएंगे, बट इसके अंदर जो क्वेश्चन सॉल्व करने वाला मामला है तो वो साथ साथ करेंगे तो बच्चों मजा आएगा, है ना। और हाँ एक बात मैं हमेशा बोलता हूँ अपनी क्लास में भी, ट्राई सभी करेंगे, जिसका सही होगा वो तो सीखेगा बच्चों, जिसका गलत होगा ना वो और ज़्यादा सीखेगा, समझ गए? उसको ये पता चलेगा अच्छा ऐसे नहीं करना है और ऐसे सॉल्व करना है, ठीक है। तो यस, तो आओ चलते हैं बच्चों। देखिए कूलम्स लॉ की बात करते हैं, ठीक है, स्टार्ट कर रहे हैं टॉपिक। अब हम जो है प्योर कोर Electrostatics की बात करेंगे, ठीक है बच्चों। तो ध्यान दीजिएगा और जिसको बढ़िया लगता है, जो भी लगता है आप बताइएगा, डाउट भी आते हैं तो बताइएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि डाउट अगर पढ़ने में आ रहा है तो मैं उसका जवाब दे दूं, है ना बच्चों। तो बच्चों देखिए इन्होंने कहा था कूलम ने कि दो चार्ज रखें Q1 Q2, है ना, जैसा हम जानते हैं आर डिस्टेंस पर रखें तो फोर्स जो होगा that is proportional to Q1 and Q2, product Q1 Q2 inversely proportional to R square. अच्छा प्रोडक्ट का क्या मीनिंग है थोड़ा सा ध्यान से समझ लीजिएगा। ऐसा है कि Q1 को डबल करोगे, मान लो केवल Q1 को डबल कर दिया, तब भी दोनों पर फोर्स लगेगा और जब जो इस पे लग रहा है Q1 पे वही Q2 पे भी लगेगा। फोर्स की वैल्यू दोनों के प्रोडक्ट पे डिपेंड करती है, ये है इसकी बात, ठीक है। तो अगर यहाँ कांस्टेंट लगाएं तो के लगा देते हैं जनरली, और के, के को बोलते हैं one by four pi epsilon naught, इसकी वैल्यू होती है नाइन इंटू टेन की पावर नाइन होती है बच्चों, सी एस आई सिस्टम में, है ना। सी जी एस में भी याद होनी चाहिए, सी जी एस में इसकी वैल्यू वन होती है, ये भी काम आता है कभी कभी, नॉलेज में होना चाहिए, ठीक है। चलिए तो अगर इसको लगा लें तो देखिए बच्चों ये बन जाएगा फाइनल अपना फॉर्मूला, ये बनेगा one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square, ये हमें याद रखना है। तो और एप्सिलॉन जो एप्सिलॉन नॉट होता है एब्सोल्यूट परमिटिविटी ऑफ वैक्यूम या फ्री स्पेस, इसकी वैल्यू होती है बच्चों eight point eight five ten to the power minus twelve, है ना, एस आई सिस्टम में। तो ये मैंने एक जनरल है ना रिकैप दिया है, इस पर हम ज़्यादा नहीं रुकेंगे, इसके एप्लीकेशन पार्ट पे ही हम चलने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि ये तो कई बच्चों को लिख भी रहे हैं कि सर ये तो हमें ना आता ही होगा, यस। तो अब हम चलते हैं इसका एप्लीकेशन पार्ट पे बच्चों, ठीक है। एक पहले हम इफेक्ट ऑफ मीडियम भी देख लेते हैं, ध्यान दीजिएगा, मीडियम में अगर रखा हो तो हमें क्या ध्यान देना है, ठीक है। अगर एक जो है यही सिस्टम चार्ज वाला अगर मीडियम में हम रख दें, आर डिस्टेंस है, तो यहां पर क्या होता है, आप देख पा रहे थे एप्सिलॉन नॉट था पहले, अब यहां पर एप्सिलॉन लग जाएगा, ये मीडियम की परमिटिविटी हो गई, ठीक है। तो अभी इसको हम देखें, epsilon is the permittivity of medium, और हमें, हमें क्या ध्यान रखना है, इसको हम लिख सकते हैं बच्चों epsilon naught into epsilon R, इसे रिलेटिव परमिटिविटी कहते हैं इस मीडियम की, और इसी को हम के भी कहते हैं, कैपिटल के लिखेंगे, dielectric constant of the medium, epsilon naught into K, ठीक है। तो यही बात है रिलेटिव परमिटिविटी या डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, ठीक है बच्चों। डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या करता है, ये वाली सारी चीजें अभी Electric field में भी कवर होगी, है ना, मैं अभी बेसिक चल रहा है इसलिए इसको यहाँ इंट्रोड्यूस नहीं करना चाह रहा हूँ। पर डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट की वजह से कुछ लाइंस में, अभी हम आगे इलेक्ट्रिक लाइंस की बात करते हैं, तो इलेक्ट्रिक लाइंस में फर्क पड़ जाता है, इंडक्शन एक प्रोसेस आता है इंडक्शन, है ना, तो इंडक्शन की वजह से कुछ उसमें फर्क पड़ता है, तो इसलिए वो मीडियम का इफेक्ट इसके अंदर आता है। तो यहाँ पर बच्चों के अगर इसको लिख रहे हैं हम तो क्या लिखेंगे, एप्सिलॉन नॉट के। अब हमें क्या ध्यान रखना है, जब भी बच्चों मीडियम आता है ना, बस यही याद रखना कि जहां एप्सिलॉन नॉट होता है उसके साथ में के, कैपिटल के डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट हम लगा देते हैं, ठीक है भाई, है ना। तो चलें आगे, <clears throat> कई बच्चों को काफी इजीली आता भी है, कंफर्टेबल भी है इन चीजों से। तो एफ बाय के, ये याद रखिएगा, ये काम आने वाला है। मीडियम का जो फोर्स होता है वो एयर का फोर्स अपॉन के हो जाता है, जो एयर में लग रहा था, डिवाइड बाय के करेंगे हम, है ना। और के की value greater than equal to one होती है, यानी मीडियम का जो फोर्स होता है वो लेस देन इक्वल होता है, जनरली लेस ही होता है, इक्वल तब होता है जब एयर हो जाता है मीडियम भी, ठीक है ना, इक्वलिटी तब होल्ड करेगी। तो I hope ये क्लियर है, मीडियम के लिए हमें क्या करना होगा, कैसे फॉर्मूले को मॉडिफाई करना होगा, ठीक है बच्चों। <clears throat> अब वेक्टर फॉर्म, यस, देखिए एक ये जगह है जहां पे बच्चों को दिक्कत आती है, पढ़ाओ कितना भी बच्चे इसका क्वेश्चन जरूर लेकर आते हैं कि वेक्टर फॉर्म, सर ये वेक्टर फॉर्म का क्या करना है, है ना, इसका क्वेश्चन तो आप एक बार करा ही दीजिए। तो आइए इस पे थोड़ा सा बात कर लेते हैं, ठीक है। देखिए देखिए कूलम फोर्स जो होता है बच्चों, एक तो एक्शन रिएक्शन पेयर होता है। एक्शन रिएक्शन पेयर का मतलब होता है कि दो ऑब्जेक्ट पे लगता है, यानी दो दोनों चार्ज, आप क्यू वन क्यू टू दिख रहे हैं, दोनों पे लगेगा, दोनों पे ऑपोजिट डायरेक्शन में लगेगा और दोनों पे इक्वल मैग्नीट्यूड का लगेगा, ठीक है। अब वेक्टर फॉर्म की बात करें तो देखिए यहां पर ये Q1 है, Q2 है, तो Q1 ने Q2 पे जो फोर्स लगाया है उसको हम लिखेंगे F21, यानी F on Q2 due to 1।
थोड़ा सा नाम जो है उसको ही ध्यान रखना है, नाम अपने हिसाब से भी रख सकते हैं, मैंने यहाँ जो लिया है लिखा है उसके हिसाब से मैं चलूंगा, ठीक है, आप अपने हिसाब से भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सारी चीजें बताई है। आर वन देखो, आर वन क्या होगा, इसका पोजीशन वेक्टर क्यू वन का, क्यू टू का आर टू हो जाएगा। इसमें वेक्टर में थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ये वाला जो वेक्टर है ये आएगा बच्चों R one minus R two, और ऐसे आओगे तो आएगा आपका R two minus R one, ठीक है। तो अब यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है, पोजीशन वेक्टर बता दिया मैंने, बता दिया एफ टू वन क्या होगा, force on charge Q two due to charge Q one, है ना, ऐसे हम चलने वाले हैं, ठीक है। तो आगे चलते हैं, और इस पे चाहिए तो आप इसको ऐसा उल्टा लिख सकते हैं, ठीक है ना। अब देखते हैं, तो देखिए क्या होगा बच्चों, हम तो सिंपल सी बात ध्यान रखते हैं, अगर हमें एफ टू वन चाहिए, टू वन का मतलब इस पे लग रहा है, इस डायरेक्शन में लग रहा है, ठीक है। तो अब वेक्टर है, वेक्टर हम जानते हैं दो चीजों से मिलकर बना है, मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन। तो मैग्नीट्यूड तो हमारा अभी हमने जो कूलम्स लॉ देखा था, K Q one Q two by R square, हमने उससे लिख दिया। अब बात आती है डायरेक्शन। डायरेक्शन हमेशा यूनिट वेक्टर से दिया जाता है, तो that is unit vector R two one. भाई हमें ये वाला डायरेक्शन, तो हमें ये वाला वेक्टर चाहिए, इसको हमने टू वन वेक्टर बोला हुआ है, ठीक है। अब यूनिट वेक्टर को हम रिप्लेस कर सकते हैं vector R upon magnitude of vector R, तो सिंपल हमारा फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाता है K Q one Q two upon R cube बन जाएगा और यहाँ पे वेक्टर आर रह जाएगा, ठीक है। और बच्चों एक ये तो ठीक है मैथमेटिकल फॉर्म है, मैं एक बहुत ईजी याद रखने का तरीका बता रहा हूँ। अगर यहाँ पर आपके पास लिखा है ए और यहाँ लिखा है बी, तो आप तो ऐसा समझो ऐसा लिखना है ना, तो आप सिंपल इसको ए बी वेक्टर के डायरेक्शन में कर देना बस, ठीक है। यही हम करने वाले हैं, यही इसका कहना चाहिए सीधा सीधा तरीका है, ठीक है। <clears throat> चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन देखते हैं बच्चों इस पर, ठीक है ना, क्योंकि प्रॉब्लम इसी पर आती है। अभी हमने देख ही लिया है कॉन्सेप्ट, अब इसी पर एक क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। तो देखिए क्या है क्वेश्चन अपने पास है, चार्ज ए बी दोनों दिए हैं आपको, ठीक है, टू इनके कोऑर्डिनेट दिए हैं बच्चों और दोनों के मैग्नीट्यूड दिए हैं, इसका माइनस साइन है वो भी दिया है। Force on B due to A ऐसा पूछा है, ध्यान दीजिएगा। तो हम क्या करने वाले हैं ध्यान से समझिए। ये हमने ए लिखा है और ये हमने बच्चों यहाँ पर बी लिखा है। हमें पूछा है force on B due to A, on मतलब बी, बी पे पूछा है, इसका मतलब ए कहाँ लगाएगा, इस तरफ फोर्स लगा देगा, ठीक है। हम यही एफ जो है कैलकुलेट करना है हमको। अब ए बी, ठीक है, तो देखिए इस हिसाब से अगर हम लिखें तो हमने कहा था कि वेक्टर एफ जो आएगा क्या आएगा बच्चों, के इंटू क्यू वन और क्यू टू, और ये आर मान लेते हैं हम तो आर का स्क्वायर और यूनिट वेक्टर, या मैं आर लगा देता हूं तो इसको आर क्यूब लिख देता हूं, ठीक है। आर क्या हो गया हमारा, मैं तो यहां देख लेता हूं भाई, मेरा जो आर वेक्टर मुझे दिख रहा है वो ये वाला है, यानी कि ए बी वेक्टर है। अब ए बी वेक्टर को हम ट्रायंगल लॉ से लिख सकते हैं भाई, O B vector minus O A vector, क्लियर है? कैसे बनाते हैं इसको? तो ये ए है और ये बी है, इसका मतलब बी माइनस ए करना है अपने को सीधे सीधे। तो ये जो वेक्टर निकल के आ जाएगा बच्चों अपने पास, vector R will be B minus A. तो देखिए four minus two is two I cap, five minus seven यानी कि आएगा माइनस का टू और ये J cap, minus four minus three है ना, तो ये आ जाएगा बच्चों माइनस का के कैप। अरे ये क्लियर है भाई सबको, है ना? ये हमने यूनिट वेक्टर आर जो वेक्टर आर निकाला, बी माइनस ए किया है बच्चों हमने, ठीक है। साथ साथ में मैग्नीट्यूड की जरूरत पड़ेगी, वो भी कैलकुलेट करके रख लेते हैं। तो मॉड ऑफ वेक्टर आर आप देख पाएंगे, देखिए रूट में फोर फोर एट और वन नाइन, तो साफ साफ देख पाएंगे कि मॉड ऑफ आर थ्री आ रहा है। क्लियर है, है ना? चलिए वैल्यू पुट करते हैं बच्चों। तो ये अपने आएगा देखिए नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, दोनों के चार्ज रख दिए जाएं, है ना। यहाँ पर हम वेक्टर एफ की बात कर रहे हैं, तो ये आ जाएगा बच्चों, ध्यान दीजिएगा थ्री हंड्रेड और ये आ जाएगा माइनस का नाइन हंड्रेड। दोनों का जो माइक्रो था उससे बन जाएगा अपना बच्चों टेन की पावर माइनस ट्वेल्व, ठीक है। और अब वेक्टर आर रखना है तो मैं यहाँ पे रख रहा हूँ साइड में, थोड़ा देख लीजिएगा, टू आई कैप माइनस का टू जे कैप माइनस का K cap whole divided by R का क्यूब, यानी कि थ्री का क्यूब करना है, ट्वेंटी सेवन बना देंगे इसको, तो ये अपना हो गया ट्वेंटी सेवन, ठीक है। चलिए आइए सॉल्व करते हैं, थोड़ा सा देख लें। तो अपने पास आ जाएगा बच्चों नाइन से ये गया है आपका थ्री टाइम्स, थ्री से ये चला गया है आपका वन हंड्रेड टाइम्स। तो वेक्टर आर एफ में जो मुझे दिखाई दे रहा है, माइनस को मैं अंदर भी ले जाऊंगा सीधे सीधे ब्रैकेट के, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखें टेन की पावर एडजस्ट करते हैं बच्चों, नाइन और टू कितना आया इलेवन और टू थर्टीन और माइनस ट्वेल्व, वन बच रहा है, एक पावर बच रही है टेन की, तो माइनस अंदर ले जाते हैं, तो यहाँ मेरे पास बच जाएगा बच्चों नाइन्टी, माइनस अंदर गया तो माइनस का टू आई कैप माइनस का टू जे कैप और माइनस का के कैप। तो बच्चों ये सीधे सीधे अपना वेक्टर एफ जो हमें चाहिए था ये उसका आंसर आ गया है। अरे क्लियर है क्या? ठीक है, चलिए आइए मैच भी कर लेते हैं। तो आप देखेंगे, यस देखिए है ना, ये अपना आंसर मैच कर ही रहा है। Plus two B minus A, तो हमने किया था, अच्छा ठीक है, माइनस अंदर ले गए तो यहाँ माइनस, यहाँ पर प्लस और यहाँ पर बिल्कुल सही बात है, माइनस मल्टीप्लाई होगा और यस अपना आंसर बिल्कुल आ ही रहा है। तो माइनस का कैलकुलेशन, ठीक है, तो ठीक है। तो बच्चों ये हमने वेक्टर फॉर्म देखा है, ध्यान दीजिएगा वेक्टर फॉर्म में I think अब आपको जो क्रक्स था वो समझ में आ गया होगा, फॉर्मूला कैसे लगाना है, खास तौर से देखना कैसे, वेक्टर एफ है, आर वेक्टर बस देख लो, आर को कैसे लिखना है वो समझ में आ गया, तो बाकी अपना ये फॉर्मूला अपना काम कर देगा। अरे क्लियर है सबको? तो I think ये सबको है ना, अब I think थोड़ा कॉन्फिडेंस आ रहा होगा वेक्टर फॉर्म को लेकर के। क्या आपको फील आ रहा है कि यस सर वेक्टर फॉर्म का क्वेश्चन अगर ऐसा आ गया है ना तो हम कर लेंगे? मुझे कमेंट में लिख करके बताएं बच्चों, है ना, यहाँ पर अगर दिक्कत आ रही हो।
ये कॉन्सेप्ट था कि नहीं बताइए, क्लियर है ना? यस, वेरी गुड बच्चों, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं, अगला कॉन्सेप्ट पे चलते हैं बच्चों, पिथ बॉल प्रॉब्लम। देखिए बच्चों एक ये वाली प्रॉब्लम होती है जहां पर है ना बच्चे कई परेशान होते हैं पिथ बॉल प्रॉब्लम को लेकर के। तो बताइएगा मुझे कितने बच्चों को ये प्रॉब्लम है कि यस सर इस टाइप के प्रॉब्लम क्वेश्चंस में हमको प्रॉब्लम आती है। यस, देखिए कई सारे बच्चे यस लिख रहे हैं। तो आइए इसको थोड़ा डिस्कस करते हैं, है ना, आपको कई, कई जो है कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आएगी इसको लेकर के। देखिए पिथ बॉल प्रॉब्लम है ना, सिस्टम तो ये वाला होता है, आप जानते हैं, है ना, एक दो थ्रेड होती है, है ना, जनरल इक्वल लेंथ लेते हैं हम और दो चार्ज अगर हमने रख दिए और रिपल्शन की वजह से दोनों चार्ज दूर हो जाते हैं। ग्रेविटी लग रही है एमजी, तो एमजी भी लगेगा, ये भी लगेंगे, ये फोर्सेस दिखेंगे, टेंशन लगेगा, एमजी लगेगा, और ये जो चार्ज है इन दोनों के बीच में एक रिपल्सिव इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा, ठीक है बच्चों। इक्विलिब्रियम होता है तो हम क्या करते हैं, इसके कंपोनेंट ले लेंगे, टी कॉस थीटा एमजी को बैलेंस करेगा, T sine theta F E को बैलेंस करेगा। ये सिस्टम एक सिंपल सिस्टम होता है, ठीक है। अब सुनना, तो देखिए ये हमने ऐसे लगा दिया है, है ना, तो इसके जो क्वेश्चन है, अब इसमें क्या होता है ना, दिक्कत कहाँ आती है, चार्ज और मास दो चीजें हैं इसके अंदर, है ना। If you change the charge और you can vary the mass, तो क्या इफेक्ट आता है ये हमें देखना है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो हम देखिए आगे चलते हैं, है ना। तो अगर हम यहां से देखें तो देखिए टेन थीटा अपना F E by M G, मतलब ये कैसे करते हैं हमने अभी देखो, चलो इस वाले में फिर से दिखाई देता हूँ। यहाँ पर हमने ये किया था कि भाई ये टी कॉस थीटा हमको दिख रहा है, ये किसे बैलेंस कर रहा होगा बच्चों, एम जी को, है ना। वर्टिकल हॉरिजॉन्टली देख लें तो टी साइन थीटा जो आया है आपका, टी साइन थीटा है ना, ये वाला कंपोनेंट, ये एफ इलेक्ट्रोस्टैटिक को बैलेंस कर लेगा, ठीक है। डिवाइड कर देते हैं तो साफ साफ यहाँ से आ जाता है कि भाई tan theta will be equals to F E by M G. बच्चों याद भी कर सकते हैं इसको आप, ठीक है ना, नॉर्मल सिचुएशन में लग जाएगा। कुछ चेंज कर दे, मीडियम वीडियम ये ला दें तो ध्यान रखना हर जगह नहीं लगाना है, नॉर्मल सिचुएशन में आप इसको लगाएं, ठीक है। देखिए याद क्या होता है ना, कुछ जगह ऐसा भी रहता है कि अगर याद रह जाए, जब सॉल्व किया याद रह जाए तो क्या बुरा है, कोई आपको सॉल्व करते हुए देखेगा तो बोलेगा वाह यार क्या प्रैक्टिस की है इसने, धनाधन सॉल्व करते चले जा रहा है, सोचना भी नहीं पड़ रहा है, डिराइव भी नहीं करना पड़ रहा है, इतनी बार इसने प्रैक्टिस की हुई है, दिखना चाहिए वो, है ना। चलिए तो देखें, हाँ अब जैसे देखिए यहाँ पर है पिथ बॉल प्रॉब्लम में, है ना, ये tan theta F E by M G कैसा है मैंने आपको बता दिया। अब इसके वेरिएशन समझते हैं। देखिए if Q one Q two के इक्वल है, मास भी इक्वल है, तो बच्चों साफ साफ दिख रहा है, है ना, टेन थीटा तो theta one equal to theta two, दोनों साइड के थीटा की हम बात कर रहे हैं, है ना। और आगे चलते हैं, <clears throat> चार्ज अगर इक्वल नहीं हो, चार्ज अगर इक्वल नहीं हो, इन दैट केस ऑल्सो बच्चों जब ये एफ ई लगेगा ना तो दोनों पे तो जो वैल्यू है वो तो सेम लग रही होगी, इस पे जब टेन होगा तो उस पे भी टेन ही होगा। तो जब आप टेन थीटा को अगेन यहां से लिखेंगे और मास सेम है, मास पे डिपेंड करता है ये बच्चों, चार्ज पे नहीं करता, ध्यान दीजिएगा, है ना। तो मास सेम है तो अगेन थीटा सेम ही आ रहा है, आप देख पा रहे हैं क्लियरली दिख रहा है।
आगे बढ़ते हैं। चार्ज अगर सेम है और मास अगर इक्वल नहीं है, अब दिक्कत आने वाली है, क्योंकि डिपेंड तो मास भी करेगा। और खास तौर से आप देख पा रहे हैं tan theta inversely proportional to mass है, है ना, और टेन थीटा एक इंक्रीजिंग फंक्शन है, थीटा बढ़ता है तो टेन थीटा बढ़ता है, तो वैसा वाला मामला है। तो मास अगर इंक्रीज होगा तो टेन थीटा डिक्रीज होगा, है ना, यानी थीटा भी डिक्रीज होगा। तो ऐसे ही चलते हैं हम। तो थीटा इक्वल नहीं होगा और कौन सा वाला ज्यादा होगा हम वो भी देख लेते हैं। तो साफ साफ मैंने कहा मास जिसका ज्यादा है उसका एंगल कम होगा, ठीक है। यस, तो देखें M one greater than M two हुआ तो बस देखो थीटा टू ज्यादा होगा और उसका वाइस वर्सा है, ठीक है। इसी को हम थोड़ा सा एक अच्छे पिक्चराइजेशन से भी बताते हैं। ये दोनों अगर सेम हुए बच्चों, चार्ज मास सब, तो बिल्कुल आपको दिख ही रहा है दोनों एंगल बराबर होंगे। दिक्कत अभी एक नेक्स्ट वाले में है, यहाँ वाला तो बिल्कुल सिंपल है, चार्ज अगर अनइक्वल है तब भी ये दोनों की वैल्यू सेम है, तब भी एंगल कैसा रहेगा, सेम, मास सेम है इसलिए, ठीक है। अब इसमें आते हैं, ये देखिए बच्चों, जब मास सेम नहीं होते हैं ना, इस केस में एंगल इक्वल नहीं होंगे और ये थोड़ा सा ऐसे चला जाता है टेढ़ा। ये प्रॉब्लम थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है सॉल्व करने के लिए, हो तो जाता है पर इसमें डेटा काफी चाहिए, इक्वेशन बनानी है, इसके एंगल बार बार इधर उधर करने पड़ते हैं, तो ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड केस होता है, ध्यान रखिएगा, है ना। पर ये सिस्टम मैं आपको समझा रहा हूं कि ऐसा कैसे होना है, तो इस पे क्वेश्चन रहते हैं, ठीक है। पिथ बॉल प्रॉब्लम के जो क्वेश्चन होते हैं बच्चों, तो वो उनके अंदर एक जनरल ट्रेंड आपको पता चल जाए कि बस मास अगर अलग होता है तभी सारी गड़बड़ होती है, तो आप बिल्कुल अच्छे से कर लेंगे इसे, ठीक है। तो ये यहाँ पर दिया हुआ है, मैंने बताया था मास जिसका ज़्यादा है उस टाइप का एंगल कम होगा, ठीक है बच्चों। तो क्या समझ में बच्चों, समझ में आ रहा है आप लोगों को अच्छे से ये पूरा पिथ बॉल प्रॉब्लम? अब हम बात करते हैं कि ग्रेविटी अगर हो ही ना वहाँ पे, है ना, एमजी नहीं होगा तो क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन से दूर चलते चले जाएंगे, और क्या होगा, यस, यहाँ पर आपको बिल्कुल फील आ रहा है कि ये स्ट्रेट ऐसे बन जाएगा, पूरा एंगल यहाँ का 180 डिग्री हो जाएगा। क्लियर है। हम चाहें तो फोर्स यानी टेंशन भी निकाल सकते हैं, इस पे जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रहा होगा वही तो इसके अंदर टेंशन के रूप में होगा। अगर आपको टेंशन चाहिए तो ये आपके पास एफ ई की वैल्यू आ गई बच्चों, है ना, तो बस टेंशन इन द थ्रेड भी वही आएगा, के क्यू स्क्वायर, डिस्टेंस आपके पास टू ए हो जाएगा, लेंथ इसकी ए थी, ए टू ए, तो ये वैल्यू आ जाएगी। क्लियर है बच्चों? यस, चार्ज ज्यादा हो तो मास ज्यादा होगा क्या? देखिए चार्ज और मास का क्या रिलेशन है, हम चार्ज सेम कर सकते हैं, मास भी सेम कर सकते हैं, दोनों में से कोई डिफरेंट भी कर सकते हैं। वैष्णवी है ना बेटा, तो ये डिपेंड करेगा आप तो आप क्या लगा रहे हो उसके अंदर। आप अगर उसके अंदर बोल रहे हो कि सर मास डिफरेंट है तो एंगल डिफरेंट है, ठीक है बच्चों। हाँ बताओ, ये बताओ बच्चों। यस वेरी गुड, लिखते जाइए, मुझे बताते जाइएगा आप यहाँ पर, है ना। तो आई थिंक ये समझ में आया होगा बच्चों। अब हम इस पे क्वेश्चन देख रहे हैं बच्चों, ध्यान दीजिएगा, एक बड़ा फेमस क्वेश्चन है, इसके बारे में भी और बताऊंगा मैं आपको कि क्या बढ़िया है। देखिए क्वेश्चन ऐसा है कि वही पूरा सिस्टम है, ये पहले ऐसे ही था, है ना, ऐसे angle theta with the vertical angle theta बना रहा था। अब क्या किया, when suspended in a liquid, बच्चों इस पूरे सिस्टम को लिक्विड में लगा दिया और उसकी डेंसिटी कितनी लिक्विड की, rho, and the angle remains the same. What is the dielectric constant of the liquid?
सुनिएगा ध्यान से, लिक्विड का डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट पूछा है और आपको बोला है ध्यान से समझ लीजिएगा, angle remains the same, angle जो यहाँ था मीडियम में भी वही रह गया। अब यही इसका हिंट है सॉल्व करने का, ठीक है। तो density of the material of the sphere आपको सिग्मा दी हुई है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो आइए चलिए इसको सॉल्व करते हैं, है ना। तो यहीं पर ही सॉल्व कर लेते हैं इसको, ठीक है ना, ध्यान दें। तो देखिए क्या है, सबसे पहले हम मानते हैं कि चलिए एयर में लिखा, तो एयर में क्या हो जाएगा बच्चों, टेन थीटा, टेन थीटा कितना था बच्चों अपना, F E by M G, याद है अभी ये लिखा था हमने, ऐसा होना ही है नॉर्मल सिचुएशंस में। अब जब हम इसको लिक्विड में लेकर के गए बच्चों, ध्यान दीजिएगा, दो चेंज आते हैं। एंगल सेम बोला है तो मीडियम के अंदर भी मैं ये लिख लेता हूँ, एंगल को वही लिख दूंगा, है ना। मीडियम मीडियम मैं लिख नहीं रहा हूँ, आप समझ गए होंगे मैं मीडियम का लिखने जा रहा हूँ। चलिए, हमने बात की थी इलेक्ट्रोस्टैटिक, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी मीडियम में चेंज होता है, कितने टाइम्स, वन बाय के बात की थी अभी हमने। तो यहाँ पर ये वाला फोर्स क्या बन जाएगा, एफ ई बाय के। अब मास की बात करें बच्चों, क्योंकि इसकी डेंसिटी है, बायंट फोर्स लगेगा, तो अब यहाँ पर एमजी में फर्क पड़ जाएगा। क्या लिखेंगे, एमजी जो था, एमजी को रहने दो, माइनस कितना होता है बच्चों buoyant force, V rho g, जानते हैं ना हम लोग, पढ़ा है ना हमने ये। चलिए इसको थोड़ा सा और हम आगे यहीं पे मास को बच्चों डेंसिटी इंटू वॉल्यूम लिखना चाह रहा हूं मैं, तो डेंसिटी ऑफ द ऑब्जेक्ट कितनी है बच्चों, सिग्मा, तो लिख देते हैं वी सिग्मा जी। यहां पर भी थोड़ा सा इसको ही एफ ई बाय के, इसको क्या लिख लेंगे बच्चों, V sigma g minus V rho g. अरे क्लियर है। और दोनों देखो थीटा एंगल सेम है, दोनों को हम इक्वेट कर सकते हैं। तो यहां से हम इक्वेट करेंगे तो आप देख पाएंगे ये आ जाएगा F E upon V sigma g is equals to, यहां आ जाएगा बच्चों एफ ई बाय के और वी और जी कॉमन, यहां से बचेगा आपके पास सिग्मा माइनस रो, ठीक है। तो बस देखिए जो कट रहा है उसे कैंसिल कर दें, सीधे सीधे मैं यहां से के लिख देता हूं, एफ ई हमने काटा, वी और जी कट जाएगा, के आ जाएगा बच्चों अपने पास sigma upon sigma minus rho. अरे बात समझ में आ रही है क्या सभी को अच्छे से? ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है बच्चों ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन काफी पुराना जेई आईआईटी का क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। पर ये ना इसका रिपीटेशन खूब हो रहा है। पहले है ना जब, अ, जेई मेंस की बात करूं, पहले भी पूछा हुआ उन्होंने काफी पहले, अभी जो पिछले तीन सालों में देखेंगे इसमें भी आ गया एक क्वेश्चन। तो ये एक पैटर्न है, ये एक पैटर्न बच्चों कहीं भी ये रिपीट कर लेते हैं। जेई एडवांस में से मेंस में भी ऐसे ही बनाते हैं वो लोग कि जेई ने जब एडवांस के जो क्वेश्चन कॉन्सेप्ट दिए हुए हैं उन्हीं को वो लोग क्या करते हैं, आइडिया वहीं से चुरा लेते हैं, आइडिया वहीं से ले लेते हैं, डेटा चेंज करके भी क्वेश्चन दे देते हैं, ऐसा होता है। तो ये उन्हीं में से एक क्वेश्चन है। तो बच्चों हमें तो ये आना चाहिए, क्योंकि कभी भी अगर इसका कुछ भी डेटा चेंज होकर आ गया तो हमें करना आना चाहिए। और इसका जो क्वेश्चन आया हुआ है उसमें बच्चों इनकी वैल्यूज दे दी थी, सिग्मा रो है ना, इनकी वैल्यू, फॉर्मूला याद है या देख लो, लिख लो, याद कर लो, तो धड़ाधड़ सॉल्व कर दोगे आप। तो कैसा लगा बच्चों ये पिथ बॉल प्रॉब्लम मैंने पूरा कवर किया है, ध्यान दीजिएगा, है ना। तो अब I think आप इसको पढ़ोगे तो इस टाइप की चीजों में दिक्कत आपको नहीं आनी चाहिए अब, है ना। तो मुझे आप जरा लिख करके बताइए कमेंट में बच्चों कि क्या ही आपको समझ में आया है, आपको फील आ रहा है कि यस सर कुछ तो फायदा हुआ है हमको इस वाले पिथ बॉल प्रॉब्लम के, अब कॉन्फिडेंस आ रहा है।
ठीक है, चलिए इसी को थोड़ा सा देखिए मॉडिफाई यहाँ पर ये चलेगा, फोर्सेस लगा करके दिखाएंगे और फाइनली हम इसका आंसर देखेंगे। यहाँ पर क्वेश्चन यही था। यस देखिए यही अपना आंसर आया था बच्चों, sigma upon sigma minus rho, ठीक है, तो यस है ना, ये आ गया बच्चों, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट। अब देखिए बच्चों एक इस टाइप का प्रॉब्लम है, ये जेई का ही प्रॉब्लम है बहुत पुराना, और इसको कई जगह मिक्स कर दिया जाता है, पर बच्चे फिर भी इसमें गलती कर देते हैं, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो इसको मैं सॉल्व करवाने जा रहा हूं, इस फिर मैं बताऊंगा ये और भी जगह यूज हुआ है। देखिए क्या है, what should be the value of charge which should be placed at the centre of the square so that system will remain in equilibrium. देखिए फोर चार्जेस है, स्क्वायर के वर्टेक्स पे रखे हुए हैं। आपसे पूछा ये जो सेंटर है ना, यहाँ पर कितना रखें चार्ज कि ये इन सबको इक्विलिब्रियम में रोक के रखे। देखिए अगर हम देखेंगे सबके कारण इस पे तो फोर्स जीरो है भाई, ठीक है ना, तो ये तो सही है, एफ नेट इस पे जीरो है, पर इसको इन सबको भी तो रोक के रखना है ना। तो इसमें सॉल्व करने का तरीका अलग है, इस पे नहीं निकालना है क्यू पे, हमें ये निकालना है कि इसने बाकी सारे चार्जेस को कैसे पकड़ के रखा है। कोई सा भी एक चार्ज उठा लेते हैं बच्चों, पहले देख, जैसे ये वाला देखते हैं, इसको सॉल्व करने का क्या मेथड है ध्यान दीजिएगा। इस वाले चार्ज ने इस पे फोर्स लगाया, हमने लिखा इसको एफ, और इसकी भी सिचुएशन सेम है, तो इसने भी इस पे इस तरफ लगा दिया, that is F, distance same है, चार्ज सेम है, बट ये जो है इसका काम अलग है। ये जो है ये डायगोनल पे लग रहा है बच्चों, तो इसका यहाँ लग जाएगा, हमने कहा भाई ये एफ डैश, ये तीन फोर्स इस पे लगते हुए दिखेंगे हमें। अब होगा क्या, इक्विलिब्रियम में कब रहेगा बच्चों सिस्टम, हमें कैसे सोचना है, इसका जो रिजल्टेंट आएगा बस उस रिजल्टेंट, मान लो जो भी टेन न्यूटन आ रहा है, तो इसका क्या काम है, इसे यही तो काम है कि ये जो टेन न्यूटन इसको रिपल्शन के लिए दिया जा रहा है, इसको वो दे दे अट्रैक्ट करके, बस ये अपना काम हो गया, ठीक है। तो आइए देखते हैं, ठीक है। तो देखिए एफ और एफ, तो बच्चों इस डायरेक्शन में इन दोनों का रिजल्टेंट हम जानते हैं, ये आ जाएगा एफ रूट टू और इधर एफ डैश लगी रहा है, अपना जो रिजल्टेंट आएगा वो इन दोनों का एडिशन होगा, है ना। तो इसको हम लिख देते हैं कि ये एफ रिजल्टेंट आ जाएगा। और अब यहाँ पर, हाँ, तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूं बच्चों कि एफ रिजल्टेंट जो आया है वो मेरे पास आ गया है बच्चों F root two plus F dash, ठीक है। एफ रूट टू, तो एफ की वैल्यू लिख देते हैं बच्चों, एफ की क्या वैल्यू आ जाएगी बताइए, एफ आ जाएगा यहाँ इन दोनों के बीच में फोर्स है तो दैट इज के, और ये आ जाएगा क्यू स्क्वायर अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर इंटू रूट टू, ठीक है। इन दोनों में भी है ना डिस्टेंस की वैल्यू डायगोनल ए रूट टू हो जाएगा, तो ये आ जाएगा बच्चों के into Q square upon distance is a root two का स्क्वायर। अब ये जो फोर्स आया है जो भी आएगा ये रिजल्टेंट फोर्स इसको प्रोवाइड करना है, यानी कि इसके और इसके बीच में एक अट्रैक्टिव फोर्स होना है, तो सीधी सी बात है होना तो नेगेटिव चाहिए, नेचर नेगेटिव, मैग्नीट्यूड फाइंड कर लेते हैं। तो ये इसको खींच रहा है, इसके बीच में क्या फोर्स आ जाएगा बच्चों, के क्यू क्यू अपॉन ये क्या डिस्टेंस होता है डायगोनल का आधा, ए रूट टू का आधा, यानी ये हो जाएगा ए बाय रूट टू का स्क्वायर। अरे क्लियर है, बस इसको सॉल्व करना है अपने को, ठीक है। चलिए देखें सॉल्व करते हैं। के क्यू सब जगह हम कैंसिल कर देते हैं, तो यहाँ हमारे पास बच जाएगा क्यू, ये आ जाएगा टू और अपॉन आ गया बच्चों ए स्क्वायर इक्वल टू, यहाँ से के क्यू चला गया है ना, क्यू एक और कॉमन आ जाएगा यहाँ पर, और ए स्क्वायर को भी आप इधर ले लें, ठीक है। अब क्या बच रहा है यहाँ पर, के गया, क्यू गया, क्यू स्क्वायर चला गया, तो यहाँ से क्या आ जाएगा बच्चों, ये आ जाएगा रूट टू प्लस यहाँ से आ जाएगा वन बाय टू, ठीक है। यस, तो अब अपने पास जो Q की जो वैल्यू आ गई इसको भी कट कर देते हैं, तो ये आ जाएगा बच्चों Q into two root two plus one whole divided by, है ना, यहाँ से टू और यहाँ से टू, तो ये फोर आ जाएगा, ठीक है, देख पा रहे हैं। तो बच्चों ये अपना इसका मैग्नीट्यूड आ गया है, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है ये कई जगह मिक्स कर दिया जाता है। जैसे जेई ने एडवांस में खुद ने एक क्वेश्चन पूछा हुआ है जिसमें उन्होंने क्या किया था, यही सिस्टम था, इसके बीच में एक सोप फिल्म भर दी बच्चों, सोप फिल्म लगा दी। अब पूछा है कि अब इक्विलिब्रियम बताओ, तो भाई ये जो क्यू हटा दिया, क्यू नहीं रहा, सोप फिल्म है, सोप फिल्म खींचेगी, उसमें भी यही करना था, रिजल्टेंट फोर्स को सोप फिल्म का जो यहाँ यहाँ लगने वाला सरफेस टेंशन का रिजल्टेंट फोर्स है वो बैलेंस कर रहा है। ये कॉन्सेप्ट भी बच्चों रिपीट होता है, ध्यान रखिएगा। तो इस टाइप की चीजों में हमें कभी प्रॉब्लम ना आए, ये है बच्चों, ठीक है। यस यस होगा नेगेटिव, मैं मैंने कहा था कि ये होगा नेचर नेगेटिव और हम मैग्नीट्यूड कैलकुलेट कर रहे हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं, मैच करते हैं। यस देखिए, है ना, यही अपना आंसर भी आ रहा है। तो ये टाइप का क्वेश्चन बच्चों कभी भी मिक्स होता है तो ये गलत नहीं होना चाहिए। अब आपको कॉन्फिडेंस रहना चाहिए इस पर कि ये आ जाए इस टाइप का कहीं भी मिक्स हो गए हम कभी गलत नहीं करेंगे, ठीक है। तो मुझे लिख करके बताइए बच्चों, है ना, कमेंट में बताइए ये वाला क्वेश्चन आपको कैसा लगा। अब बच्चों Electric field की बात करते हैं, क्योंकि हम फील्ड की चीज़ों पे जा रहे हैं, इसमें हम ज़्यादा नहीं रुकेंगे, हम कॉन्सेप्चुअल चीज़ों पे, एप्लीकेशन पार्ट पे ज़्यादा चलेंगे। तो <clears throat> फील्ड बच्चों हम जानते हैं, देखिए Electric field होती है फोर्स पर यूनिट चार्ज, तो हम जानते हैं क्यू है यहाँ पे टेस्ट चार्ज हमने रखा क्यू नॉट, हमने एफ निकाला, एफ आएगा K Q Q naught by R square. Field क्या होती है एफ बाई क्यू नॉट, तो हमने फील्ड निकाली K Q by R square. Point charge की वजह से ये होती है, और अगर कोई एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट हो तो हमें इंटीग्रेशन करना पड़ता है, ठीक है बच्चों। हाँ तो बस वही स्नेहा बनर्जी बेटा, बस उसके रिजल्टेंट फोर्स की जगह सोप फिल्म का टी इंटू एल करके और रिजल्टेंट निकाल लेना 45 डिग्री पे, है ना, क्योंकि हर चीज पूरी पूरी नहीं करा पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे वैसे ही ऑलरेडी मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट नहीं बहुत सारे हैं, है ना। तो अब एक बार वो ट्राई करिए आप, है ना। तो नेक्स्ट बच्चों ये आ गया अपने पास। अब इसका एक वेक्टर फॉर्म भी देख लेते हैं, जैसा फोर्स में आ गया था तो इसका भी वेक्टर फॉर्म होता है। भाई होता क्या है, ई क्या है, एफ ही तो है, एफ बाई क्यू नॉट है पर यूनिट चार्ज पे, और क्या है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, सेम वही है K Q by R cube और वेक्टर आर, है ना, वहां दो चार्ज आ रहे थे, यहाँ एक चार्ज आता है। क्लियर है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। अब हम इसके बाद देखते हैं electric force on charge particle बच्चों। हाँ, चार्ज पार्टिकल पे फील्ड का डायरेक्शन, फोर्स का डायरेक्शन, सब चीजें हमें देखना है, तो ध्यान दीजिएगा। डायरेक्शन ऑफ Electric field क्या होती है, प्लस का चार्ज है तो बाहर निकलती हुई होगी, अवे होगी। क्यों, जैसे मान लो कोई चार्ज रखा आपने तो हम क्या बोलेंगे, यहाँ अगर क्यू नॉट है तो रिपल्सिव फोर्स लगेगा, तो ऐसे जाता हुआ दिखाई देगा, तो हम ये बोलेंगे इसकी जो लाइंस होंगी वो बाहर की ओर होंगी, है ना, direction of electric field away होगा, ठीक है भाई। माइनस होगा तो इसका उल्टा होगा कि यहाँ पर आपने कोई चार्ज रख दिया है, test charge Q naught positive रखते हैं हम, तो ये खींचेगा यहाँ पर, तो लाइंस ऐसे रहती हैं। अब बच्चों इसके बाद आता है फोर्स का डायरेक्शन, ये ध्यान रखना है, सभी को पता होना चाहिए, होगा भी सही। पॉजिटिव चार्ज पे किधर फोर्स लगता है, Electric field के डायरेक्शन में, और नेगेटिव पे कहां लगता है, opposite to the direction of electric field, ये बात याद रखिएगा, ठीक है।
तो ये देखिए ये रखा हुआ है, देखो ये हम क्या कह रहे हैं, लाइंस जा रही है दूर, यानी प्लस का चार्ज है कहीं ना कहीं उसके सोर्स से जा रही होगी तो दूर जा रही होगी। हम यहाँ पे यही मानते हैं, हम ये मानते हैं लाइंस ऐसे जा रही हैं, तो मान लो यहाँ पे कौन सा चार्ज रखा है, प्लस का, यहाँ पे है ना, इस तरफ कहीं पे सोर्स है, तो प्लस के चार्ज पे ये वाला प्लस के चार्ज पे इस प्लस के चार्ज का फोर्स कहाँ लगेगा, रिपल्शन, तो ऐसे, तो मतलब फील्ड के डायरेक्शन में। माइनस पे कैसे लगेगा, इधर वाला जो चार्ज है माइनस को इधर खींचेगा, है ना, तो अगर माइनस को खींचेगा यहाँ पर तो इस तरफ लगेगा, यानी कि Electric field के ऑपोजिट डायरेक्शन में लग गया है। क्लियर? तो ये फोर्स लगाना हमको आना चाहिए, है ना। मैं यहाँ ज्यादा नहीं रुकूंगा क्योंकि ये बेसिक के अंदर ही कवर होता है और ये आता भी होगा कई सारे बच्चों को, ठीक है। अब चलिए बच्चों एक क्वेश्चन है, देखिए ये क्वेश्चन भी काफी परेशान करता है बच्चों को कि सर ये है ना ऐसा, इसको मतलब ये करवाना ही पड़ता है, समझ लीजिए। तो देखिए एक रिंग है, इसमें से एक छोटा सा एलिमेंट डी वाला, है ना, डी लेंथ का बहुत स्मॉल बोला है, वो हटा दिया गया है। अब बोला है हमसे कि electric field at centre of the ring क्या होगी, ठीक है, बात समझिएगा, इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए इसमें हम, अ, कॉन्सेप्ट यूज करते हैं सिमेट्री का। सिमेट्री में क्या है बच्चों, ये पूरा मान लो जो भी चार्ज है इसका, क्यू का चार्ज इस पे दिया हुआ है, प्लस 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 इतना सा गैप है, है ना। तो हम यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट यूज करते हैं, जैसे, अ, फॉर एग्जाम्पल जैसे चार्ज वाला होता है ना, ये सिस्टम है, यहाँ पर क्यू, यहाँ पर क्यू, ये अगर चारों क्यू होंगे तो सेंटर पे क्या होगा, जीरो होगा, हम जानते हैं सिमेट्री से। यहाँ भी यही करना है। हम क्या करेंगे यहाँ पर भाई, अगर हम ये मानते हैं ये पूरा का पूरा ये प्लस है, तो हम क्या करते हैं यहाँ पर हमने एक प्लस का लगा दिया एलिमेंट और हाथों हाथ एक माइनस का भी लगा दिया। भाई ये वाला ध्यान रखिएगा, ये वाला प्लस का है और इधर माइनस का है, सिस्टम पे कोई फर्क पड़ा ही नहीं। पर अगर हम प्लस को साथ में जोड़ लें तो पूरा सिमेट्री बन गया और इसकी वजह से फील्ड हो गई जीरो। अब ये क्वेश्चन एक नए रूप में बन गया, सिंपल सा, कि यहाँ पर एक स्मॉल चार्ज है, इसको मैं डी क्यू बोल देता हूँ और इसकी वजह से मुझे आर डिस्टेंस पर फील्ड निकालनी है और ये माइनस का है, डायरेक्शन भी पता चल गया कि माइनस है तो किधर होगा, टुवर्ड्स, तो ये तो इसका डायरेक्शन होगा। अब बस हम वैल्यू निकाल लेते हैं। तो आइए, ई क्या होता है बच्चों, ये हो जाता है भाई के डी क्यू बाय डिस्टेंस का स्क्वायर, तो आर स्क्वायर, ठीक है। डी क्यू निकाल लेते हैं। डी क्यू कैसा आएगा, देखिए लैम्डा से चल लेते हैं बच्चों। लैम्डा क्या होता है, Q upon two pi R, per unit length पे इतना चार्ज है, तो कितनी लेंथ है, स्मॉल डी, उस पर क्या होगा वो रख दें, तो डी क्यू जो आएगा वो अपने पास आ जाएगा, ध्यान दीजिएगा के बाय आर स्क्वायर, है ना। चार्ज कितना होगा, तो इस पे होगा लैम्डा इंटू डी, रख देते हैं बच्चों के बाय आर स्क्वायर, लैम्डा की वैल्यू हमने रख दी Q by two pi R और ये रहा डी। चलिए क्या आई बच्चों वैल्यू, ये आ गया K Q D upon two pi R cube, ठीक है। तो आइए देखते हैं, मैच करते हैं, देखिए yes K Q D upon two pi R cube, clear. तो ये अब हमें गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, ये भी एक ट्रिक टाइप की चीज हो गई, ट्रिक होती है, ध्यान रखना। ट्रिक क्या कहती है, सिमेट्री बना दो। जैसे इसमें एक और चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, जैसे मान लो आपके पास एक क्वेश्चन आ जाए कि बेटा हेक्सागोन है और हेक्सागोन के पांच कॉर्नर पे ही चार्ज रखा है, फाइव कॉर्नर्स पे रखा है, छठे पे नहीं रखा है, अभी सेंटर पे फील्ड बताओ, समझ रहे हैं क्या समझ रहे हैं? अब दिमाग आपका बोल रहा होगा अपने आप क्या करना है, यस बिल्कुल सही है। यहाँ पर बच्चों Q का भी रख दो और माइनस Q का भी रख दो, ओवरऑल तो जीरो ही होगा था नहीं, तो हमने कुछ डिस्टर्ब नहीं किया है, पर ये Q मिल जाए तो जीरो हो जाएगा और सिर्फ और सिर्फ एक माइनस Q की वजह से फील्ड निकालनी है। ये, ये ऐसी ट्रिक्स आनी चाहिए हमको, बहुत फास्ट सॉल्व होता है अगर आप ऐसे करें तो। ठीक है बच्चों, चलिए आगे चलते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम लेने नहीं वाले, अगर ऐसे दे देंगे बहुत लंबा खिंच जाएगा। तो हम ऐसे चल रहे हैं, जिसको अगर ऐसा लगे बढ़िया और देखना है तो फिर से आप देख सकते हैं इसको रिपीट फिर से। ठीक है, अभी समझिए इसको। ठीक है बच्चों, चलिए अब बच्चों एक क्वेश्चन है, देखिए इसके अंदर हम पॉइंट चार्ज पे एक बढ़िया क्वेश्चन है, इसी को कर पाएंगे क्योंकि इतना टाइम नहीं है कि हम बहुत सारे क्वेश्चन पॉइंट चार्ज पे ले लें। तो एक चार्ज का प्रोजेक्टाइल का एक मिक्स करके बढ़िया हमने क्वेश्चन बनाया हुआ, ध्यान रखिएगा। एक प्रोजेक्टाइल, एक बॉल है, इसको चार्ज भी दिया है, 37 डिग्री पे हमने प्रोजेक्ट किया है हॉरिजॉन्टल से। Electric field कितनी हो such that range becomes zero. Feel आ रहा है? कई लोग तो यही कंफ्यूज होंगे यार, रेंज कैसे जीरो हो सकती है, रेंज कभी जीरो होती है क्या है? देखिए आप कैसे होती है, पहले दिखाता हूं मैं आपको। ऐसे फेंका बच्चों, चार्ज है, फील्ड का इतना इफेक्ट है कि जब वो जाके गिरने वाली होगी तो यहां तक पहुंच जाएगा। देखिए ये देखिए बच्चों, फील करना, ये बॉल आ गई और इतनी फील्ड थी इलेक्ट्रिक की, वापस वहीं ले आई। अरे रेंज जीरो दिख रहा है आपको, ऐसे होती है रेंज जीरो, समझ गए। चलिए अब इसमें आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा बच्चों। ऐसे केस में क्या होगा, जब एक्स में एक्सेलरेशन आता है, वाई वाली चीजें को फर्क नहीं पड़ता है, और जो हम फाइंड करते हैं टाइम ऑफ फ्लाइट, रेंज और मैक्सिमम हाइट, इन दोनों में से टाइम और हाइट का डेरिवेशन वाई डायरेक्शन में से आता है, रेंज का डायरेक्शन एक्स डायरेक्शन से आता है डेरिवेशन। तो वाई की चीजों पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी कि टाइम निकाल लेते हैं। टाइम जो होता है बच्चों ये होता है two U Y by A Y. U Y अगर हम देखें तो टू है, यू इस वेलोसिटी को थोड़ी देर के लिए वी रख लेते हैं, तो we sine theta आ जाएगा, तो वी और ये रहा बच्चों साइन थर्टी सेवन अपॉन जी, इतना टाइम ऑफ फ्लाइट रहेगा इसका। अब रेंज में फर्क पड़ेगा, रेंज में इक्वेशन ऑफ मोशन लगती है। जब भी हम एक्स डायरेक्शन में कुछ भी लगा देते हैं प्रोजेक्टाइल में, एक्स डायरेक्शन में एक्सेलरेशन अगर आ रहा है तो फिर इक्वेशन ऑफ मोशन का यूज करना है, फॉर्मूले नहीं लगाना है, ये हमें पता होना चाहिए। कुछ लोग सोच रहे होंगे सर रेंज का जो फॉर्मूला होता है U square sine two theta by G लगा दें, उससे नहीं होगा, वो नहीं है वैलिड, समझ गए, ओनली इक्वेशन ऑफ मोशन। तो देखिए रेंज का क्या फॉर्मूला है बच्चों, that is U X into T plus half A X into T square, ठीक है। और रेंज को उन्होंने बोला है जीरो कर दो भाई, तो हमने जीरो कर दी है, वैल्यू रख देते हैं, जीरो करा तो एक टी यहाँ चला जाएगा, तो zero will be equal to U X कितना है बच्चों, तो यह अपने पास है वी कॉस थर्टी सेवन, है ना, टाइम गया, माइनस कर दें क्योंकि इधर आ रहा है तो रिटार्डेशन होगा इसका, तो माइनस ये लग जाएगा बच्चों Q E by M into फिर टी।
अरे क्लियर? चलिए वैल्यू रखते हैं, टी को रख देते हैं और ये भी रख देते हैं। We cos 37 का मतलब हो गया, we cos 37 होता है बच्चों four by five is equals to Q E by M T. T कितना रखना था हमको, तो ये रहा टू we sine thirty seven हो गया बच्चों अपना थ्री बाय फाइव और ये रहा अपना जी, तो ये जी में रख देते हैं बच्चों, ठीक है ना। चलिए आंसर इसमें यहाँ आ गया है, देख लेते हैं आ रहा है कि नहीं आ रहा है अपना भी। तो यहाँ पर देखें फाइव कटा वी कटा, तो वी कटा और फाइव कटा, ठीक है। जी को रखना है तो जी को हम यहाँ वैल्यू नहीं रख रहे हैं, और हमने टू से कट किया है तो ये फोर गया अपने पास टू बार, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर देखें बच्चों, है ना, हाफ, तो अपना यहाँ पर हाफ रह गया है, हाफ तो यहाँ पे टू तो आएगा, ये सही लिखा है हमने, हाफ का हाफ है ना, एक्सेलरेशन कितना था क्यू ई बाई एम, ठीक है, टी अब सही है। तो यहाँ पर हम देखें तो एक टू भी हमारा आ ही जाएगा, ठीक है। तो हमें क्या चाहिए यहाँ पर देखें हम फील्ड, फील्ड मतलब ई को निकाल लेते हैं, तो बच्चों ई रहने देते हैं और बाकी सबको उधर पहुंचा देते हैं। ई रह गया, क्या क्या पहुंचेगा, फोर, फिर जी, फिर एम, तो ये फोर आ गया, एम आ गया, जी आ गया, होल डिवाइडेड बाय आप देखेंगे थ्री है और क्यू है। यस, तो देखें, यस बच्चों बिल्कुल अपना आंसर मैच हो ही रहा है, ठीक है। तो बच्चों ये जो क्वेश्चन है, ठीक है, कैसा लगा आपको ये वाला क्वेश्चन? प्रोजेक्टाइल Electric field को मिक्स कर दिया और रेंज को जीरो कर दिया, मतलब एक ऐसी चीज हुई है इसके अंदर, I think feel आ रहा होगा कुछ तो बढ़िया दिख रहा होगा आपको, है ना। ऐसे क्वेश्चन बच्चों होने चाहिए अपने से, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं बच्चों, इसके बाद वेरिएशन ऑफ Electric field. बच्चों ग्राफिकल प्रॉब्लम, ये एक दिल थाम के बैठी है बच्चों, बहुत बहुत शानदार टॉपिक होने जा रहा है, बहुत शानदार। बच्चों को ग्राफ में कभी प्रॉब्लम आती है, ग्राफ कैसे सर, ग्राफ ग्राफ ही नहीं समझ में आते हैं, ग्राफ ये कैसे बना वह कैसे बना। और बच्चों आप यकीन मानिए मैं यहाँ पर बिना इक्वेशन कुछ लिखे ग्राफ बनाना सिखा दूंगा आपको, बस ईमानदारी से बैठे रहिए, है ना, और ध्यान से लगन से सुनिए, सीखने के एटीट्यूड से समझेंगे, बिल्कुल समझ में आएगा। तो सीखने के एटीट्यूड से बैठोगे ना तो सीखोगे, फायदा होगा आपको, ठीक है बच्चों। आइए देखते हैं ग्राफिकल प्रॉब्लम की बात करते हैं। इसमें देखिए पॉइंट चार्ज के लिए फॉर्मूला हमारे पास K Q by R square, कुछ बातों का ध्यान रख लो, मैथमेटिकल, आप बा-, बाकी सब चीज समझ में आएगी। और ये inversely proportional to R square. Near point के लिए जब आर बहुत छोटा होगा बच्चों ध्यान रखना, तो ई की वैल्यू बहुत ज्यादा होगी। यहां पर हम हिंदी में एक लाइन बोल रहा हूं मैं, चार्ज के पास में उसी का राज चलेगा। बात को गांठ बांध लें अच्छे से, बहुत काम आने वाली है। आर अगर बहुत कम है मतलब उसके पास में, उसके पास के रीजन में, तो उसी की वैल्यू बहुत ज्यादा आएगी। दूसरे की वैल्यू जो आएगी दूसरे चार्ज की वो भी उतनी ज्यादा नहीं रहेगी, उसमें फर्क पड़ेगा, क्या, क्या फर्क पड़ेगा, इतनी हाई ऐड कर दोगे तो, है ना। तो हम उसके पास उसी का राज चलेगा, ऐसा चलाएंगे हम। इसके बाद डायरेक्शन की भी बात करेंगे, और बहुत दूर जाओगे आर टेंड्स टू इन्फिनिटी पे ई क्या हो जाएगा, जीरो, ये याद रखना बस, ठीक है। अब हम चलते हैं, डायरेक्शन याद रख लें, राइट में हम मानेंगे पॉजिटिव, लेफ्ट में मान लेंगे नेगेटिव। और एक दो बातें जो अपन ने पहले बोली है, प्लस के कारण अवे होगा डायरेक्शन, माइनस के कारण टुवर्ड्स होगा डायरेक्शन। मेरी इन बातों को आप बिल्कुल सही से समझ के रख लें, ये सारी यूज होने वाली है और धड़ाधड़ ग्राफ बनाते चले जाएंगे, देखेंगे आप भी कि ये कैसे बनाते जा रहे हैं। And guarantee you will be the master of the graph कुछ देर बाद, और कुछ देर बाद नहीं तो आज सीख लो, कल प्रैक्टिस कर लो, कल तो definitely master of the graph बन ही जाओगे बच्चों इसमें, ठीक है। आइए देखते हैं। तो मैंने बातें जो बोली फिर से एक बार और रिपीट कर देता हूं, सुनना, हम इसी से चलने वाले हैं। राइट डायरेक्शन हम प्लस मानेंगे फील्ड का, लेफ्ट होगा तो माइनस मानेंगे। प्लस का चार्ज है तो हम बोलेंगे अवे जाएगी फील्ड प्लस की वजह से, माइनस है तो टुवर्ड्स आएगी, ठीक। एक दो बातें और, आर अगर बहुत कम होगा ई बहुत ज्यादा होगा, यानी एक चार्ज है उसके पास में उसी का राज चलेगा, ठीक है। आर अगर इन्फिनिटी पे जाएगा, प्लस हो चाहे माइनस इन्फिनिटी, ई को जीरो पे ही जाना है। अंत में मतलब प्लस इन्फिनिटी जाए डिस्टेंस या माइनस इन्फिनिटी, ई जीरो होगा। ये चीजें अगर याद रही सारे बना लोगे आप, ठीक है। चलिए बच्चों, ठीक है, आ जाइए। पहला बात है बच्चों, दो पॉजिटिव चार्ज, दो प्लस के क्यू हैं, ध्यान दीजिएगा। अगर आइडेंटिकल होंगे तो बच्चों देखिए क्या होगा, कहां पर मिड पॉइंट पर अगर हम देखेंगे तो क्या फील्ड जीरो हो सकती है, मुझे आंसर दीजिए जरा कमेंट में लिख करके बताइए, क्या यहां पर रहेगा क्या जीरो? क्यू के कारण फील्ड आएगी अवे, प्लस है, प्लस के कारण अवे, यस बिल्कुल आइडेंटिकल है, रहेगा नहीं रहेगा जीरो? यस, ठीक है ना, तो यहां जीरो है। बच्चों इस पॉइंट पे क्या रहेगा, इसके पास इसी का राज चलेगा, यानी वैल्यू बहुत इन्फिनिटी की तरफ जाने वाली है, इसके कारण डायरेक्शन क्या आएगा, राइट अवे, अवे मतलब राइट, राइट मतलब क्या मान रहे हैं, प्लस, प्लस मतलब प्लस इन्फिनिटी। हेलो, ध्यान दीजिएगा बच्चों, प्लस इन्फिनिटी, ठीक है। तो यहां जाएगा कहीं ना कहीं ग्राफ, तो हम यहां से और यहां, तो मतलब इसको ऐसे ज्वाइन कर देते हैं भाई, ये ग्राफ ये आ गया यहां पर, यहां पर देख लेते हैं, देखो ये पॉइंट है, इसके पास इसी का राज चलेगा, इसके कारण प्लस है, अवे होगा, अवे मतलब लेफ्ट में, लेफ्ट मतलब नेगेटिव, वैल्यू बहुत ज्यादा मतलब माइनस इन्फिनिटी की तरफ चले, तो ये जो ग्राफ है यहीं से उतर के ऐसे आ जाएगा। अरे बच्चों कोशिश करो, देखो बिना इक्वेशन लिखे मैं आपको ग्राफ बनाना सिखा रहा हूँ, बहुत बहुत शानदार है ये। क्लास में पढ़ाता हूँ मजा आ जाता है बच्चों को, सर ये क्या सिखा दिया आज आपने, मतलब एकदम हवा में ही ग्राफ बना रहे हैं हम, और गारंटी ये लाइन कल से आप भी बोलने लग जाएंगे, ठीक है। आइए देखें इसके बाद यहां चलते हैं बच्चों, इसके पास इसी का राज चलेगा, मतलब वैल्यू प्लस है तो अवे होगी, अवे मतलब राइट में प्लस, प्लस इन्फिनिटी, तो कहाँ यहां से, और अंत में जीरो पे जाना है, ये बन गया, जीरो पे टच नहीं करेगा, अगर कर जाए तो उसको थोड़ा ऊपर बना देना, ऐसा बनेगा, ठीक है। यहां देखें ये रीजन बाकी रह गया, यहां पर बच्चों इसके पास इसी का राज चलेगा, प्लस क्यू की वजह से अवे, अवे मतलब हो रहा है नेगेटिव, लेफ्ट में नेगेटिव, माइनस इन्फिनिटी, और अंत में जीरो पे जाना है, तो बच्चों ये बन जाएगा। अरे बना नहीं बना बच्चों ये बताइए, जो वंस मोर लिख रहे हैं आप अगले ग्राफ में भी समझ लीजिएगा, पांच चार पांच ग्राफ बनाने अपने को सीख जाओगे आप। ग्राफ है तो ये Electric field और डिस्टेंस के बीच में ना बच्चों, देखो दो चार्ज रखे हैं, इन दोनों का Electric field और जो है हम ऐसे चल रहे हैं एक्सिस पे बना रहे हैं, ठीक है। अरे आ रहा है कृष्ण रावत, डिफरेंट चार्ज का भी आएगा, मैं एक ही नहीं करा रहा हूँ, फाइव ग्राफ्स करने वाले हैं हम, different charge, plus charge, minus charge सब आएगा, आप दिल थाम के बैठे हैं और लगे रहें। अगला वाला जो मैं बनाने वाला हूं उसके अंदर एक बार कोशिश करिएगा खुद, ठीक है बच्चों। आइए चलते हैं आगे, देखिए मैच करते हैं, देखो ऐसे ही ग्राफ आ रहा है ना अपना पूरा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, दो माइनस के हैं, ठीक है। यहाँ भी बच्चों देखें, यहाँ पर फील्ड क्या होगी, सबसे पहले मिड पे चलना चाहिए, माइनस के कारण टुवर्ड्स, इस माइनस के कारण टुवर्ड्स, तो अभी भी जीरो हो रहा है। इसके पास में यहाँ पर इसी का राज चलेगा, वैल्यू है माइनस है तो माइनस मतलब टुवर्ड्स, मतलब नेगेटिव, नेगेटिव इन्फिनिटी बोल दूं तो माइनस इन्फिनिटी, यहाँ जीरो है तो ये ग्राफ ऐसे आएगा। यहाँ पे टुवर्ड्स, टुवर्ड्स मतलब माइनस ग्राफ इधर, इधर टुवर्ड्स मतलब राइट, राइट मतलब positive, positive high value plus infinity. कहाँ ले जाएंगे इसको, यहां से हम ऐसे ले जाते हैं। अरे क्या बोलते हो, बनाओ बनाओ, बनना चाहिए साथ साथ में। मुझसे पहले अगर आपने बना दिया तो आप समझ जाना कि सीख रहे हो अब आप लोग। हाँ इधर चलते हैं, ये कौन सा है, माइनस के कारण टुवर्ड्स, टुवर्ड्स मतलब लेफ्ट, और इसके पास इसी का राज चलेगा मतलब इन्फिनिटी वैल्यू, तो नेगेटिव नेगेटिव इन्फिनिटी, और लास्ट में जीरो पे जाना है। अरे बच्चों ये बनने वाला है ग्राफ, ठीक है। आ जाइए यहाँ थर्ड रीजन, यहाँ क्या होता है, इसके पास इसी का राज चलेगा, माइनस है तो टुवर्ड्स, टुवर्ड्स मतलब ये राइट, राइट क्या बता रहा है, plus high value plus infinity treat करें, प्लस इन्फिनिटी, और यहाँ पर ये जीरो की तरफ चला गया भाई। अरे क्या बोलते हो बच्चों, बना नहीं बना? रिया ने लिखा है यस सर बना लिया, यस मैच हो रहा है नहीं हो रहा, देख लो भाई अपना भी और यहाँ भी देख लो, बन रहा है नहीं बन रहा है। ये इसका आंसर था और ये अपन ने बना लिया है। बच्चों संदीप तपस्वी बेटा दो हो चार हो किसी के लिए भी बनाए इसी तरीके से बनेगा, एक्सटेंड कर सकते हैं आप कितने के लिए भी, मेथड सेम है, मेथड सीखो, ठीक है। आगे चलते हैं बच्चों, प्लस और माइनस की बात करें, अब ध्यान देना दिक्कत अब आने वाली है। हाँ भाई सेंटर पे मिड पॉइंट पे चलें, क्या जीरो होगी फील्ड, प्लस के कारण अवे, माइनस के कारण टूवर्ड्स। अरे ये कैंसिल नहीं हो पा रही है, जीरो नहीं आएगा ग्राफ। यहां देखें प्लस के कारण क्या होगा, अवे मतलब राइट मतलब प्लस इन्फिनिटी यहां रहेगा, माइनस के कारण कहां होगा, टूवर्ड्स, टूवर्ड्स मतलब राइट, राइट मतलब प्लस और हाई वैल्यू मतलब प्लस इन्फिनिटी। यस लिखा है इन्होंने, यस सर बना लिया, very good, no null point, बिल्कुल सही है। तो यहाँ भी क्या होगा, प्लस इन्फिनिटी। अब बच्चों यहाँ बीच में कुछ तो फाइनाइट वैल्यू भी तो आएगी, इसका मतलब इन्फिनिटी इन्फिनिटी जाना है, बीच में फाइनाइट भी लाना है, तो क्या होगा, ये ग्राफ नीचे आएगा पर वापस से घूम करके यहाँ चला जाएगा। आइडेंटिकल होंगे तो बच्चों ये पॉइंट ऑफ मिनिमा मिलेगा बिल्कुल मिड में, ठीक है। और बनाते हैं, देखिए यहां पर चले, यहां पर किधर आएगा भाई, माइनस है तो टुवर्ड्स आएगा, लेफ्ट है मतलब माइनस, माइनस इन्फिनिटी, तो माइनस इन्फिनिटी से ले आते हैं जीरो की तरफ इसको, क्या बोलते हो, ठीक है। यहां चले, प्लस के कारण क्या होगा भाई, अवे, अवे मतलब लेफ्ट, लेफ्ट मतलब माइनस इन्फिनिटी, माइनस इन्फिनिटी से फाइनली जीरो पे जाना है। ये बन गया बच्चों अपना ग्राफ। अरे बन गया, जिन जिन लोगों का साथ में सही बना बताइए जरा। बहुत शानदार टॉपिक है, आप देखें बिल्कुल ये मैच करेगा आपके लिए। कितने लोगों ने बना लिया था मेरे से पहले, चलो ये बताओ।
हाँ लिख के बताना कमेंट में बच्चों, ठीक है ना। ये बहुत शानदार मजेदार है, ठीक है। चलिए आगे अगले ग्राफ पे चलते हैं। अब देखो यहाँ पे दो प्लस के चार्ज हैं भाई, ठीक है। यहाँ पे न्यूट्रल पॉइंट मिला था, मिलेगा, हमने जैसे बात की थी। पर बच्चों जब अलग अलग आ जाए चार्ज, कौन से चार्ज के पास में मिलना चाहिए न्यूट्रल पॉइंट, ग्रेटर या लेस? मैग्नीट्यूड की बात हो रही है, साइन की बात ही नहीं हो रही है। लिख के बताइए क्या फील आ रहा है, कौन से, कौन से चार्ज की बता रहा हूं। देखो, हाँ बताइए, बना भी लिया क्या? अच्छा वेरी गुड। तो देखिए बच्चों क्या होता है, अगर हम देखें, चलो मिड पॉइंट पे अगर हम देखें तो क्या हो रहा है, इसके लिए डिस्टेंस दोनों का बराबर है पर इसका इफेक्ट ज्यादा है, यानी ये जीत रहा है अभी। तो कहाँ जाना पड़ेगा, थोड़ा सा हम इसकी तरफ चलें तो डिस्टेंस कम होगा, इसका डिस्टेंस कम होगा तो इसका प्रभाव बढ़ेगा, और इसका डिस्टेंस बढ़ेगा तो इसका प्रभाव थोड़ा कम होगा, क्योंकि यहाँ पर इसका इफेक्ट ज़्यादा है। तो बच्चों हमेशा ध्यान रखिएगा स्मॉलर चार्ज की तरफ ही आपको न्यूट्रल पॉइंट मिलेगा, है ना, क्योंकि इतना ज़्यादा ये पावरफुल नहीं कि दूर जाकर के कैंसिल करके आ जाए, ये करके आ सकता है, समझ गए। तो बस ये रहा न्यूट्रल पॉइंट, बाकी नेचर पहले जैसे ही रहेगा। प्लस है तो अवे बनेगा, यानी राइट प्लस प्लस इन्फिनिटी, तो यहाँ जीरो है, यहाँ से आएगा। यहाँ पर देखें तो अवे लेफ्ट में आएगा माइनस इन्फिनिटी, तो ये ग्राफ ऐसे चला जाएगा। अरे क्लियर है? यहाँ देखें ये क्या हुआ बच्चों, प्लस प्लस के कारण अवे, अवे मतलब प्लस, तो ये फाइनली देखें, अच्छा इसके कारण यहाँ इस रीजन में देखना जरूरी, दोनों रीजन में एक बार देखना है कहीं कैंसिल नहीं हो रहा हो, एक और न्यूट्रल पॉइंट नहीं आ रहा हो, पर दोनों प्लस हैं, प्लस के कारण दोनों का इधर ही आएगा, यानी कोई कैंसिल होने का टेंशन है ही नहीं। तो बनाओ, तो ये आएगा प्लस इन्फिनिटी, इससे जीरो चला जाएगा। यहाँ देखते हैं, यहाँ पर क्या होगा बच्चों, इसके कारण फील्ड आएगी लेफ्ट में और इसके कारण भी लेफ्ट में, अभी भी कोई टेंशन नहीं है कैंसिल होने का, माइनस इन्फिनिटी से जीरो चला जाएगा। अरे क्या बोलते हो भाई, क्या बोलते हो, बना नहीं बना आप लोगों से? ये देखो जरा मैच हो रहा है नहीं हो रहा है अपना ग्राफ, बना लिया? यस। कितने लोगों ने पहले बना लिया था? या यस, ठीक है, वेरी गुड बच्चों, वेरी गुड। चलिए अब देखते हैं ये, ये एक शानदार ग्राफ है बच्चों, ये बना के देखो, यहाँ दिक्कत आने वाली भाई, और 80% बच्चों का यहाँ गलत होता है, वार्निंग दे रहा हूँ मैं पहले से, सब बता रहा हूँ, है ना। आओ देखते हैं क्या होता है। हाँ भाई क्या होगा, बीच में न्यूट्रल पॉइंट तो नहीं आएगा, ये बात तो अपन समझ रहे हैं, क्योंकि बीच में अगर देखें कहीं भी देख लो आप तो माइनस के कारण टूवर्ड्स, इसके कारण अवे, तो ये दोनों ऐड हो गई, नहीं होगा, कैंसिल नहीं होगा भाई, है ना। तो माइनस के कारण इसके पास इसी का राज चलेगा, तो टूवर्ड्स मतलब माइनस इन्फिनिटी भाई यहाँ होगा, इसके कारण अवे, अवे मतलब लेफ्ट में, ये भी माइनस इन्फिनिटी, यानी ग्राफ तो यहाँ होना चाहिए। पर हमेशा जो भी पॉइंट ऑफ मैक्सिमा या मिनिमा आएगा वो स्मॉलर चार्ज के पास में, न्यूट्रल पॉइंट आएगा तो भी स्मॉलर चार्ज के पास में आएगा, है ना, ध्यान रखिएगा। तो क्या करना है, मिड में से थोड़ा इधर ले आते हैं, तो ये यहाँ जाएगा और ये यूं चला जाएगा, है ना, मिड के थोड़ा सा इधर रखना है अपने को, क्लियर। अब यहाँ और यहाँ एक बहुत बड़ी दिक्कत है यहाँ पर, ध्यान से समझना।
यहाँ चले, यहाँ पर क्या होगा बच्चों, प्लस के कारण होगा अवे और माइनस के कारण होगा टूवर्ड्स। यहाँ भी यही दिक्कत है, यहाँ पर कोई एक पॉइंट मानते हैं, माइनस के कारण होगा टूवर्ड्स, प्लस के कारण होगा अवे। पर अब कैंसिल करने की ताकत किसमें है वो देखना है हमें, ठीक है, असली वही मजा है। यहाँ क्या बोलते हो बच्चों, वैल्यू चार्ज की ज्यादा, डिस्टेंस भी बहुत कम, इतना ज्यादा पावरफुल है कि ये बेचारा वहां तक जाके कैंसिल कर पाएगा क्या? चार्ज भी छोटा है, डिस्टेंस भी बहुत ज्यादा है भाई, इस साइड कभी मिल सकता है क्या न्यूट्रल पॉइंट? यस गुड, नहीं मिलेगा, कभी नहीं मिलेगा, ठीक है। पर इस साइड इसका डिस्टेंस कम है, चार्ज भी कम है, तो कहीं ना कहीं ज़्यादा वैल्यू, पर वो उसका चार्ज ज़्यादा है, अरे कहीं ना कहीं तो कैंसिल करने के चांस हैं ही, समझ रहे हो? तो क्या होगा, दोनों साइड यहाँ हम देख लें तो यहाँ पर क्या होगा बच्चों, अवे अवे, यही हमेशा जीतेगा। तो राइट का मतलब क्या होता है बच्चों, प्लस इन्फिनिटी, और यहाँ से चला जाएगा जीरो, ठीक है। यहाँ बोलो, यहाँ पर क्या होगा, इसके पास बिल्कुल पास तो इसी का राज चलेगा भाई, ये जाएगा राइट में प्लस इन्फिनिटी, पर यहाँ जीरो भी हो रहा है। अब सुनना, अब सुनना ध्यान से, ये ग्राफ आएगा तो सही यहाँ पर, ये ऐसे आना ही आना है, पर इसको याद आएगा अंत में तो जीरो पे ही जाना था। अरे तो ये यहाँ से ये घूम जाता है और वापस से फिर ऐसे चला जाता है। समझ ही नहीं आ रहा होगा आपको, लगा ये क्या हो गया भाई, ये हुआ क्या है, ये अजीब सा है, शौक लग गया क्यों? ध्यान से सुनना समझना ये हुआ क्या है। यस सर, है ना, बिल्कुल। तो यहाँ पर यही हुआ भाई, देखो राइट में था, है ना, प्लस इन्फिनिटी, ग्राफ आया यहाँ तक आ गया, एकदम थोड़ी गाड़ी की तरफ मुड़ जाएगा तुरंत भाई, जैसा नेचर है वो तो चलेगा धीरे धीरे ही पहुंचेगा ना इन्फिनिटी पे। तो यहाँ आया, इसको कट करके नीचे उतरा, उसको पता है यहाँ जाना है, तो भाई घूम के यहाँ पर आ जाता है। ये एक डिफरेंट ग्राफ है, परेशान करता है, इसकी प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी बच्चों। तो कैसा लगा आपको, कैसे ग्राफ के सिस्टम देखिए जरा, ये बिल्कुल अपना बिल्कुल सारे ग्राफ इसी टाइप से बन रहे हैं, देखिए आंसर दिया है। तो बच्चों I hope आपने ये पूरा जो है एंजॉय किया होगा। ग्राफ वाला यहाँ पे काफ़ी प्रॉब्लम आती है और मैंने कोशिश की एक बहुत आसान तरीके से समझाने की। लॉजिकली मैथ्स के बच्चों तो आप चीज़ें अच्छे से समझ जाएंगे, जो जो बहुत ही आसानी से समझ जाएंगे, है ना। यस, आया समझ में? यस, वेरी गुड बच्चों, वेरी गुड, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, ध्यान दें। Electric field intensity of a charged wire, ये ध्यान दीजिएगा बच्चों, ये जो कॉन्सेप्ट है इसके मिक्स क्वेश्चन जब अच्छे लेवल के आते हैं तो वहां भी दिक्कत आती है, ठीक है। पहले हम इसको जो है, मीनू मिश्रा मजा आ गया, अरे बेटा वेरी गुड, चलो thank you, है ना। बस यही चाहते हैं कुछ नया आपको सीखने को मिले तो मजा आएगा, ठीक है ना, हमको भी अच्छा लगेगा सेटिस्फेक्शन, क्योंकि हम आप ही लोगों के लिए कर रहे हैं। तो और बस सिलेक्शन हो गया, मजा आ गया, बच्चे सीख गए तो हमें भी बहुत अच्छा लगेगा, मेहनत सफल हो जाएगी। आइए बच्चों देखिए वायर है, लैम्डा इसकी चार्ज डेंसिटी, आर डिस्टेंस पे एंगल बना रहा है थीटा वन थीटा टू, ठीक है। तो इसके जो डेरिवेशन चलते हैं हम उस पार्ट पे अभी नहीं जा रहे हैं, लिखा हुआ मिल जाएगा, मैं रिजल्ट और उसको लेकर के एप्लीकेशन पार्ट पे ही चलूंगा, ठीक है। मैं पहले भी बता चुका हूँ ये बात। तो देखिए यहाँ पर ये सब एलिमेंट आते हैं, है ना। यहाँ पर सबसे पहले हम डीई निकाल लेते हैं भाई, डीई निकाला, उसके दो कंपोनेंट होते हैं ई एक्स और ई वाई। जब हमें ई एक्स निकालना पड़ता है तो क्या होगा, ई एक्स ये एंगल थीटा होता है, तो इधर से भी एंगल थीटा, तो ई एक्स जो आएगा वो डी कॉस थीटा हो जाएगा, तो इसका इंटीग्रेशन।
सॉल्व किया हमने, ये आ जाता है। ऐसे ही ई वाई क्या होगा, साइन थीटा का इंटीग्रेशन हो जाएगा कंपोनेंट का, और अपना ये यहाँ पर इसका भी रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो ये फाइनल रिजल्ट इसका आ गया है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। K lambda by R sine theta one plus sine theta two I cap, और K lambda by R cos theta one minus cos theta two J cap. ये थोड़ा याद रख लेंगे तो बहुत बढ़िया है, ठीक है ना। सर फॉर्मूलाज बताना, सिर्फ डेरिवेशन मत बताना, बस वही मैं इसलिए ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट कर रहा हूँ, मैं लिखा हुआ है जिसको चाहिए आप इसमें से नोट कर लीजिए। हम रिजल्ट और एप्लीकेशन पार्ट पे चल रहे हैं क्योंकि हर बुक में मिल ही जाता है। चलें तो बच्चों इसके केस समझ ले जरा। देखिए ये ऐसा होता है, है ना भाई, ये, ये है इसका क्रक्स, थीटा वन थीटा टू है, दो कंपोनेंट आएंगे, वाई कंपोनेंट आएगा K lambda by R cos theta one minus cos theta two, cos में माइनस है, साइन वाला प्लस चलेगा, K lambda by R sine theta one plus sine theta two, है ना। अब अलग अलग सिचुएशन के लिए ध्यान दीजिएगा। ई रिजल्टेंट चाहिए तो समझ गए ना, एक्स में वाई में है तो रिजल्टेंट चाहिए तो एक्स का स्क्वायर प्लस वाई कंपोनेंट का स्क्वायर, ठीक है। सारे सर सारे ग्राफ करेक्ट आए, बढ़िया मेथड है, चलो थैंक यू बेटा संदीप तपस्वी, ओके बेटा, मजा आया ना, कुछ नया सीखने को मिला है। बस यही लेकर के हम सीरीज को लेकर आ रहे हैं। जहां जहां प्रॉब्लम था आप तो सही टॉपिक्स पकड़ लाए हर्षित कुमार बेटा, यही यही तो हम एक्सपीरियंस से देख रहे हैं, कहाँ बच्चे हमसे ज़्यादा पूछते हैं, कहाँ प्रॉब्लम ज़्यादा आ रही, वही हम चीज़ें आपके लिए बताने वाले हैं ताकि ये ईजी हो जाए कई बच्चों के लिए, ठीक है ना। चलिए तो बच्चों इसके केस लेते हैं। टेन थीटा अगर एंगल चाहिए हम लोग, टेन अल्फा रिजल्टेंट के जानते हैं हम, Y component by X component, है ना, ये रिलेटिव में भी हम करते ही हैं। चलिए आगे चलिए, इसके केस देखते हैं। देखिए पहला लेंथ ऑफ वायर इन्फिनिटी, दोनों साइड अगर इन्फिनिटी हो तो बच्चों दोनों एंगल 90 पे पहुंच जाएंगे, है ना, ये हमें पता ही है। तो रख देते हैं वैल्यू, तो यहां से अपने पास जो निकल के आएगा अल्फा बीटा दोनों 90 हो जाएंगे, क्योंकि ये इन्फिनिटी जाएगा तो ये एंगल बढ़ता चला जाएगा, इंक्रीज होता चला जाएगा। ये जो एंगल था, है ना, देखिए ये जो एंगल बन रहा था, मतलब मैं इस एंगल की अगर आपसे बात करूं, ये वाला एंगल, तो जैसे जैसे इन्फिनिटी जाएगा ये वाला एंगल आपका इंक्रीज होता चला जाएगा, तो इन्फिनिटी 90 का फील आएगा, ठीक है। तो दोनों 90 रख दें इसके अंदर, ये रिजल्ट था अपना, याद है ना अपने को। तो टू के लैम्डा बाय आर, और बच्चों ध्यान दीजिएगा अगर सिमेट्रिकल सिचुएशन है तो सिर्फ एक्स में फील्ड आएगी, ये याद रखना, ठीक है। तो Y component zero, two K lambda by R is the X component. आगे चलेंगे, one end of the wire है और दूसरा एंड सामने के सामने, वहां देखना है क्या एंगल होंगे, आपको साफ साफ दिख रहे होंगे, वो एंगल एक 90 और ये वाला जीरो पे पहुंच जाएगा। वैल्यू रखें, अब यहाँ पर शानदार है बात समझने वाली, दोनों में से एक आंसर आएगा के लैम्डा बाय आर और के लैम्डा बाय आर, यानी जो फील्ड आएगी दोनों कंपोनेंट आने वाले हैं इसके निकल के। यहाँ पर अगर मैं बोलूँ तो यहाँ पर देखिए सिंपल सा है, दोनों कंपोनेंट आने वाले हैं, मैं इसको अलग से बना के बता देता हूँ। देखिए इधर है, इधर से जा रहा है ये इन्फिनिटी, और आपको अगर इस पॉइंट पे चाहिए इसके कारण तो एक कंपोनेंट तो बच्चों इधर आ जाएगा, है ना, ये कौन सा हो जाएगा that is K lambda by R, और एक कंपोनेंट इधर आ जाएगा that is K lambda by R, और रिजल्टेंट आएगा 45 डिग्री पर। याद रखना बच्चों इसको, ठीक है, यही हमने इसके अंदर बोला है, ठीक है।
Thank you for your hard work. ठीक है नवनीत बेटा, है ना, बस फॉलो करो, प्रैक्टिस करो, ठीक है, आपके लिए कुछ फायदा हो गया तो मजा आ जाएगा इसके अंदर। चलिए तो बच्चों ये केस हो गया, ध्यान रखिएगा। सिमेट्रिक, सिमेट्रिक अगर आ जाए तो ध्यान रखिएगा दोनों एंगल को अल्फा रख दें और कुछ नहीं करना है। अल्फा रखते से ही क्या करोगे, टर्म जीरो हो गई, केवल ये टर्म बचेगी two K lambda by R sine alpha, है ना, वाई जीरो। सिमेट्री मैंने कहा था सिमेट्री हो तो वाई कंपोनेंट जीरो, समझ ही लो आप लोग, है ना। अब एक्स कंपोनेंट आता है two K lambda by R sine alpha. ये देखो ये एक शानदार है, ये गड़बड़ करता है, ये सिचुएशन समझ लीजिएगा, इनको हम कहते हैं कि इनसफिशिएंट लेंथ, या यहीं तक ही खत्म हो गया वायर, लेंथ पहुंच ही नहीं पाई यहाँ तक जहां तक चाहिए था हमें। यहाँ के सामने अगर पॉइंट हो तो बच्चों ध्यान दीजिएगा लिमिट कैसे लेते हैं, लोअर एंड बीटा एंगल बना रहा है, अपर एंड तो वही अल्फा बना रहा है। सिंपल है, जब हमने इंटीग्रेशन किया था तो नीचे जा रहा था तो माइनस बीटा से प्लस अल्फा हम इंटीग्रेट करते थे, यहाँ पे प्लस अल्फा, प्लस बीटा से प्लस अल्फा तक ही जाना है। और सिंपल है, याद रखने का तरीका ये होता है कि ये जो अपना बीटा वाला एंगल है ना, उसको जो पुराना फॉर्मूला था उसमें माइनस बीटा से रिप्लेस कर दो, बस बस सारे फॉर्मूले बन जाएंगे आपके वहीं के वहीं, समझ गए। चलिए तो ये आता है, बस यही बोला हुआ है मैंने, है ना, तो ये रखा है replace theta two by minus theta two, यही पता की बात है इसमें। अब बच्चों ये रिजल्ट आ जाएगा, एक्स कंपोनेंट में भी माइनस आ जाएगा, पहले इसमें नहीं आ रहा था ना, वाई में आ रहा था, ठीक है। तो अब देखिए जरा इस पर क्वेश्चन ट्राई करते हैं, ठीक है, बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। यूनिफॉर्मली चार्ज वायर्स चार लगे हुए हैं, लेंथ ए है, स्क्वायर बना रहा है, लैम्डा सबकी दे रखी अलग अलग जो भी है, electric field intensity centre of the square इतनी है, एन निकालना है, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए, देखें देखो बच्चों प्लस का वायर है, प्लस के कारण फील्ड आएगी इधर, इस प्लस के कारण आएगी इधर, पर जीतेगा कौन, प्लस फोर लैम्डा, है ना। तो मैं सीधे सीधे बोलूँ रिजल्टेंट जो मिलेगा ना वो इस डायरेक्शन में मिलने वाला, ई रिजल्टेंट ई इधर मिलेगा। इन दोनों के कारण भी यही होगा, थ्री लैम्डा और लैम्डा, तो कहीं ना कहीं देखो क्या है टू के लैम्डा बाय आर बाय, और इसमें सब सेम है तो हम लैम्डा की वजह से फील्ड मान लेते हैं। ई ड्यू टू लैम्डा को हम लिखेंगे टू के लैम्डा बाय आर और साइन अल्फा, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला लगेगा, अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा था, आपके पास होगा ही, है ना। तो ध्यान से समझें, रखते हैं इसके अंदर। अच्छा मैं इसको ऐसा लिख दूं, four lambda two lambda, difference क्या है टू लैम्डा, तो टू लैम्डा की फील्ड होगी, यानी टू ई लिख दें। अरे इस तरफ मैं लिखना चाह रहा हूं टू ई, ई जो है वो सिर्फ लैम्डा के कारण है, लैम्डा के कारण इतनी फील्ड है तो टू ई हो जाएगी। थ्री और लैम्डा वन का डिफरेंस क्या होगा, टू, ये भी इधर आएगी क्योंकि ये पावरफुल है, तो ये भी टू ई हो जाएगी बच्चों, ठीक है। दोनों 90 डिग्री पे, एक वाई में एक एक्स में है, तो रिजल्टेंट जो आएगी फील्ड, ई रिजल्टेंट जो आने वाली है वो कितनी आ जाएगी बच्चों, रूट टू कर दें, ए ए तो ए रूट टू, तो टू ई रूट टू, ठीक है। ई की वैल्यू रख देते हैं जरा यहाँ पर, तो ये आएगा बच्चों टू रूट टू। ई कितना आ गया, ई होता है हमारा टू के लैम्डा बाय आर। आर भी देख लो भाई, आर मतलब वायर से, वायर से क्या डिस्टेंस दिख रहा है यहाँ से यहाँ तक का, पूरी साइड ए है, तो ये होगा आधा ए बाई टू। तो इसको मैं यहीं पर ही रख देता हूँ बच्चों, ए नीचे और टू ऊपर। साइन अल्फा, देखो अल्फा मतलब क्या हो गया, ये जो वायर है ये क्या एंगल बना रहा होगा बच्चों, दिख रहा है ना स्क्वायर में, ये एंगल कितना हो जाएगा 45, रख दे साइन 45। चलो ये लिख दिया है मैंने यहाँ पर, एक बार साइन 45 ही लिख देते हैं, ठीक है। चलिए तो देखें यहाँ पर, देखिए है ना, के लैम्डा बाय ए आ गया अपना, टू फिर टू फिर टू, साइन 45 से रूट टू कट जाएगा क्योंकि ये वन बाय रूट टू होता है। क्या बच गया बच्चों अपने पास आ रहा है यहाँ पर एट के लैम्डा बाय ए। तो अगर इन्होंने जो पूछा है तो एन, एन क्या हो जाएगा इस हिसाब से, यस वेरी गुड, कई सारे लोग आंसर दे चुके हैं, एन विल बी एट। आइए देख लेते हैं क्या हमारा आंसर आ रहा है। यस बच्चों अपना आंसर सही आ रहा है, अरे क्लियर है। तो ये आपको एक रॉड वगैरह इन पर ये क्वेश्चन देखने को मिला है, ठीक है। आइए आगे चलते हैं। एक आर्क बच्चों, आर्क का भी शानदार कॉन्सेप्ट होता है भाई, ठीक है। इसको मिक्स करते हैं स्ट्रेट वायर में, तो इसका भी डेरिवेशन है, मैं ज़्यादा बात नहीं करूंगा इस पर भी। एलिमेंट लेते हैं, इसको देखा टेढ़ा कंपोनेंट आया है, पूरे पे चलोगे तो ये कंपोनेंट कैंसिल और इसी का इंटीग्रेशन होगा, और इंटीग्रेशन जब हम कर लेते हैं एलिमेंट लिख करके तो हमारे पास ये रिजल्ट आता है बच्चों, ध्यान दीजिएगा। टू के lambda by R sine theta by two, lambda में चलना है तो लैम्डा की वैल्यू रख दें तो क्यू में आ जाता है, ठीक है। तो ये फाइनली बनेगा ये वाला, ये देखने में भी अच्छा लगता है बच्चों, K Q by R square, K Q by R square point charge वाला होता ही है, याद रखना आसान है। Sine theta by two upon theta by two, अरे बड़ा है ना अच्छा लगता है, ठीक है बच्चों। तो यस ध्यान दीजिएगा, चलते हैं आगे। तो अब इसके देखिए केसेस देख लेते हैं। पीछे अगर हम इस फॉर्मूले में वैल्यूज रखें, पाई जब हम रखेंगे बच्चों तो आप देख पाएंगे यहाँ पर है ना, पाई रख दो भाई इसके अंदर, तो पाई 90 बनेगा तो टू के लैम्डा बाय आर बन जाएगा, देख रहे हैं। तो यहाँ पर अपने पास आ गया है कि that is two K lambda by R, है ना। सर्कल, कंप्लीट सर्कल टू पाई रख दोगे, हम जानते हैं सेंटर पे क्या आता है रिंग के, जीरो आ जाता है, और पीछे जो फॉर्मूला है उसके अंदर हम रख रहे हैं तो फिर फील्ड जीरो आ रही है। एक बच्चों क्वार्टर जो है क्वाड्रेंट की बात कर लें, ठीक है, क्वार्टर सर्कल या क्वाड्रेंट, उसमें देखें रखें पाई बाई टू तो बच्चों ये आता है root two K lambda by R, ध्यान दीजिएगा, और हमेशा आएगा एंगल बाइसेक्टर पर। सिमेट्री, सिमेट्री यही कहती है कि ये एंगल बाइसेक्टर पर लाई करेगा। क्लियर है सबको, है ना। अब चलते हैं आगे। अब देखें, अब इसी पे क्वेश्चन देखो आप, ये मिक्स क्वेश्चन आते हैं। एक बहुत अच्छी बुक है, छोटी बुक चलती है, नाम तो मैं नहीं लूंगा अभी यहाँ पर, और एक अच्छी बुक है आपके ध्यान में आ गई होगी कि छोटी बुक है, पतली बुक है, रेड कलर की, और उसमें बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन होते हैं। उस बुक का ही एक क्वेश्चन ले रहा हूँ बच्चों मैं यहाँ पर, है ना, तो ये उसी के क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। हम्म, हाँ वेरी गुड बच्चों, यस यार कमेंट करते रहिए, बताते रहिएगा मुझे, है ना, बिल्कुल सही है। अब देखो बच्चों इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं, है ना, तो ऐसा दिया हुआ है। अब देखो ये जो वायर आपको दिख रहा है, है ना भाई, मेरा तो मानना है एक बार आप लोग खुद ट्राई करें, मेरे से पहले आंसर आपको आ जाना चाहिए, है। आइए देखते हैं, मैं सॉल्व कर रहा हूँ। ये जो वायर है हम जानते हैं इसकी फील्ड क्या होगी बच्चों, इधर होगी that is K lambda by R, और एक इधर होगी that is again K lambda by R. याद है ना, फील्ड ऐसी टेढ़ी आती थी, दो कंपोनेंट आते थे, सेमी इनफाइनाइट वायर है। ऐसे ही इसकी भी फील्ड आएगी बच्चों, कितनी आ जाएगी, इधर जाएगी टेढ़ी, मतलब एक कंपोनेंट इधर मिलेगा आपको, तो मैं यहीं पर ही लिख रहा हूं that is K lambda by R, और एक कंपोनेंट इधर, इधर का मतलब एक इधर आ गया तो एक इधर आ जाएगा that is K lambda by R. क्या आया बच्चों, ये दोनों कैंसिल कर गए, आंसर क्या आ रहा अपना, टू के लैम्डा बाई आर आ रहा है क्या?
अभी नहीं, अभी नहीं, इतनी जल्दी नहीं है बच्चों, ये बचा है भाई सेमी सर्कल। सेमी सर्कल की कितनी आती है अभी हमने देखी थी, that is two K lambda by R. अरे कैंसिल हो गया भाई, क्या है answer? Yes, answer will be zero. Yes, field जो हमारी आ रही है दैट इज जीरो। क्लियर है क्या? तो ये क्वेश्चन देखिए इस टाइप से आते हैं तो ये ऐसे हो जाते हैं, ठीक है। एक और ये वाला देखते हैं, इसमें एक स्पेशलिटी है, देखिए क्या है, ये जो वायर आपको दिख रहा है इसकी वजह से जो फील्ड आएगी बच्चों को इस तरफ आएगी, टेढ़ी फील्ड आ जाएगी, है। ये जो वायर है इसकी फील्ड कहाँ जाएगी, टेढ़ी चली जाएगी। अरे ये भी ऐसे चली गई, तो ये बच्चों इन दोनों को बोलते हैं कैंसलिंग वायर, ये कैंसिल करते हैं एक दूसरे को, दिख रहा है। नहीं तो आप चाहे तो कंपोनेंट ले लो भाई, इसका एक इधर एक इधर आएगा कंपोनेंट, इसके लिए एक इधर और एक इधर, जस्ट उल्टा आ रहे हैं, कैंसिल हो गए। अब बचा कौन, ये क्वाड्रेंट बच गया, तो इसकी वजह से जो फील्ड रिजल्टेंट निकल के आएगी वो यही आने वाली है। वो क्वाड्रेंट की फील्ड हम जानते हैं कितनी आ गई थी बच्चों, याद है ना, that is root two K lambda by R, और ये 45 डिग्री पर आती थी, ठीक है। हम मैग्नीट्यूड में लिखना है तो ऐसे, कंपोनेंट चाहे तो हम कंपोनेंट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो देखें यहाँ पर, है ना, ये देखिए कंपोनेंट दिखे तो बच्चों कंपोनेंट भी आ जाएगा यहाँ पर। अरे क्लियर है, चलिए तो आगे चलते हैं बच्चों, ध्यान दीजिएगा, है ना। Field due to uniformly charge ring at its axis. अरे बच्चों ध्यान दीजिए, रिंग वाला जो है क्वेश्चन, ठीक है, यहाँ भी कुछ ध्यान देने वाली बात है, एस एच एम के क्वेश्चन बन जाते हैं इस पर, ठीक है। यहाँ भी बच्चों को दिक्कत आती है रिंग वाले क्वेश्चंस के अंदर, है ना। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो देखिए ये रिंग है, डेरिवेशन पे फिर मैं कह रहा हूँ, फिर नहीं रुकूंगा, हर बुक में सब नॉर्मल इजीली मिल जाता है आपको, है ना। हम इसके रिजल्ट को लेकर के चलेंगे। ध्यान रखने वाली बात क्या है, बात समझिएगा। एक एलिमेंट माना इसकी फील्ड ऐसी आ जाएगी और दूसरा माना ऐसी फील्ड आ जाएगी, ये दोनों कैंसिल करेंगे, साइन कॉस वाले ऐड हो जाते हैं, इसका इंटीग्रेशन करना है। हम फाइनली जब इंटीग्रेशन करके लाते हैं तो हमारे पास ये फॉर्मूला निकल के आता है K Q X by R square plus X square की power three by two. Centre पे चले जाएं, एक्स को जीरो रख दोगे तो देखो फील्ड जीरो, ये वही बन गया रिंग के सेंटर। रिंग के सेंटर पे क्या आती फील्ड जीरो, प्रूव हो रहा ना यहाँ से भी, ठीक है। अब हाँ भाई एक्स इक्वल टू जीरो, अब देखो इसमें एक कंडीशन आती है, मैक्सिमा मिनिमा आता है बच्चों, फील्ड कहाँ मैक्सिमम आएगी, इस फंक्शन को उठाओ, मैक्सिमा मिनिमा लगाओ, दे डिफरेंशिएट करो, डिफरेंशिएट किया D by D X zero, solve करते हैं बच्चों, यहाँ से निकल के आता है R by root two plus minus. अब ये क्या कह रहा है, मैग्नीट्यूड जो है वो मैक्सिमम होता है, राइट में चलेंगे तो फील्ड राइट में है, प्लस लेफ्ट में क्या होगा, फील्ड नेगेटिव, लेफ्ट में हम नेगेटिव वैल्यू लेते हैं, मतलब नेगेटिव आ जाती है। तो ग्राफ जब प्लॉट करते हैं ना तो देखो ये ऐसे बनेगा, जीरो होता है, याद है ना, सेंटर पे जीरो, यहां जाएंगे तो ये ऐसे बनेगा आर बाई रूट टू पे मैक्सिमम, इधर minus R by root two पे वैल्यू मैक्सिमम है, पर डायरेक्शन की वजह से नेगेटिव वैल्यू है बस। तो ये ग्राफ ऐसे बनता है, और जब ये वैल्यू पुट कर दें तो हमारे पास वैल्यू भी आती है two upon three root three K Q by R square. अरे दिख रहा है, है ना। तो ये आप देख पाएंगे कॉन्सेप्ट, ये मैक्सिमम वैल्यू आती है, है ना। अब देखो इसमें ना एक और चीज है, ये तो आ गया। अगर मैं आपसे बोलूं ये जो मैक्सिमम वैल्यू दिख रही है इसकी आधी वैल्यू, इसकी one by four value, value magnitude की बात कर रहा हूं बच्चों। चलो मुझे कमेंट में लिख के बताइएगा इस ग्राफ पे ये वैल्यू कितनी बार आपको देखने को मिल रही है। वैल्यू मैग्नीट्यूड, मैं है ना बिल्कुल ध्यान से सुनना, मैग्नीट्यूड कितनी बार देखने को मिल रहा है बता सकते हैं? चलिए देख रहा हूं मैं, देखें कौन लोग इसका आंसर दे पाते हैं, बताइए, वेट कर रहा हूं मैं आपका। मैग्नीट्यूड कितनी बार मिलेगा बच्चों, मैग्नीट्यूड ये बताइए। आंसर नहीं आ रहा है, मुझे लिखना पड़ेगा ऐसा लग रहा है, हैं? मानव ने लिखा है टू, पद्मज भराम्बे फोर, ओके, और Viram Sinha four, four, very good very good बच्चों। सर सेम एज ग्रेविटेशन। <laughs> बेटा आंसर दो, आंसर आना चाहिए। रीता, रीता ने लिखा है वन, ओहो ये कैसे हो रहा है? यस, मैक्सिमम बच्चों ने सही आंसर दिया है, फोर जो लिखा है, दैट्स वेरी गुड ग्रेट। देखिए अरे ये देखो ना साफ साफ ई नोट यहाँ, यहाँ चलो ये आधी वैल्यू मानो, वन फोर जो मानो, ये कितनी बार मिल रही है? टू टाइम्स तो यही मिल रही है। वैल्यू बोला है, मैग्नीट्यूड बोला है, तो इस तरफ भी तो देखो टू टाइम्स मिल रही है बच्चों, फोर टाइम्स वैल्यू मिल रही है, समझ गए? यस, तो जिन बच्चों ने सही आंसर दिया है बच्चों वेरी गुड, सीख रहे हैं आप लोग, बहुत बढ़िया कर रहे हैं, ठीक है, पूरा ध्यान से सुन रहे हैं, मतलब मुझे लग रहा है कि बहुत बढ़िया है, सीखोगे आप और ये आपके लिए कुछ ना कुछ बहुत अच्छा ही करेगा, मेंस में एडवांस में बहुत अच्छा आप करोगे, ठीक है, फायदा मिलेगा आपको बच्चों, है ना, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं बच्चों। इसके बाद है ना डिस्क का भी आता है, डिस्क का भी इंटीग्रेशन होता है रिंग को मान करके, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि बच्चे डिस्क से बहुत डरते हैं, इसका डेरिवेशन सर ये क्या है, तो डिस्क देख लेते हैं। इसमें इंटीग्रेशन के लिए हम रिंग मानते हैं, फॉर्मूला हमने रिंग का लगाया और फिर हमने इंटीग्रेशन किया है, ठीक है। तो हमारे पास देखिए ये इसका मैंने कहा है डेरिवेशन रखें अपने पास में, और ये इस तरीके से इसकी फील्ड आ जाएगी, हमें याद रखनी, sigma by two epsilon naught one minus x by root over r square plus x square, clear? ठीक है बच्चों, है ना। चलिए अब आगे चलते हैं। देखिए एक क्वेश्चन देखते हैं रिंग पर। रिंग का बड़ा फेमस क्वेश्चन है, एस एच एम प्रूव करना होता है, ठीक है, टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन निकालना होता है। रिंग है, फिक्स है, प्लस क्यू का चार्ज है, यहाँ एक माइनस क्यू का चार्ज पार्टिकल है, इसका मास है एम। इसको जैसे रिलीज किया रेस्ट पे तो क्या होगा, क्या होगा बच्चों बताइए? प्लस का चार्ज है, माइनस का चार्ज है, भाई अट्रैक्ट करेगा, फोर्स लगेगा। अब फोर्स लगेगा जैसे जैसे आगे आ रहा और फास्ट होगा, तो यहाँ के रुकता नहीं है, वो इधर निकल जाता है, तो इसका जो मोशन होगा ना इधर जाएगा, फिर वापस ले आएगा, तो ये कहीं ना कहीं ये ऑसिलेशन होता रहता है इसका, ठीक है। यस, तो अब चलिए निकालते हैं, है ना। तो देखें, ठीक है, तो हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए बच्चों यहाँ पर जो फोर्स लग रहा है, हम इस डिस्टेंस को थोड़ी देर के लिए ना इसको x मान रहे हैं, ठीक है भाई, x माना। फील्ड का डायरेक्शन हम जानते हैं, रिंग पे भी हमने कैलकुलेट किया था, अवे आ रहा था। फील्ड ये रही, माइनस का चार्ज, याद है ना, फोर्स किधर लगेगा, अपोजिट टू द फील्ड, ठीक है, तो ये लग गया। एफ की बात करें तो एफ क्या हो जाता है बच्चों, क्यू और ये ई, है ना, तो लिख देते हैं वैल्यू, ये रहा क्यू, ई कितना होता है एक्सिस पे, K Q X by R square plus X square की पावर थ्री बाय टू।
ये आया था हमारा। अब ये क्या है, हमने x उधर लिया है पर f इधर लग रहा है, इसको रिस्टोरिंग मान के माइनस एम ए लिख सकते हैं, है ना। तो हम इसको लिख देते हैं भाई f इक्वल टू क्या लिख देते हैं, माइनस ऑफ एम ए। अब बच्चों ध्यान दीजिएगा, स्मॉल ऑसिलेशंस, स्मॉल ऑसिलेशंस होंगे तभी एस एच एम होगा, अदरवाइज नहीं होता है, ये ध्यान रखिएगा, है ना। तो जब x की वैल्यू जो है very very less than r होगी तो a जो आएगा अपना बच्चों इधर ले जाते हैं, minus K Q capital Q X by M. हाँ जी, कौन आ रहा है यहाँ से बाहर, x को नेग्लेक्ट कर दें, प्लस माइनस में कर सकते हैं, मल्टीप्लाई में कभी मत करना। अरे बच्चों नेग्लेक्ट करने का भी एक रूल होता है, ये वाला नेग्लेक्ट कर दोगे तो फिर तो गया ही काम से पूरा। इसको नेग्लेक्ट करो, क्या बचा, टू से टू कटा थ्री, आर क्यूब बचेगा। यस, तो अपने पास बच गया है बच्चों आर क्यूब। आप देख पाएंगे क्या दिख रहा है, A proportional to minus X. अरे यही डेफिनेशन तो होती है एस एच एम की। बस टाइम लिख देते हैं क्योंकि ये ओमेगा स्क्वायर होता है, तो टी क्या हो जाता है बच्चों, टू पाई बाय ओमेगा। चलिए रख देते हैं, तो टू पाई बाय ओमेगा जो नीचे आता है ऊपर आ जाता है, यानी कि M R cube by K Q Q. ये टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन आ गया बच्चों रिंग का फॉर्मूला लगा करके। तो मेरा मानना है बच्चों रिंग में आपको कभी भी गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, दिक्कत नहीं आनी चाहिए, है ना। कैसा लगा आपको बताइए जरा देख करके। ये देखिए बच्चों यही आ रहा है अपना फॉर्मूला, ठीक है, क्या आंसर यही आ रहा है अपना। तो बच्चों रिंग का एक क्वेश्चन अगर एस एच एम ऑसिलेशन को लेकर आ जाए तो डरना नहीं है, बिल्कुल तरीके से उड़ा के आना है, ठीक है। सूर्यांश नहीं बेटा, ये एस एच एम है, सॉलिड एंगल की अप्रोच से भी सॉल्व कर सकते हैं, आपने पूछा है ना सूर्यांश, नहीं होगा, ये वो फ्लक्स के लिए काम आता है बेटा, अभी आने वाला है आगे। इसमें एस एच एम कैसे प्रूव करोगे सॉलिड एंगल में, वो तो चेंज हो रहा है ना बार बार, आगे बढ़ेगा सॉलिड एंगल चेंज होता रहेगा, फिर क्या आएगा, दिक्कत आएगी, समझ गए। वैसा नहीं होता, फ्लक्स में काम आता है वो, ध्यान रखना, इसमें मत करें आप। इलेक्ट्रिक फ्लक्स बच्चों आ गए हम इस टॉपिक पे, ठीक है, नो दिक्कत ना हो। रिया मलिक बेटा वेरी गुड, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं जो मेहनत की है उससे आप लोगों का फायदा हो रहा है, समझ में आ रहा है, दैट्स फील गुड फैक्टर। चलिए बच्चों फ्लक्स की बात कर लें, क्या होता है, वो लाइंस जो क्रॉस करके निकल जाती हैं किसी सरफेस को, पैरेलल निकलेगी तो बोलेंगे नहीं फ्लक्स नहीं है, जीरो है, क्योंकि कट नहीं कर रहा है, कट करके निकलना चाहिए, ठीक है। तो number of electric field lines passing through an area perpendicular to the surface is known as electric flux, ठीक है। देखिए ऐसा है, फील्ड अगर टेढ़ी चली गई तो हम एरिया वेक्टर, देखिए बात सुनिएगा, एरिया वेक्टर वैसे तो क्लास में समझाते ही हैं, आपको ही बताते हैं एरिया को, वैसे तो हम नॉर्मली अभी तक बचपन से पढ़ते हैं भाई केवल मैग्नीट्यूड लेके चलते हैं, पर बच्चों यहाँ पर एरिया का को वेक्टर की तरह ट्रीट किया जा रहा है। एक्चुअली हम ये चाहते हैं कि कोई भी सरफेस से इसका अलाइनमेंट पता चले। मान लो मैं इसको टेढ़ा कर रहा हूँ, फील्ड तो ऐसी है, पर इसको मैंने टेढ़ा किया ऐसे कर दिया तो मुझे कुछ ना कुछ तो हो रहा है कि यार यहाँ फील्ड इसके पैरेलल हुई कि परपेंडिकुलर, ये कैसे पता चलेगा, दिख तो रहा है पर बोलें कैसे, बताएं कैसे, इसलिए एक टर्म इंट्रोड्यूस करिए वेक्टर, एरिया वेक्टर। तो जो एरिया होता है बच्चों जो भी सरफेस है ना उसका जो एरिया उसके पास परपेंडिकुलर बना दो। जैसे डिस्क है तो परपेंडिकुलर, अगर ये स्फीयर होता तो क्या करते, स्फीयर यहाँ बना रहा हूँ, स्फीयर अगर होता तो इसका एरिया वेक्टर हम यहाँ लगा लेते हैं परपेंडिकुलर करके, समझ गए। एरिया वेक्टर प्लेन है, प्लेन प्लेन पेपर बना लेता हूँ, ये रेक्टेंगल है मान लो, तो इसका एरिया वेक्टर को हम ऐसा बनाएंगे परपेंडिकुलर टू द प्लेन, समझ गए एरिया वेक्टर कैसे बनाना है। इससे क्या है कि आपको पता चलेगा Electric field का डायरेक्शन। अगर मैंने ऐसे फील्ड बनाई, इसको घुमाया तो पता चलेगा पैरेलल हो गई, परपेंडिकुलर हो गई, ये ओरिएंटेशन अलाइनमेंट पता चलता है, समझ गए। चलिए आगे चलते हैं। तो बजा देख लें जरा इसको, तो कौन सा कंपोनेंट फील्ड का काम आएगा, कॉस कंपोनेंट होगा जिसको गिनने में आएगा। ये वाला साइन तो पैरेलल निकल जाएगा, वो फ्लक्स में काउंट नहीं होता, ठीक है। तो लिख लेते हैं कॉस कंपोनेंट की वजह से डॉट प्रोडक्ट में चला जाएगा, ठीक है। एरिया वेक्टर कांस्टेंट होगा तो E dot A, E A cos theta, ये सब बन जाएगा इसके अंदर। ये आप है ना बेसिक चीजें तो जानते हैं, ई डॉट डी आ जाता है अपने पास में, और ये रहा area vector always perpendicular to the surface. Clear है बच्चों। चलिए आगे देखते हैं, इसके केस देख लें बच्चों। ई ए कॉस थीटा लिखा था हमने, E A cos theta formula, formula आप जानते हैं ना बच्चों, ठीक है। इस फील्ड के लिए तो हर डायरेक्शन सेम होगा बेटा, जिस पॉइंट पे बात करते हैं ना उसी पॉइंट पे एरिया वेक्टर बनाओ, है ना। एरिया वेक्टर इधर और दूसरे पॉइंट पे फील्ड की नहीं बात करेंगे ना, ये जिस पॉइंट पे अप्लाई हो रहा है उसी पे एरिया वेक्टर, उसी पे फील्ड। फिर देखो क्या हो रहा है, देखते हैं अभी हम आगे। जीरो है अगर एंगल, केस ऐसा दिखेगा, फील्ड देखो एरिया, ये ए दिख रहा होगा आपको, एरिया वेक्टर भी इधर फील्ड भी इधर, इसको बोलते हैं एग्जिटिंग फ्लक्स, एग्जिट कर रहा है, एग्जिट बाहर निकल रहा है फ्लक्स। फाई आएगा ई ए कॉस जीरो, 90 से कम, जीरो से 90, जीरो से 90 टेढ़ा वाला केस है, तो यहाँ पर बोलते हैं प्लस, प्लस बताता है एग्जिट, बस ये याद रखना, प्लस है तो एग्जिट है, तो ये होगा एग्जिट होगा। 90 हो जाएगा, दिख रहा है ना, जैसे ये सरफेस है, अगर लाइंस ऐसे चली गई ऐसे, मतलब एरिया वेक्टर कैसा हो गया, एरिया वेक्टर ये था, है ना, एरिया वेक्टर हमने ऐसे बनाया, फील्ड ऐसे बन गई 90 डिग्री, बोलेंगे फ्लक्स नहीं है क्योंकि कट नहीं कर रहा है, समझ गए। तो ये अपना हो जाएगा, यहाँ पर कट नहीं करेगा, ध्यान रखना है ना, जीरो फ्लक्स बोलेंगे, 90 कॉस 90। ऐसे ही बच्चों 90 से 180 जब रखते हैं तो फ्लक्स आता है नेगेटिव, नेगेटिव को बोलते हैं एंटरिंग फ्लक्स। 180 पे साफ साफ देख सकते हो, माइनस ई हो जाएगा 180 रखते से ही। अब यहाँ आप देखेंगे, देखो एरिया वेक्टर इस तरफ है बच्चों, ये एरिया वेक्टर है, फील्ड इधर है, एंगल कितना है 180, मतलब इस सरफेस में अंदर चली गई फील्ड, एरिया को काट के अंदर जा रही है। एंटरिंग फ्लक्स को लिखेंगे नेगेटिव, एग्जिटिंग फ्लक्स को लिखेंगे पॉजिटिव। आई थिंक ये बात सबको समझ में आ रही होगी, है ना। सारे केस बच्चों कंपाइल करके लाया हूँ टेबुलर फॉर्म में आपके लिए, एक ही पेज में आपका काम हो जाएगा सारा, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आ रहा होगा, फ्लक्स का जीरो होना, पॉजिटिव होना, नेगेटिव होना, ये सब कुछ दिख रहा होगा। एंटर करना, एग्जिट करना, ये फील आ रहा है नहीं आ रहा बच्चों, मुझे कमेंट में लिख करके बताइए जरा अच्छे से। क्या फ्लक्स, Electric फ्लक्स की फील आ रही है आप लोगों को कि हम फ्लक्स से समझ क्या रहे हैं एक्चुअली, है ना। चलिए आगे चलते हैं बच्चों इसके बाद। हाँ देखिए क्वेश्चन, तो बच्चों ऐसा है, flux through hemispherical surface of radius R, इससे कितना फ्लक्स जा रहा है ऐसा पता करने के लिए देखिए इसके अंदर प्रोजेक्शन से चलते हैं। क्या मैं ऐसा बोल दूं कि यहाँ जो मैं एक सर्कल बना दूंगा इसमें से जितने एरो तीर, बाहुबली के तीर ऐसे गुजर रहे होंगे वही सब मिला लूं, वही तो हमारा फ्लक्स है।
अरे बताएं, बताएं जरा कमेंट में लिख के बताएं बच्चों, समझ आ रहा है। विराम सिन्हा, वेरी गुड बेटा, वेरी गुड, है ना। यस, तो बस यही करना है, ई इंटू एरिया कर दो बस। इस फील्ड जो है कितने एरिया में आई है वही अपना फ्लक्स होगा, तो बस लगा दिया हमने। तो यहाँ पर जो मुझे फ्लक्स लिखना है वो होगा फील्ड, और एरिया लेना पड़ता है प्रोजेक्शन यानी कि सर्कल। भाई प्रोजेक्शन, इसको प्रोजेक्शन मतलब परछाई, मतलब इसको ऐसे परछाई बना दो, या यहाँ से जो आ रही है इसकी शेडो क्या बनेगी, सर्कल बनेगा, डिस्क बनेगी। तो बस इसका एरिया का मल्टीप्लाई कर दें तो आपका आंसर आ जाएगा। अरे समझ गए? यस, प्रोजेक्टेड एरिया लेते हैं नमन, वेरी गुड बेटा, यस, ठीक है। तो देखें भाई यही आंसर आ रहा है, ठीक है बच्चों। चलते हैं आगे, अगला क्वेश्चन देखें बच्चों, ये रहा। अब कौन से बात कर रही है वाली, ये ऐसा ही सेम स्ट्रक्चर है, कॉन्सेप्ट मेथड यही है। अब स्ट्रक्चर थोड़ा सा हमने कोन का बना दिया, यहाँ क्या होगा भाई बताओ, यहाँ पे प्रोजेक्टेड क्या बनेगा कोई बता सकता है? कमेंट में लिख के बताएं। यहाँ प्रोजेक्शन क्या बनेगा, इसकी परछाई क्या बनेगी भाई बताइए जरा, देखता हूं मैं क्या बना सकते हो आप, क्या बनेगा। कोन रखा है, आइसक्रीम का कोन फील करें आप, लाइट जा रही, क्या बनेगी, शेडो है। बोले यार भूख लगने लग जाएगी, आइसक्रीम का नाम मत लो सर। चलिए सॉल्व तो करें, आ जाइए, क्या बनेगा? यस ट्रायंगल, वेरी गुड। किसने लिखा? विराम सिन्हा, वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड। सर आप इतना अच्छा क्या पढ़ाते हो? अरे बेटा कोई बात नहीं, समझ में आ रहा है ना? चलो वेरी गुड, ट्रायंगल लिखा बहुत सारे लोगों ने लिखा है, दैट्स वेरी गुड बच्चों। यस यही होगा बच्चों। देखो सिंपल है, ट्रायंगल कैसे बनेगा इसके अंदर, तो ट्रायंगल जो बन रहा है इसका प्रोजेक्शन, ये रहा ट्रायंगल बना दिया मैंने आपके लिए, ये प्रोजेक्शन होगा। ट्रायंगल का एरिया बनेगा ना, एरिया क्या लिखेंगे बच्चों, ई इंटू है ना, फ्लक्स लिख देता हूँ भाई, एरिया क्या बनेगा, half base of the triangle कितना है बच्चों, यहां से यहां तक जुड़ा रहेगा, ध्यान रखना, ये सर्कल का डायमीटर होगा, यानी क्या लिखेंगे इसे, अरे टू आर, टू आर, यहाँ गलती मत करना बच्चे, आर लिख देते हैं, ये गलती होती बस। और हाइट तो एच लेनी ही लेनी है अपने को, है ना, तो ये आ जाएगा आपके पास finally E R H. Yes got the answer. अरे मैच कर गया ये जिसने लिखा था प्रमोद, देखो E R H by two लिखा तुमने, तो वही गलती हुई, तुमने आर ले लिया, समझ गए, गलती समझ गए ना, मैं वही बताना चाह रहा हूं आपसे। ऋतुजा नागनाथ, बस बिल्कुल सही आंसर। प्रतिभा आपका भी सही है बेटा, E R H very good. Pancham देखो E R H by two कर दी ना गलती, अरे गलती समझ में आ गई ना, आगे रिपीट नहीं होनी चाहिए बस, ठीक है, गलती करो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर सीख गए, आगे रिपीट ना हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आई होप अब ये प्रोजेक्शन मेथड भी समझ में आ गया होगा आपको बच्चों, है ना, गलती नहीं करेंगे आप। चलिए फ्लक्स पे ये क्वेश्चन देखते हैं, आइए, ठीक है। फील्ड कहाँ लगी है, ten I plus five J, है ना, एक्स में और वाई में है। आपसे क्या क्या पूछा है, X Y plane, Y Z plane और एक्स जेड प्लेन से आपको फ्लक्स बताना है, ठीक है बच्चों। चलिए आइए अप्रोच करते हैं इसको, है ना। हाँ, बेटा कौन सी एक्सरसाइज करना बेस्ट, अभी बेटा समझो ना, अभी इसको तो करने तो मेरा लिंक जो है ना वो रिदम टूट जाएगा, अभी पहले समझो, अभी टॉपिक चल रहा है, टॉपिक चलेगा, फिर लास्ट में बात कर लेंगे पाँच मिनट आपकी ये है ना, कौन सी एक्सरसाइज करना है या क्या करना है, ठीक है। जो चल रहा है उसको चलने दो यार, है ना।
देखो फील्ड किधर है बच्चों, एक्स, अच्छा X Y plane, X Y plane क्या कहता है, फील्ड ये एक्स में और ये वाई में, तो एक्स के भी पैरेलल वाई के भी पैरेलल, तो साफ साफ दिख रहा है फ्लक्स। क्या बोल सकते हो, चलो बताओ, बिना पेन चलाए अगर आप इसका आंसर दे सकते हैं तो बताएं मुझे क्या आएगा। Flux through X Y plane, कौन बता सकता है इसका आंसर, लिखें जरा कमेंट में। रिया ने सही लिखा है, वेरी गुड, बहुत सही है। हाँ एक्स वाई प्लेन, देखो ये वाला एक्स वाई प्लेन है, फील्ड कहाँ है, एक्स के पैरेलल वाई के पैरेलल, क्रॉस करके जा रही है क्या, अपने को क्रॉस ढूंढना है भाई, बस ध्यान रखना है ना। पहले का आंसर यस, ऋतुजा ने सही लिखा है, कृष्ण सही लिखा, वेरी गुड बच्चों, जीरो आएगा क्योंकि कुछ भी क्रॉस करके नहीं जा रहा है, समझ गए। सिमिलरली फ्लक्स थ्रू क्या पूछा है अपने से, एक्स जेड प्लेन, बच्चों एक्स जेड, तो ये एक्स है और ये जेड वाला, एक्स जेड ऐसा बनेगा बाहर। इसमें मुझे बताइए जरा, एक्स वाली फील्ड तो पैरेलल निकल गई, वाई वाली फील्ड जरूर इसको क्रॉस करके जा रही, समझ गए। तो यस, अब हम एरिया लगा देंगे, है ना, एरिया है टेन, तो लगा दो भाई, कौन सी फील्ड लेनी पड़ेगी इसमें, वाई वाली, तो फाइव इंटू टेन, अरे ये आंसर का मैग्नीट्यूड तो यही आएगा बच्चों फिफ्टी, ठीक है। थर्ड विष्णु मेथी, यस सारे आंसर सही दिए बेटा आपने। फाइव वाई जेड प्लेन का देख लेते हैं बच्चों, वाई जेड प्लेन का क्या आएगा देख लें, चलिए बताइए। वाई है और इधर जेड है, तो बच्चों इसमें एक्स वाला ही इसको आर पार क्रॉस कर पाएगा, वाई वाला तो पैरेलल ही चले जाएगा। तो एक्स कंपोनेंट लेना है यानी कि टेन और एरिया भी टेन, अरे आंसर क्या आ गया बच्चों, हंड्रेड। अरे देख पा रहे हैं, अरे मैच कर रहा है, अरे आ गया बच्चों आंसर, फील हो रहा होगा, यस यस वेरी गुड, बहुत अच्छा कर रहे हैं बच्चों, साथ साथ चल रहे हैं, आंसर देते हुए चले, मजा ही आ रहा है, पढ़ाने का भी मजा ऐसे आता है बच्चों, जब सामने अगर रिस्पॉन्स करने वाले हों तो फिर तो बत, ब, मतलब क्या बताऊं मैं आपको, है ना। इतनी देर हो गई, पानी की इच्छा हो रही, मैं पी नहीं रहा, मैंने कहा वाह यार मजा चल रहा है बच्चों। चलो तो यहाँ पर थोड़ा सा आप भी पानी पीजिए, है ना, मैं भी पानी पी लेता हूँ बच्चों, एक मिनट फिर से शुरू करते हैं। एक क्वेश्चन जरूर आगे दे जाता हूँ मैं यहाँ पर, तो ये एक क्वेश्चन है अपना, ठीक है, इसे हम अप्रोच करेंगे और सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो बनाते रहिए, देखिए, ठीक है। हाँ मैं भी स्टार्ट करता हूँ, देखते हैं किसका आंसर मैच करता है, ठीक है बच्चों। चलिए <laughs> हाँ पंचम, सूर्यांश, यस सर मजा आ रहा है, यस बच्चों, चलो बहुत बढ़िया बात है, लगे रहो, भिड़े रहो। हाँ करें स्टार्ट। चलिए फ्लक्स देखें आप बच्चों, वाई में नहीं, seven Y I cap, I cap में फील्ड जा रही है और जो ये दिया हुआ है वाई जेड प्लेन दिया हुआ है, थोड़ा सा और देख लेते हैं। यस, तो ये कुछ इस टाइप से आ गया है ना। नेट फ्लक्स निकालना बच्चों, ऐसे में फ्लक्स निकालने के लिए क्या करना चाहिए, सुनिए ध्यान से, देखिए क्या करना है। फाई जो होगा that is field into area और इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, क्योंकि आप देखेंगे जो लाइंस जाएंगी है ना, ऐसे वाई के साथ साथ ऊपर वैल्यू चेंज हो रही है, वाई की वैल्यू बढ़ती जाएगी, फील्ड की वैल्यू चेंज, तो एरिया इंटीग्रेशन पे लगेगा। इंटीग्रेशन करना है तो क्या करेंगे बच्चों, field E into D A लगाएंगे। एरिया एंगल, तो एरिया भी इधर है फील्ड भी इधर है, कॉस थीटा इज जीरो, तो ई डी ए लिख सकता हूँ मैं। चलिए क्या आ जाएगा, ई कितना है बच्चों, सेवन वाई। अब ये जो एलिमेंट हमने माना है वाई के डिस्टेंस पे, हमने यहाँ से डी वाई की लेंथ का एलिमेंट मानना पड़ेगा, वाई पे डी वाई मानना चाहिए।
तो क्या आएगा, ये वाली लेंथ तो सेम है, क्या दी है भाई, स्क्वायर साइड ए, तो ये वाली साइड तो अपनी ए हो जाएगी इसके, है ना। तो ये बनेगा बच्चों A into D Y. Limit कहाँ से कहाँ लगाओगे बोलो, स्क्वायर है यहाँ से माना ना, तो ये भी तो स्क्वायर है, ए ही लगेगा ना। यस, कहाँ से कहाँ आएगा, जीरो से ए। वेरी गुड, कुछ बच्चों ने आंसर दे ही दिया है। नवनीत थोड़ा सा गलत दिख रहा है बेटा आंसर, ऋतुजा का आंसर सही दिख रहा है। यस यस, कई बच्चों का आंसर सही है, दैट्स वेरी गुड। तो बच्चों ये आ जाएगा सेवन ए, मैंने बाहर रख लिया। वाई का क्या होता है, Y square by two, limit रखेंगे तो ए स्क्वायर बाई टू। अरे आंसर आ रहा है seven A cube by two. देखें मैच कर लेते हैं ये आंसर, देखें जरा कितने लोगों का आ रहा है। यस यस, वेरी गुड बच्चों, बहुत लोगों ने अच्छा सही आंसर दिया है, बहुत बढ़िया, बहुत बहुत अच्छे बच्चों, सीख रहे हो आप लोग, मजा आ रहा है। सॉलिड एंगल, अब चलते हैं बच्चों एक शानदार कॉन्सेप्ट पे। ये जो परेशान करता है ना, ये मतलब हिला देता है बच्चों को एकदम कि यार ये कौन सा, बच्चे छोड़ देते हैं, मुझे पता है बहुत सारे बच्चे छोड़ते हैं ये सॉलिड एंगल। अरे कौन आइसक्रीम का कौन है बच्चों, बस दोस्ती कर लो आप इससे, क्योंकि आइसक्रीम वर्ड जुड़ा है इसके साथ, ठीक है। आ जाइए, देखें क्या है ये, सुने समझें। थ्री डायमेंशनल एंगल होता है, टू डायमेंशनल नहीं होता है, ठीक है। इसके लिए चीजें समझा रहा हूं मैं आपको। बेसिक डेफिनेशन जो आप पढ़ते हो इलेवंथ क्लास में यूनिट डायमेंशन में पढ़ के आते हो, एरिया अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर, आप तो ये याद रखो, ठीक है। और चलते हैं, देखिए हमें जो काम आने वाला है इस चैप्टर में अपने पास वो ऐसा है कि एक चार्ज यहाँ रखा रहेगा, एक डिस्क होगी, उसका सॉलिड एंगल, सॉलिड एंगल ये दिख रहा है कि आपको यहाँ पर, ये दिस इज सॉलिड एंगल। और सबसे पहली बात मैं आपको ये बता दूं, इसे टू डी के चश्मे से नहीं देखना है। अगर आप सोचेंगे सर टू डी में ऐसा बनता है, इससे कैसा बना, कभी नहीं बनेगा, इंडिपेंडेंट। पहली बात यही क्लियर करना चाह रहा हूं मैं, आप बिल्कुल टू डी का चश्मा हटा दें, ठीक है, थ्री डी से सोचें, ऐसे सोचें आइसक्रीम का कोण कैसे बनता है, हाथ को ऐसा कर लो, तो वहां देखो ये जो सिस्टम है ना, that is solid angle. Two D से मत सोचना, आप बढ़ाते चले जाएंगे वो एंगल बढ़ता चला जाएगा, ये चीज सॉलिड एंगल है। तो यहाँ जो आपको ये पूरा ऐसा स्ट्रक्चर कॉनिकल बनता हुआ दिख रहा है छोटा सा अंदर, दैट इज सॉलिड एंगल। ये आप बढ़ाते चले जाएंगे, इस ये बढ़ता चला जाएगा। अरे फील आ रहा है क्या भाई, थ्री डी है टू डी नहीं है, तो ध्यान रखना प्लेन से कभी रिलेट मत करना, प्लेन एंगल के चश्मे से देखोगे आएगा ही नहीं कभी समझ में, ठीक है। चलते हैं आगे, चलिए फिर वही बात है, डेरिवेशन पे नहीं जाऊंगा। एरिया अपॉन डिस्टेंस का स्क्वायर करके जब हम सॉलिड एंगल निकाल के लाते हैं तो बच्चों ये याद रखना है आपको, अरे ये शानदार होता है, ध्यान रखना। Two pi one minus cos alpha, ये आपको रे ऑप्टिक्स में जब टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पढ़ते हैं वहां भी काम आता है, percentage of fraction of light निकालने में, अरे बहुत काम आता है भाई ये, है ना। अब इसका क्या सिग्निफिकेंस, क्यों पढ़ रहे हैं इसको, क्यों हम समझ रहे हैं, इसका एक बहुत बढ़िया रीजन है। आगे हम इलेक्ट्रिक फ्लक्स लिखेंगे। देखिए सोचिए, यहाँ अगर एक चार्ज मैं रख दूं, इससे निकलने वाली चारों तरफ से लाइन निकलेगी, गॉस थ्योरम पे अपन अप्रोच करने जा रहे हैं। तो बच्चों इससे निकलने वाला जो फ्लक्स है ना, मुझे सिर्फ ये चाहिए कि इतने से कितना जा रहा है, इस डिस्क में से कितना जा रहा है, तो सॉलिड एंगल ही यहाँ पे काम आता है। ये सॉलिड एंगल ही बताएगा इसमें कितनी लाइंस आ रही हैं, वो अपना फ्लक्स का आंसर होगा।
अरे समझ रहे हो बच्चों क्यों आया है ये, इसलिए पढ़ाने लाया हूँ, ये बहुत दिक्कत देता है, इसलिए मैं आपको ये चीज पढ़ा रहा हूँ भाई, ठीक है। तो चलें आगे, गॉस लॉ पे चलते हैं। सॉलिड एंगल का टू पाई, अच्छा एक बात और बता देता हूँ इसके अंदर, two pi one minus cos alpha में ध्यान दीजिएगा, एंगल तो सॉलिड निकाल रहे हैं पर एंगल कौन सा काम आया है, ये वाला, ये प्लेन एंगल है, इस लाइन के और इस लाइन के बीच का एंगल है ये अल्फा, ये, ये प्लेन एंगल, सॉलिड एंगल के फॉर्मूला, फॉर्मूले में प्लेन एंगल आ रहा है भाई, आप बस वो समझिए इसमें, ठीक है। अब देखें, और वही कॉस अल्फा लिख लो, रूट ओवर ये सब लगा सकते हो आप, है ना, बाकी ज्योमेट्री तो अपन ये याद रखेंगे two pi one minus cos theta या कॉस अल्फा, है ना। अब बात समझें, गॉस थ्योरम पे चलते हैं भाई। गॉस थ्योरम क्या कहती है बच्चों, बहुत शानदार थ्योरम है, ध्यान से समझिएगा। ये कहती है कि जो फ्लक्स होना चाहिए गॉसियन सरफेस, क्लोज्ड सरफेस से, that would be one by epsilon naught times charge inside या charge enclosed by that surface. अरे बच्चों बहुत शानदार थ्योरम है, इससे भी बहुत डर लगता है बच्चों को, है ना। अब सुनना, ये थ्योरम क्यों पढ़ रहे हैं हम सर, यही थ्योरम एक्चुअली क्या है, देखो हम तो निकले एक मिशन पे Electric field फाइंड करने। अब कुछ जगह तो बहुत आसान थी, के क्यू बाई आर स्क्वायर लगाओ फील्ड निकालो, यही करते जा रहे थे। पर बच्चों कुछ जगह ऐसी होती जहाँ ये थ्योरम अगर आपने मास्टरी कर ली तो ये बहुत जल्दी आंसर दे देती है। सिमेट्रिकल सिस्टम अगर आ जाए तो गॉस ही लगाना है, आप ही समझ लीजिए, बहुत जल्दी आंसर देती है, ठीक है। तो देखते हैं अपन, है ना, देखिए क्या आगे। तो मैथमेटिकल फॉर्म ये कहता है, बात समझें, phi flux close integral, close surface से चल रहे, पूरे क्लोज सरफेस पे इन्होंने बात की है, समझ गए क्या लिया था इन्होंने, electric field intensity over any closed hypothetical surface, उस हाइपोथेटिकल सरफेस को कहते हैं Gaussian surface. In free space equal to 1 by epsilon naught times the total charge enclosed within the surface. अरे यही इसका क्रक्स है, एनक्लोज्ड, एनक्लोज्ड चार्ज। ध्यान से समझना, फोर्स कर रहा हूं, फोकस करें इस पे, इसी पे जोर दे रहा हूं मैं, ठीक है। तो 1 by epsilon naught times Q inside. अब देखें, ठीक है, हाँ, अब जैसे ये, ये स्ट्रक्चर दिया है आपसे, ये क्या दिया है, चार्जेस रख दिए, ये वाला गॉसियन सरफेस बना दिया हमने। भाई इससे बताओ आप क्या होना चाहिए, हमें क्या मतलब है, सिर्फ और सिर्फ इनसाइड चार्ज से मतलब है। ये, ये और ये काउंट होगा, बाहर वाले कुछ नहीं काउंट होते हैं। तो अपना आंसर आ जाएगा Q one minus Q two, अंदर कितने हैं, ये है ना, बस ये आ गया, है ना। तो देखिए बाहर वाले चार्जेस का क्यों नहीं होता है, क्योंकि जैसे मान लीजिए ये रहा, ये प्लस फाइव, इसकी लाइन मान लो ऐसे निकली भी सही तो क्या होगा, मान लो एक लाइन ये एंटर करी तो एग्जिट भी तो कर गई ना। सुनना, एक्सटर्नल चार्ज का इफेक्ट नहीं होता है, क्योंकि no net contribution of lines, क्यों, जितनी लाइन जा रही है उतना ही वापस बाहर निकल जा रही है। अरे बात समझ गए, ठीक है। तो इसलिए एक्सटर्नल चार्ज नहीं लेना है, ठीक है। फिर से कह रहा हूं, सुन लें, बात को समझें, एक्सटर्नल चार्ज सिर्फ फ्लक्स के लिए नहीं लेना है, फील्ड के लिए लेना है। देखो यहाँ ये कंफ्यूजन रहता है, यहाँ पर ये थ्योरी भी बहुत शानदार है, पर इसको समझना भी पड़ता है हमको, क्योंकि इसमें एक है ना गड़बड़ है। देखिए, this law is used to determine electric field due to symmetric charge distribution. पहले तो सिमेट्रिक होंगे, स्फीयर, सिलेंडर, ऐसी सिमेट्रिक चीजें होनी चाहिए, टेढ़े मेढ़े में नहीं आएगा आंसर, ध्यान से समझना है ना। अब देखें, ये जो लाइन लिखी है इसको समझो, यही मैं आपसे बताना चाह रहा था अभी। Flux through surface depend on total charge inside, but electric field at any point depends on all the charges present inside और आउटसाइड। अरे कोई भी एक पॉइंट है, जैसे अभी हमने पिछले वाले केस में देखा वहां ही आते हैं वापस। मुझे यहाँ पे बच्चों फील्ड निकालनी है इस वाले पॉइंट पे, तो क्या होगा भाई, इसको भूल जाओ सरफेस है कि नहीं, सारे चार्जेस के कारण फील्ड आएगी ना, ये है बात। पर अगर मुझे फ्लक्स निकालना है, फ्लक्स यही होगा कि अंदर कितना चार्ज है, तो मुझे किसी भी पॉइंट पे कहीं भी निकालना है, फ्लक्स डिपेंड करता है अंदर कितना चार्ज। फील्ड तो सबके कारण रहती है, तो नॉर्मल सिंपल सिचुएशन है, वो अपना जो है कहना चाहिए सुपर पोजिशन प्रिंसिपल, ठीक है। तो ये वाली बात है, ध्यान से समझें। तो आइए, है ना, तो ये अपन बात कर चुके। एक और बात है, ध्यान रखें, फ्लक्स का जीरो होना ये नहीं बताता है कि फील्ड जीरो है, ध्यान रखना, ठीक है। ऐसे सिस्टम है, प्लस चार्ज माइनस चार्ज है, तो नेट फ्लक्स जीरो, ऐसा नहीं मतलब कि फ्लक्स फील्ड ही जीरो होगी, पर हाँ अगर फील्ड जीरो है इसका मतलब फ्लक्स जरूर जीरो होगा, फील्ड ही नहीं तो काय का फ्लक्स होगा, समझ गए। तो ये बात आपको ध्यान देनी चाहिए। तो हाँ, तो बच्चों जो भी हैं यहाँ पर, जो भी रुकना चाहते हैं आप रुकें, कोई दिक्कत नहीं है, पर बाकी बच्चों को पढ़ने दें, पढ़ें आप आराम से, मौज मस्ती, मतलब I think ये कॉन्सेप्ट जो पढ़ना सीखना चाहते हैं उनके लिए बढ़िया चल रहा है, लगन से बैठे हैं और बढ़िया कर रहे हैं, ठीक है ना बच्चों। तो आप बिल्कुल ध्यान दीजिए इसके अंदर और आप बढ़िया से सॉल्व करते रहिए। आइए आगे चलते हैं। फ्लक्स थ्रू डिस्क, ये बात समझ लीजिए, इसलिए हमने सॉलिड एंगल पढ़ा था। तो ये मैं आपको समझाने जा रहा हूँ कि ये अगर एक चार्ज रखा हुआ है आपके पास यहाँ पर, इससे निकलने वाली जो लाइंस आ रही होंगी, हमें निकालना है कि ये डिस्क से कितनी जा रही है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर इसको ऐसे ऐसे बना लेते हैं। ये एंगल हो गया बच्चों अपना अल्फा, और ये वाला पूरा एंगल जानते हैं ना, ये वाला इसी एंगल को कह रहा हूं मैं, ये कौन सा एंगल है, सॉलिड एंगल, समझ गए। अब ये कितना सॉलिड एंगल, अच्छा देखो पूरा तो हम जानते हैं, इन्होंने क्या कहा, क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट होगा सारा का सारा, यानी हम ये कह रहे हैं सॉलिड एंगल और फ्लक्स की बात कर लेते हैं। फोर पाई सॉलिड एंगल है पूरा ब्रह्मांड है ना, three D, four pi solid angle में जो फ्लक्स निकलता है that is Q by epsilon naught. ये गॉस जी ने कहा था, कहा था ना ये। हमें कितने में चाहिए, ये कितना सॉलिड एंगल होता है, थोड़ी देर पहले अभी हम निकाल के लाए थे two pi one minus cos, जो भी मान रहे हो थीटा अल्फा जो भी, अरे कितना आ जाएगा भाई, टू लगा दो तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, ये आ जाएगा मेरे पास Q by two epsilon naught one minus cos alpha. अरे ये फ्लक्स याद रखना बच्चों, फ्लक्स थ्रू डिस्क हो या ये रिंग भी हो, आपके पास यही फॉर्मूला आएगा, Q by two pi epsilon naught one minus cos alpha, ठीक है। अरे याद रहेगा भाई सबको अच्छे से, याद रहेगा, ठीक है। हम्म, चलिए आगे चलते हैं। चलो इसी पे क्वेश्चन देख रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, ये रिंग है, चार्ज है, इससे फ्लक्स निकालना है, जल्दी से बताइए, मेरे से पहले आंसर आ जाना चाहिए बच्चों, क्योंकि फॉर्मूला ही बता चुका हूं मैं तो अब आपको, है ना। देखें फाई निकालना है, फ्लक्स निकालना है, ध्यान रखना, ठीक है। तो चलिए पहले एंगल निकाल लेते हैं। एंगल कैसे आएगा भाई, ये आएगा, इसको हम अल्फा बोल देते हैं, तो टेन अल्फा कितना आ रहा है हमारा, तो टेन अल्फा क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस, यानी ये आ जाएगा आपका फोर बाय थ्री, यानी कि अल्फा कितना, साइन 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 मतलब फिफ्टी थ्री।
अल्फा एंगल बताएंगे कोई? युवराज सिंह थैंक यू बेटा। पीडीएफ आपको लास्ट में मिल जाएगा बेटा, ठीक है, हाँ मिल जाएगा, इसमें आपको लिंक वगैरह सब मिलेगा, you will get the PDF, don't worry, ठीक है। अभी जो पढ़ रहे हैं ध्यान से मस्ती से पढ़ो यार, बढ़िया है ना बच्चों। हाँ भाई फाई क्या आ जाएगा, तो हम जानते हैं क्या था ये, Q by two epsilon naught one minus cos of alpha. अरे अल्फा कौन था ये, 53, तो ये आ गया बच्चों Q by two epsilon naught. हाँ कॉस 53 क्या होता है, है ना, साइन 37, थ्री बाय फाइव होता है ये, तो ये आ गया थ्री बाय फाइव, पुट कर दें, five minus three is two, two से टू कटा तो अपने पास आ गया यहाँ पे। और देखें यस मैच कर रहा है अपना आंसर। अरे बच्चों समझ में आए नहीं आए हम क्या करने जा रहे हैं इसके अंदर बताइए। सॉलिड एंगल इसलिए पढ़ा है हमने यहाँ पे, सॉलिड एंगल समझ में आ रहा है, इससे डर लगता है बच्चों को, इसलिए कॉन्सेप्ट लेकर आया हूँ मैं आपके लिए, है ना, कि यहाँ पर एकांश अग्रवाल थैंक यू बेटा, थैंक यू, है ना, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं बच्चों इसके बाद। हाँ अब एक क्वेश्चन देखते हैं, देखो है ना, यहाँ आपको ये वर्ड दिख रहा होगा जेई एडवांस 2022, जो ये देख लेता है ना वो आगे बढ़ जाता है, यार जेई एडवांस का यार अपन कैसे कर पाएंगे। अरे बच्चों डरना ही नहीं है इसके अंदर, बड़ा रद्दी सवाल है। देखो आप, ये जो क्यू का चार्ज है इससे निकलने वाला जो फ्लक्स आएगा, ध्यान से समझना है ना ये। अब पहले क्वेश्चन देखते हैं, पूछा क्या है। तो ये चार्ज ये रहा surrounded by system, inverted cone रखा है और हेमिस्फीयर रखा है। आपसे क्या पूछा है, electric flux through the conical surface बताओ बस केवल। चलिए किसको दिख रहा है, कौन बता सकता है इसका आंसर, मुझसे पहले लिख के दिखाएंगे, देख रहा हूँ यार कमेंट बॉक्स में लिख के दिखाएं। तो बच्चों साफ साफ देखिए, आधा फ्लक्स तो ऊपर से जा रहा है और आधा ही तो नीचे से जा रहा है। तो बस क्या लिखें, फ्लक्स जो आएगा भाई टोटल कितना होता है इसका, क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट. इसका क्या कर देना है अपने को, अरे हाफ कर देना भाई, और क्या करना है, समझ गए। यस, तो क्या पूछा है उन्होंने, एन क्यू बाय सिक्स, तो नीचे टू आना चाहिए, तो उसके लिए क्या होगा, एन थ्री होगा। अरे बच्चों हवा में ही सॉल्व हो जाता है, बिना पेन चलाए भी इसे कर सकते थे। काय का क्वेश्चन है, जेई एडवांस 2022। अरे समझ पा रहे हैं, ये गॉस है भाई, गॉस थ्योरम जिन्होंने पढ़ ली उड़ा देंगे आप इसको, समझ गए। चलिए आगे देखते हैं इसका आंसर। यस थ्री करेक्ट आंसर है अपना, समझ गए। चलिए बच्चों है ना, तो मैं ये लिख ही देता हूँ यहाँ पर कि एन इक्वल टू अपना थ्री आ गया था, है ना। चलिए आगे चलते हैं। फ्लक्स पाथ बच्चों एक कॉमन क्वेश्चन, इसको अलग अलग तरीके से मॉडिफाई कर दिया जाता है, समझना। एक प्लेट है, प्लेट के ऊपर ए बाई टू पे रखा है, ए बाई टू पे ध्यान रखिएगा, है ना। पूछा इससे फ्लक्स बताओ भाई, तो देखो बच्चों कुल कुछ नहीं है, कुल मिला के कॉमन क्वेश्चन है, क्यूब क्यूब के सेंटर पे रख दो, दैट इज द क्वेश्चन। तो इसमें क्या ये क्यूब है, क्यूब का सेंटर है, पूरी साइड ए है, तो आप देख पाएंगे यहाँ से डिस्टेंस क्या आ गया भाई, ए बाई टू। ये वही सिस्टम है, इस चार्ज को क्लोज करने के लिए हमें क्यूब बनाना पड़ता है, पूरा फ्लक्स चाहिए, पूरा देखो यहाँ से पूरा नहीं आएगा अभी, यहाँ से देखोगे तो कुछ पार्ट, अरे इसको अगर हम देखें तो इसका सारा का सारा फ्लक्स क्यूब में आ जाएगा। क्या बना लें, फ्लक्स क्या था, गॉस जी ने कहा था कि क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट पूरा फ्लक्स होगा इसका, तो सेंटर पे रखा है, सब तरफ से सिमेट्री, हर फेस के लिए सिस्टम सेम है। तो छह फेस होते हैं, क्या करें, सिक्स फेस है, डिवाइड कर दो, एक का ही तो चाहिए। तो बस बच्चों क्या आंसर आ जाएगा, Q by six epsilon naught. अरे बात समझ में आ रही है क्या आप लोगों को?
तो ये सिस्टम है, अगर यहाँ से पूछा है तो अपना इतना फ्लक्स आता है। ये आपको बहुत अच्छे से याद और समझ करके रखना है, क्योंकि इसी को कई जगह मिक्स कर लेते हैं वो लोग, समझ गए। क्यूब दे दिया, क्यूब नहीं दिया तो देखो प्लेट दे दिया आकर के, तो भाई कुछ भी हो अपने को डरना नहीं है और बिल्कुल अच्छे से चलना है। सर डाउट क्लियर हो रहे हैं, चलो थैंक यू बेटा, वेरी गुड, है ना। चलिए आगे चलते हैं और भी देखते हैं बच्चों, इसके बाद अपन क्वेश्चन है ना। देखिए फ्लक्स पे क्या आया है, अब ये आया है बच्चों, कॉर्नर पर रख दिया भाई charge, corner corner. I think solid state की फील आ रही होगी अगर केमिस्ट्री में पढ़ा है तो। कॉर्नर कितना कंट्रीब्यूशन करता है बताओ, चलो कोई बता सकता है कमेंट में लिख के बताओ, कॉर्नर का कितना कंट्रीब्यूशन होता है। Krish Rawat one by six times, अरे क्या कर रहे हो यार, गलत है ये, बताओ कमेंट में लिख के क्या आ रहा है। चलिए तो देखिए इसको मुझे एक चार्ज को क्लोज करना है तो कितने क्यूब लगेंगे, आठ, यस एट क्यूब लगेंगे, बिल्कुल सही है। तो इसमें से वन एट्थ पार्ट ही जा रहा होगा ना। अब ये बढ़िया क्वेश्चन है, देखिए दो चीजें पूछी है, flux through cube and through each face of the cube. अब इसको समझिए बच्चों, इसे क्लोज करना है तो मुझे आठ क्यूब लगेंगे, यानी इससे कितना जाएगा, तो पूरे पूरे क्यूब से अगर मुझे चाहिए तो पूरा जो इतना उसका था उसका वन एट कर दो, तो Q by eight epsilon naught तो इस क्यूब से जा रहा होगा। ये बात सबको समझ में आ रही कि नहीं आ रही बताओ पहले कमेंट बॉक्स में। यस वन बाई एट लिखा है बच्चों ने, वेरी गुड। तो एक आंसर तो अपना आ गया क्यूब का, है ना। अब देखो अब क्या पूछा है, ईच फेस। अब इसमें दो वैरायटी है, आप अगर देख पाएंगे तो देखो एक तो ये जो लाइन जा रही है इस वाले फेस की बात करें तो इसका एरिया वेक्टर और ये लाइन दोनों परपेंडिकुलर, इसके पैरेलल जा रही है, इसमें से तो जाएगी ही नहीं। तो तीन फेज होंगे ऐसे, एक ये रहा, एक ये भी दिख रहा है आपको और एक जस्ट पीछे वाला है। तीन फेज से तो फ्लक्स जाता ही नहीं है और बाकी तीनों बिल्कुल सिमेट्रिकली सामने है। तो ये जो टोटल फ्लक्स आया है ये तीन फेस से ही पास हो रहा है। तो फिर एक फेस का बता दो बच्चों, अरे Q by eight epsilon naught था, तीन फेज हैं तो वन थर्ड कर दें, अरे क्या आंसर आ जाएगा भाई, Q by twenty four epsilon naught. कई बच्चों ने सही लिखा था, दैट्स वेरी गुड। विकी एक बार फिर से चलो देखो अलग तरीके से समझाता हूँ, ठीक है, एनिमेशन से समझाता हूँ, है ना, खुश हो जाओगे, मजा आ जाएगा। देखें आगे बढ़ते हैं, देखो ये देखो ये चार्ज ये रहा, ये एक क्यूब के कॉर्नर पे रखा था, मुझे क्लोज करने के लिए एट क्यूब लगे, तो एक से कितना चला गया क्यूब बाय एट। ये बात तो सबको समझ में आ गई थी, सॉलिड स्टेट वाला मामला है, है ना। अब देखो जरा ये कॉर्नर पे कौन कौन से से जीरो जाएगा, देखो जरा ये वन, अरे ये टू, अरे ये थ्री, ये बताओ आप इन तीनों से जीरो है कि नहीं, बस ये बता दो तुम। इसमें से कैसे जा रहा है, ये लाइन ऐसे चली गई, ये एरिया वेक्टर के परपेंड क्या क्रॉस करके गई क्या, इसमें से क्रॉस क्रॉस अंदर से बता दो बस, देखो कमेंट बॉक्स में बताओ बेटा, क्रॉस करी क्या, नहीं करी है। तो ये तीन फेस से जो फ्लक्स होता है ये जीरो होता है, जीरो होता है। अब बाकी के तीन की बात कर लेते हैं, आ जाइए, तो ये जीरो हो गया, ठीक है ना। अब आगे चलते हैं, अब ये देखो भाई ये सामने वाले तीन है, ये रहा, ये रहा और ये रहा, ठीक है। ये देखो तीन, फोर, फाइव और सिक्स, बिल्कुल नंबर से बता रहा हूं आपको, ध्यान रखना। दिख रहा है, विराम आ गया ना बेटा? यस आ गया, वेरी गुड वेरी गुड। तो बस अब जो फ्लक्स आया टोटल वो तीन में बट रहा है भाई, छह में नहीं बट रहा है, समझ गए। तो बस ये आ गया, ये तीनों बराबर हैं, तीन तो ये क्यू बाई एट और फाइव क्यू आ जाएगा आपका, क्यू मतलब फाइव आ जाएगा Q by twenty four epsilon. अरे क्लियर है क्या बच्चों? आ गई I think बात सबको समझ में। अब देखो भाई ये वाला क्वेश्चन समझें एक, क्या लिखा है यहाँ पे, JEE Main 2021 का क्वेश्चन है। कितना रद्दी सवाल है, बिना पेन चलाए आ सकता है क्या आंसर? देखें, देखते हैं कौन बिना पेन चलाए दे सकता है ना, बता देना मैंने बिना पेन चलाए दिया था। चार्ज क्यों रखा है बच्चों वहां उस कॉर्नर पे, क्या पूछा है आपसे, flux of field through shaded area. अरे ये शेडेड में क्या है, सामने वाले जो तीन फेस होते हैं उसमें से इसने दो को आधा आधा पेस्ट वो को कर दिया शेडेड। देखें आप, सर फील आ रहा है पढ़ के आईआईटी में जाने के बाद भी। कौन है? प्रिय दर्शन तिवारी, अरे वाह बेटा वेरी गुड, ठीक है चलिए ध्यान दें। हाँ सर अब क्लियर हो गया। हाँ तो बच्चों देखो ये आधा फेस है और ये आधा फेस है, अरे मिला के तो एक ही फेस हुआ ना, क्या आंसर होगा बताइए, बिना पेन चलाए बताइए, एक फेस ऑपोजिट वाले एक से पूछा हो तो क्या आंसर आएगा भाई? यस, तो कौन सा आएगा, Q by twenty four epsilon naught ही तो आएगा। भले मेंस का क्वेश्चन है, क्या देखो आप ऐसे क्वेश्चन भी आ रहे हैं, तो ये आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो आप उड़ा दोगे बच्चों, उड़ा दोगे, समझ गए। ये देखिए आप, ये आ रहा है इसका आंसर। अरे क्लियर है, कोई सा भी एक फेस बनाना नमन, यस आया ना मजा। इसको यहाँ रख दो तो वो एक फेस एक से ही पूछा है, घुमा फिरा के आधा ये आधा वो, मतलब होता तो एक ही है ना भाई। I think clear हो रहा होगा आपको ये सब, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं बच्चों, फ्लक्स पे फाइंड। हाँ ये एक शानदार क्वेश्चन है भाई, ये सीखो, ये सीख गए तो सॉलिड एंगल पूरा समझ में आ जाएगा आपको कि हो क्या रहा है। देखिए क्या पूछा है, find flux through curved surface. Curved surface, जैसे ये क्यू का चार्ज यहाँ रखा है बच्चों सेंटर में, इससे निकलने वाला सारा का सारा फ्लक्स, इसको ज्वाइन करें, इसको ज्वाइन करें, और इससे निकलने वाली सारी की सारी लाइंस की बात कर लें। इन्होंने सिर्फ कर्व्ड का पूछा है, अरे ये वाला ही पूछा है केवल, ये वाला ये नहीं पूछा, ये जो डिस्क में से निकल के जा रहा होगा। अरे कुछ याद आ रहा है, सॉलिड एंगल डिस्क विस्क कुछ याद आ रहा है, नहीं आ रहा है? ये वही अप्रोच है। तो देखिए इसकी जो लाइंस है वो कैसे निकल के जा रही है, इधर भी एक डिस्क बनी है, इससे भी निकल के जा रही है। हमें सिर्फ कौन सा चाहिए, ये कर्व्ड वाला चाहिए, दोनों डिस्क का हटा देना है अपने को, बस। ये बात समझ में आ गई है क्या? इसी सोच से चलने वाले हैं। देखो क्या हो रहा है इसके अंदर। तो मैं तो ये जानता हूं कि भाई टोटल फ्लक्स जो आएगा दो चीजों से जा रहा है, एक तो कर्व्ड सरफेस प्लस दो बार फ्लैट सरफेस या डिस्क वाला सरफेस, ठीक है। क्या लिखेंगे, टोटल तो हमें पता ही है क्या होता है, क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट है ना। कर्व्ड का पता नहीं है हमको, ये पता करना है, प्लस दो बार, हाँ जी क्या बोलेंगे बच्चों, याद है ना डिस्क का निकाल चुके हम, क्या एंगल बन रहा होगा, प्लेन एंगल बताओ, प्लेन एंगल, ये आर है, टू आर लेंथ है, मतलब ये भी आर है, अरे इधर वाली आर, आर और आर, ये एंगल कितना हो गया बच्चों, 45 डिग्री हो गया।
बस चलाते हैं आगे। हाँ क्या होता था अपना, याद है ना flux, Q by two epsilon naught one minus cos alpha, अरे अल्फा मतलब अपना 45 रख देते हैं जरा। तो ये आ गया बच्चों Q by epsilon naught equal to phi through curve surface plus, multiply करो भाई, मल्टीप्लाई कर दो, टू से टू कटा, यहाँ से आ गया Q by epsilon naught minus ये आ गया क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट और ये रूट टू, ये कटा। अरे बच्चों क्या आंसर आ गया देखें आप, Q by root two epsilon naught. अरे ऐसे सॉल्व होते हैं ये क्वेश्चन, ये है सॉलिड एंगल का फायदा, समझ गए। इसलिए मैंने आपको ये पढ़ाया और इसको यूज करके भी दिखाया मैंने। डर तो नहीं लग रहा ना, थोड़ा डर मिटा होगा आपका सॉलिड एंगल को लेकर के। ये बहुत डरावना कॉन्सेप्ट है, देखो अपना आंसर भी आ गया है, है ना। बच्चे बहुत डरते हैं इससे, मैं वही कंफर्टेबल बनाना चाह रहा हूँ आपको इसके अंदर। क्लियर है बच्चों? चलें आगे, एप्लीकेशंस ऑफ गॉस लॉ। चलिए गॉस की एप्लीकेशन देखते हैं बच्चों, हेल्प से हम कैसे क्या क्या फाइंड कर सकते हैं। तो मैंने कहा था गॉस थ्योरम हेल्प करती है Electric field फाइंड करने के लिए, है ना, और भी जगह। आइए देखते हैं। आउटसाइड द शेल पॉइंट, ये यूनिफॉर्मली चार्ज स्फेरिकल शेल है, शेल माने होलोस्फीयर, चार्ज जो भी देंगे कहाँ चला जाएगा, सरफेस पर रहेगा। तो बच्चों ग्रेटर देन आर की बात करते हैं, तो ये रहा गॉसियन सरफेस बनाया हमने, पर जब हम लिखेंगे तो आउटसाइड के लिए क्या आता है बच्चों, K Q by R square. कैसे निकालते हैं, वही तरीका है। फ्लक्स जो लिखेंगे, फ्लक्स क्या आता है बच्चों, ई इंटू एरिया आ जाता है आपका four pi R square. Total charge अंदर क्यू है और ये एप्सिलॉन नॉट है, यही बन जाएगा। फोर बाई एप्सिलॉन नॉट को के लिख सकते हैं। अरे बच्चों ठीक है, ठीक है ना। तो ये अपना जो है आउटसाइड के लिए। इनसाइड बच्चों चार्ज एनक्लोज होगा ही नहीं। यहाँ देखिए गॉसियन सरफेस के अंदर कितना चार्ज है, जीरो। फील्ड कितनी आ जाएगी भाई, जीरो। इसका ग्राफ बनाए तो अंदर बनेगा जीरो और आउटसाइड का ग्राफ ऐसा बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर बना लेते हैं इसको जीरो, यहाँ से जीरो बनेगा भाई, ठीक है ना। और ये आउटसाइड, तो ये हो गया आउटसाइड का ग्राफ और ये हो गया इनसाइड का ग्राफ। क्लियर? तो ये होलो स्फीयर हो जाता है। नेक्स्ट बच्चों सॉलिड स्फीयर चला लेते हैं। नॉन कंडक्टिंग सॉलिड स्फीयर, अंदर बाहर सब दूर होगा अब यहाँ पर, है ना। चार्ज पूरे वॉल्यूम में भरा हुआ है भाई, ठीक है, सीख लो इसको अच्छे से। आउटसाइड के लिए देखें, आउटसाइड में कहाँ चेंज आएगा, मतलब कौन से पॉइंट पे चेंज आना चाहिए, इनसाइड या आउटसाइड। अगर ये सॉलिड बन जाए कहाँ चेंज आना चाहिए, बताइए, लिखिए कमेंट बॉक्स में, बताइए मुझे कहाँ चेंज आना चाहिए बच्चों, बताइए। यस, है ना। तो यहाँ पर आना चाहिए सिर्फ और सिर्फ इनसाइड वाले केस के अंदर आना चाहिए, आउटसाइड में तो सेम फॉर्मूला बनेगा, क्योंकि जब आप गॉसियन सरफेस यही वाला लेंगे, चार्ज चाहे यहाँ हो चाहे पूरे अंदर में भरा हो, गिनने में तो पूरा ही आ रहा है, है ना। तो यस, तो इसमें क्या आएगा, सेम फॉर्मूला बनेगा के क्यू बाई आर स्क्वायर और inversely proportional to R square, ठीक है। अब हम चल रहे हैं इनसाइड, यहाँ पर गड़बड़ है, यहाँ चेंज होता है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि अब पूरा चार्ज नहीं लेना, जितना इसके अंदर आएगा वही लेना है हमको, ठीक है। यस, तो इसको सॉल्व करते हैं तो अपना फॉर्मूला आता है K Q by R cube. आप चाहें तो मैं यहाँ पे सॉल्व करके दिखा सकता हूँ। ई एरिया क्या हो जाएगा बच्चों, four pi R square one by epsilon naught. Charge कितना हो जाएगा, इसको वॉल्यूम से भी निकाल सकते हैं। वॉल्यूम से मैं आपको यहाँ निकाल के दिखा देता हूँ। हम जानते हैं four by three pi R cube पर चार्ज है क्यू, हमें चाहिए four by three pi small r cube. इस पे क्या आ जाएगा बच्चों, Q R cube upon R cube. तो यहाँ चार्ज रख दो भाई, Q R cube upon R cube. तो देखिए आ रहा है, मैच हो रहा है। अब इसको रो में कन्वर्ट कर लेते हैं बच्चों। रो क्या होता है, रो, रो जो होता है that is charge per unit volume. Volume मतलब four by three pi R cube. अगर इसको रख दें एक शानदार फॉर्मूला बनता है जो आगे काम आने वाला है, rho R upon three epsilon naught में कन्वर्ट हो जाता है। और वेक्टर में भी लिख सकते हैं इसको, तो रो इधर वेक्टर तो उधर vector, rho vector R upon three epsilon. अरे रो वेक्टर आर, ध्यान रखना मैं क्या कह रहा हूँ। बहुत शानदार एक कॉन्सेप्ट इससे सॉल्व होने वाला है। कैविटी, कैविटी जिससे लोग डरते हैं वो भी लेकर आया हूं बच्चों आपके लिए मैं, है ना। देखें ग्राफ बना लें भाई, ग्राफ, ग्राफ में क्या कह रहा है, इनसाइड द स्फीयर कैसा है, प्रोपोर्शनल टू आर. प्रोपोर्शनल मतलब स्ट्रेट लाइन, तो straight line, outside again inversely, तो ये इनवर्सली। अरे ठीक है, तो ये वाला आपके लिए पूरा हो गया बच्चों कंप्लीट। ठीक है, चलें आगे इसके बाद, है ना, ये पूरा मैंने आपके लिए एक्सप्लेन किया। चलिए लीनियर चार्ज डेंसिटी लैम्डा है, यहाँ पर अगर हमें देखना है तो इसी तरीके से चलते हैं, इसका भी फॉर्मूला ये निकल के आता है टू के लैम्डा बाय आर. तो ये इसका ग्राफ बन जाता है बच्चों। इसको कैसे करते हैं ध्यान से सुनिएगा, बहुत सिंपल है। यहाँ है तो हम क्या कर लेते हैं, यहाँ पर है ना एक गॉसियन सरफेस बना लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो गॉसियन सरफेस हमने बनाया, एल लेंथ मान लेते हैं इसकी, तो क्या होगा ई इंटू ये क्या होता है टू पाई आर एल होता है इसका, तो area will be equal to charge कितना है बच्चों, तो एल लेंथ पे क्या होगा लैम्डा एल का चार्ज अपॉन एप्सिलॉन नॉट. तो देखिए वही फॉर्मूला आ रहा है अपने पास, ठीक है। तो मेरी बात ध्यान से समझें, ठीक है। कैविटी अभी देखना आप, कैविटी आने वाला शानदार है भाई, ठीक है। फिर यूनिफॉर्मली चार्ज सिलेंड्रिकल शेल है, ये खाली है, खाली होगा तो बच्चों याद है ना अंदर तो जीरो हो ही जाएगा, बाहर निकालना है बस केवल, या आउटसाइड आएगा। सेम मेथड अब आपको फॉलो करना है और रिजल्ट ये रहते हैं। अब आप भी ट्राई करके देखिए कैसे आ रहा है, ठीक है। अब इस पर बेस्ड जो दे यूनिफॉर्मली चार्ज सॉलिड सिलेंडर है, सॉलिड होगा तो क्या होगा, अब अंदर भी चार्ज होगा, वॉल्यूम रो रो आएगा, तो फर्क कहाँ पड़ेगा, सिर्फ और सिर्फ इनसाइड, आउटसाइड का तो वही बनने वाला है, पर इनसाइड जब आप लिखेंगे तो यहाँ पर ये वाला फॉर्मूला बनेगा, ठीक है। ग्राफ बनेगा बच्चों प्रोपोर्शनल और इनवर्सली प्रोपोर्शनल। अरे क्लियर है? चाहे तो मैं आप ये इनसाइड वाला आपको सॉल्व करके भी दिखा देता हूँ। ये इनसाइड वाला कैसे होना है ध्यान दें, तो ई है ना, ये हमने अगर एल लेंथ का गॉसियन सरफेस माना है तो टू पाई आर एल और वन बाय एप्सिलॉन नॉट है ना। अब डेंसिटी में लिखना है और वॉल्यूम लगा देना है, तो रो हो गया और ये क्या हो गया बच्चों, पाई स्मॉल आर स्क्वायर और ये एल। अरे आपको साफ साफ दिखाई दे रहा होगा, देखिए बन गया ये फॉर्मूला। अरे एक लाइन में देखो आप, देखा आपने गॉस थ्योरम क्यों पढ़ाई जा रही है, एक लाइन में आंसर दे देती है गॉस थ्योरम। देखो आप आ गया यहाँ पर आंसर, तो इससे सॉल्व करना Electric field को कई जगह बहुत आसान होता है, देख पा रहे होंगे आप। अगर इसको हमें इंटीग्रेशन से निकालना पड़ता तो कितना भारी पड़ता है ना। इसलिए Gauss theorem very beautiful theorem, बहुत शानदार, बहुत अच्छे से बहुत आंसर दे देती है, बस इसकी मास्टरी करना आनी चाहिए, समझ गए। चलिए आइए आगे चलते हैं। Field intensity uniformly charge infinite sheet की बात करें बच्चों, शीट के लिए देख लेते हैं। तो इधर फील्ड जाती है तो ई ए इधर जा रही है, क्योंकि इसका जो चार्ज है उसका असर दोनों साइड होता है। तो टोटल जब हम लिखते हैं बच्चों यहाँ पर, ठीक है, तो देखो अच्छा इसका साइड व्यू ऐसा है, ये शीट ऐसे दिख रही होगी, हमने इसको ऐसे करके लगाई है, दिख रहा है क्या सबको अच्छे से, ठीक है। तो अब यहाँ पर टोटल फ्लक्स जो लिख देंगे हम, ध्यान देना, टोटल फ्लक्स जो आएगा बच्चों क्या आ जाएगा, two times E A will be equal to Q inside upon epsilon naught. तो टू ई ए, हाँ चार्ज कितना होगा भाई, सिग्मा और इंटू एरिया, तो ये एरिया है तो इसको सिग्मा ए कर देते हैं अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो ई आ जाता है बच्चों sigma upon two epsilon naught. तो आप देखेंगे और कांस्टेंट आता है, यूनिफॉर्म फील्ड होती है एक शीट के सामने, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। ये जो शीट अगर आप, हाँ ये यहीं पे बना हुआ है शीट, जो देखो आप फील्ड कैसी है, यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म फील्ड, काम आने वाला है बहुत कुछ, ठीक है बच्चों, हाँ ध्यान दीजिए। आगे चलते हैं। अब बच्चों हमने जो पढ़ा <clears throat> गॉस थ्योरम, इसको हम अप्लाई करना सीखते हैं, ठीक है। देख रहे हैं कैसे, अगर कुछ भी वेरिएबल सिस्टम आ जाए दूसरा, ये भी ट्राई करो बच्चों मेरे सामने, मैं, मैं तो समझा रहा हूँ तो मुझे टाइम लगेगा, आपका आंसर मुझसे जल्दी आना चाहिए इसके अंदर, ठीक है। तो देखो एक स्फीयर है, सॉलिड स्फीयर, फंक्शन थोड़ा एक ऊट पटांग लेकर आया हूं मैं आपके लिए, rho is rho naught one minus R by R, और भी कोई भी फंक्शन हो मेथड सेम रहेगा, ठीक है। आइए देखें, हाँ दो पॉइंट पूछे, लेस देन आर और greater than equal to R. पहले लेस देन आर सॉल्व करते हैं अपन, ध्यान दीजिएगा। हमें क्या करना है बच्चों, गॉसियन सरफेस मानना है भाई, ठीक है। तरीका वही है, ई ये रहा, एरिया कितना हो गया बच्चों, फोर पाई आर स्क्वायर, ये गॉसियन सरफेस का होता है, one by epsilon naught. Charge, charge क्या होता है, रो डीवी, रो डीवी ध्यान रखना, चार्ज कहीं भी लिखते हैं it is integration of rho into dV. अरे रो क्या होता है, क्यू बाय वी, वही कर रहे हैं हम इंटीग्रेशन। हाँ रो को रख लेते हैं बच्चों, तो मैंने रखा है rho naught one minus R by R. Volume कितना होगा भाई, यहाँ पर जो आप एलिमेंट मानोगे तो क्या लिख लोगे फिर, फोर पाई आर स्क्वायर और डी आर, कहाँ से कहाँ तक जाना है, जीरो से स्मॉल आर. देखो इनसाइड बोलते हैं तो लिमिट वहीं तक जानी, सरफेस या उससे बाहर नहीं जाना है हमको, समझ गए। रखते हैं, सॉल्व करते हैं, E into four pi R square one by epsilon naught, इधर rho naught, four pi common, हाँ आर स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, R cube by three minus R को छोड़ दो, आर क्यूब का क्या हो जाएगा, आर की पावर फोर बाय फोर, ये वाला रखना है, तो आर की पावर फोर बाय फोर और ये आर यहाँ पर था, थोड़ा सा मैंने डायरेक्ट किया है, आप अपने हिसाब से इंटीग्रेशन को सॉल्व करें। इंटीग्रेशन ही आपको आता है, इसलिए मैं यहाँ अपनी स्पीड से सॉल्व करूंगा, ठीक है। हाँ जी, काटा पीटी कर लें। फोर पाई से बच्चों फोर पाई गया, आर स्क्वायर भी देखो यहाँ कॉमन निकल के कट जाएगा, तो ई जो आ रहा है मुझे ये दिखाई दे रहा है कि रो बाय एप्सिलॉन नॉट तो बचा, काट दिया आर स्क्वायर, तो क्या बच गया बच्चों यहाँ से, ये बचेगा मेरे पास आर बाय थ्री, है ना, एक आर बचेगा, यहाँ बचेगा बच्चों R square by four R. अरे ये आएगा, देख लो बच्चों आ रहा ना आंसर, इधर एलसीएम ले लो तो देखो यही आंसर आ रहा है आपके पास। क्या बोलते हो, मेरे से पहले आया था किसी का आंसर? लिख देना यहाँ पे कमेंट बॉक्स में अगर किसी का आ गया था तो, ठीक है। ऐसे सॉल्व कर लेते हैं, ये इनसाइड है, आउटसाइड वाले पे चलते हैं, फंक्शन याद रख लेना, ठीक है। आउटसाइड की बात करें बच्चों, ये बन गया, ठीक है ना। अब इसके अंदर हम देख लेते हैं, आउटसाइड पॉइंट माना है, यहाँ पर ऐसा गॉसियन सरफेस बनता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है ना। ये हमने बनाया है, लगाएं यही फॉर्मूला लगेगा, E into four pi distance का square, one by epsilon naught, rho कितना था बच्चों, रो नॉट है ना, one minus R by R, element क्या था, four pi R square D R. Limit क्या लगेगी बच्चों, सावधान सावधान, पॉइंट हमारा यहाँ है पर चार्ज हमारा वहां तक नहीं गया, चार्ज यहीं तक है बस, रेडियस तक, तो ध्यान रखना लिमिट लगेगी from zero to R, charge यहीं तक अवेलेबल है। यहाँ भी एक गलती होती है बच्चों से, पूरा ही लगा देते हैं भाई, चार्ज जहां तक है वहीं रुकना है, ठीक है ना। चलिए सिली मिस्टेक हो गई है, किससे हुई सिली मिस्टेक, रिया मलिक। चलो समझ में आ गया ना, गलती गलती रिपीट नहीं होनी चाहिए भाई, ठीक है। ई इंटू आ गया बच्चों four pi R square one by epsilon naught, ये रहा रो नॉट, ये रहा फोर पाई आर स्क्वायर का इंटीग्रेशन हो जाएगा R cube by three minus यहाँ से आर क्यूब का हो जाएगा आर की पावर फोर बाय फोर, और एक आर अंदर लिखा ही हुआ है, कट जाएगा भाई, है ना। तो ये आ गया फोर पाई से तो फोर पाई काट दो, E into R square is one by epsilon naught rho naught, हाँ जी फोर माइनस थ्री वन, और ये कटा तो सिर्फ और सिर्फ बचेगा आर क्यूब, है ना। अपॉन क्या बच जाएगा बच्चों, ट्वेल्व। तो अरे ई आ गया बच्चों अपने पास rho naught R cube by twelve epsilon naught R square. देखें जरा, यही आ रहा है बच्चों, rho naught R cube upon rho, तो epsilon naught R square into twelve. अरे देख लो भाई, देख लो, सही है, क्लियर है, कितने लोगों का मैच हुआ है लिख के बताया करो जरा। चलिए आगे चलते हैं बच्चों, एक सिलेंडर नुमा क्वेश्चन भी देखते हैं भाई, है ना। दो वैरायटी करते हैं, स्फीयर तो देख लिया, स्फीयर स्फीयर सॉल्व करते जाएंगे तो हमें स्फीयर ही करना आएगा, सिलेंडर आ गया तो फिर फंस जाएंगे, एक सिलेंडर भी करते हैं। क्वेश्चन फंक्शन थोड़ा चेंज है, rho equal to rho naught R. अरे फंक्शन का ध्यान रखना, rho is rho naught R. इस बार फंक्शन भी चेंज करते हैं, दूसरा कोई फंक्शन लेते हैं, है कि नहीं। तो लेस देन और ग्रेटर देन, इनसाइड और आउटसाइड। पहले अपन लेस देन वाला सॉल्व करते हैं। इसके लिए क्या करेंगे, बात को समझें। यहाँ पर हमने एक एलिमेंट माना होगा, है ना, आर डिस्टेंस पे माना होगा और ये इसकी लेंथ होगी एल, ठीक है। बताइए क्या होगा, तो E two pi R L one by epsilon naught integration rho D V. Rho के लिए क्या लिख लें बच्चों, तो ये हो गया रो not are. Volume कितना हो जाएगा भाई इसका, अब क्योंकि ये क्या है, सिलेंडर माना, होलो शेल मानते हुए चलोगे आप, बढ़ाते चलोगे, है ना, तो यहाँ पे डिस्क वाला स्ट्रक्चर चलेगा। तो एरिया क्या हो जाएगा इसका यहाँ पर, तो two pi R D R, नहीं वॉल्यूम चलेगा, वॉल्यूम कितना हो जाएगा, हाँ two pi R D R तो डिस्क का हो गया, और लेंथ भी तो होगी इसकी, तो एल भी लगा लेते हैं भाई। कहाँ तक है, इनसाइड, इनसाइड में तो डिस्टेंस तक ही जाना होता है, तो जीरो से आर ही जाएंगे हम, ठीक है। आ जाइए क्या लिखेंगे, E into two pi R L one by epsilon naught, क्या बन गया यहाँ से, टू पाई एल और रो नॉट, ये सब कांस्टेंट है, बाहर निकाल दो इनको, two pi L rho naught. अब बचा कौन है, R square, integration R cube by three कर दें तो ये मेरा बन गया आर क्यूब बाय थ्री। चलिए काटा पीटी कर लें, टू पाई आर एल पूरा ही कट जाएगा बच्चों, टू पाई एल आर भी कटेगा, तो मुझे सीधे सीधे ई लिख रहा है, रो नॉट एक आर गया है तो यहाँ से R square two pi R L, two pi R L, तो रो नॉट बचा, आर स्क्वायर बच गया बाय थ्री एप्सिलॉन नॉट। ये आ गया था क्या आंसर, लिमिट गलत हो गई, स्फीयर है ही नहीं यहाँ, सिलेंडर है भाई, सिलेंडर है बच्चों, इस वाले में सिलेंडर है। अच्छा आप अपना बता रहे हो, स्फीयर का वॉल्यूम गलत लिया, ठीक है ठीक है, ये तो सही है ना। आइए देखें, देखो यही आ रहा है बच्चों answer, rho naught R square by three epsilon naught, क्या बोलते हो, है ना। आइए सेकंड केस देखते हैं इसका, आउटसाइड वाला, ठीक है। आंसर इसका यहाँ चल रहा है, देख लेते हैं मैच हो रहा है नहीं हो रहा है। अपन तो यहाँ मानेंगे एक पॉइंट, यहाँ मान लो आउटसाइड है ना, यहाँ पर क्या करेंगे बच्चों, यहाँ तो ऐसे है ना गॉसियन सरफेस मानना पड़ता है, यहाँ पर भी वही है, एल लेंथ का मान लो। अब क्या होगा बच्चों, E into two pi R L, यही इसका कर्व सरफेस एरिया होगा गॉसियन सरफेस का, ठीक है। One by epsilon naught integration, rho कितना होगा, रो नॉट आर, और एरिया वही रख लो भाई, two pi R D R, ये डिस्क हो गया और लेंथ कितनी हो गई, सिलेंडर है तो एल, ये वॉल्यूम हो गया भाई, ठीक है। अब लिमिट कहाँ तक लगेगी कोई बता सकता है? अगर आउटसाइड जा रहे हैं तो चार्ज कहाँ तक अवेलेबल है, कहाँ तक अवेलेबल है? चार्ज तो सिर्फ यहीं तक है ना बच्चों, कैपिटल आर तक। तो लिमिट आपको डिस्टेंस तक भावनाओं में ना बह जाए कि आप बाहर आर तक चले जाएं, ठीक है, वही ध्यान रखना। क्या हो जाएगा, E into two pi R L, क्या आ गया, वन बाय एप्सिलॉन नॉट है ना, rho naught two pi L, two pi L, R square का क्या हो गया भाई, आर क्यूब बाय थ्री। अरे ई कितना आ गया, टू पाई एल कट जाएगा, आर बच जाएगा, तो rho naught into R cube upon two pi L गया, थ्री एप्सिलॉन नॉट, और ये आर भी आ जाएगा। यही आ रहा है क्या बच्चों?
देख लो भाई, अरे आ गया भाई, है ना। तो इस तरीके से सिलेंडर के क्वेश्चन करने में भी माहिर हो जाओ बच्चों, ठीक है। तो बात को समझें, ये आना चाहिए हमको। अब Electric field यानी कैविटी समझ लो बच्चों, कैविटी बहुत बहुत शानदार कॉन्सेप्ट होता है भाई, ठीक है। कैविटी एक वेरी नाइस कॉन्सेप्ट है, ठीक है। कैविटी में ध्यान दीजिएगा बच्चों, यहाँ पर एक पॉइंट माना हमने, है ना, कहीं भी ए पॉइंट, यहाँ फील्ड चाहिए, यहाँ से आर वन वेक्टर, इससे इसके सेंटर से पोजीशन वेक्टर आर, ध्यान रखना यहाँ पे वो वेक्टर आर वाला फॉर्मूला बहुत काम आ रहा है बच्चों। रो में लिखते हैं, रो में क्या होता है, rho R by three epsilon naught, याद है ना सबको, ये वाला याद है ना, माइनस के कारण ऐसा। बच्चों हम यहाँ पर एक बात जानते हैं, R one minus R two vector हो जाएगा अपना ए वेक्टर। अरे दिख रहा है triangle low, R two vector R one vector, तो ए वेक्टर बचेगा, ये are to है, R two R one A. तो हमने क्या लिख दिया यहाँ पर, rho A by three epsilon. अरे ये एक बहुत ही शानदार फॉर्मूला होता है, ये बहुत कुछ कह रहा है अपने से, देखिए क्या बोल रहा है, समझें। खास तो ये है ई का डायरेक्शन ए के डायरेक्शन में होगा, ये कह रहा है एक तो। दूसरी बात, अगर मैग्नीट्यूड लोगे तो देखो कांस्टेंट आ रहा है बच्चों, आईआईटी ने दो बार तीन बार इस पे क्वेश्चन दिए हैं, है ना, ठीक है। पहले और भी और पुराने गिनूं तो और भी ज्यादा बार आ चुके हैं, पर अभी लेटेस्ट के दो कराऊंगा मैं आपको, देखना इसके अंदर, ठीक है। Distance between the two centres, direction parallel to vector है, मैग्नीट्यूड कांस्टेंट, क्या मतलब है इसका, देखो ये डायग्राम मैंने बनाया, इसमें जो फील्ड है वो ऐसे निकलेगी सब दूर, पर इस कैविटी में इसके डायरेक्शन, अरे ये ए वेक्टर है आपका ए, इसके डायरेक्शन में रहेगी पूरी जगह, इसको बोलते हैं यूनिफॉर्म कांस्टेंट फील्ड। अरे कुछ फील आ रहा नहीं आ रहा, क्या बताना चाह रहा हूँ, ये कुछ अलग है, डिफरेंट है। यहाँ तो रेडियल फील्ड है, वेरिएबल है, पर उस, उस कैविटी में देखो आप कांस्टेंट दिख रही है। बात समझ में आ गई है ना? हाँ प्रिंस <laughs> कोई बात नहीं बेटा, पॉज करके भी देख रहे हो, कोई बात नहीं, आप ईमानदारी से चल रहे हो, आप रुक रुक के सॉल्व करके चलो, दैट्स वेरी गुड ग्रेट, है ना। तो जो है ठीक है बच्चों, तो अब हम यहाँ पर ये देखते हैं कि जो है मैग्नीट्यूड कांस्टेंट और डायरेक्शन यूनिफॉर्म, है ना, समझ गए। तो अब यह है, इसको चलते हैं आगे। ये याद रखना इन दो लाइनों से, इन दो लाइनों से बच्चों एडवांस के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम, देखना, ठीक है। आइए चलते हैं आगे। तो हाँ वही सब बातें जो मैंने आपको बताई है वही लिखी हुई है यहाँ पर। ये देखो अब एक क्वेश्चन करते हैं इस पर। तो एक है ना cavity uniformly charge non conducting solid sphere में, ठीक है, फाइंड डिस्टेंस ए बी, मतलब ऐसा है कि ये ए है, चार्ज है, इसको प्रोजेक्ट किया, यहाँ जाकर के गिर जाएगा, आपको रेंज बतानी कुल मिलाकर के। रो दिया हुआ है, चार्ज क्यू है, मास एम है। हाँ बच्चों क्या बोलते हो, देखो कैविटी का सेंटर कहीं यहाँ होगा, फील्ड का डायरेक्शन हम जानते हैं कि भाई ए वेक्टर के डायरेक्शन में होती है फील्ड, याद है ना। तो यहाँ पर हम सॉल्व करते हैं इसे, तो जो एक्सेलरेशन वाई में जो आ जाएगा, है ना, ग्रेविटी जीरो है तो सिर्फ इसका ही काम होगा, तो क्यू ई बाय एम, है ना, तो ये हो गया क्यू बाय एम। अरे ई कितना हो गया बच्चों, ई क्या होता था? रो ए, ए मतलब, ए मतलब ये वाला यहां से यहां तक, ये कितना डिस्टेंस है? आर का आधा, अरे आर बाई टू कर रहे हैं इसको हम, रो आर या rho A by three epsilon naught, तो ये अपना क्या आ गया? ए आ गया पूरा का पूरा, तो rho R by six epsilon naught, ठीक है। तो ये आ गया यहाँ पे, है ना। अब देखो एक्सेलरेशन आ गया, बस रेंज ही निकालनी है भाई, कुछ नहीं करना है। यू का स्क्वायर है ना, यू से फेंकेंगे इसका आंसर यू में ही आएगा, यू स्क्वायर। अब sine two theta thirty seven है, sine thirty seven two times sine thirty seven cos thirty seven, sine two theta by acceleration को भी ए रख देते हैं, <clears throat> तो हमारे पास आ जाएगा बच्चों यू स्क्वायर थ्री टू जा सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर आ गया है, इधर आ गया है ट्वेंटी फाइव, है ना। ए को रख दो भाई, ए कितना आ गया बच्चों? रो है, आर है, अपॉन है थ्री एप्सिलॉन नॉट, है ना, रो आर नहीं सिक्स था ये, तो सिक्स एप्सिलॉन नॉट रख देते हैं भाई, ठीक है बच्चों। तो ये अपने पास आ जाएगा सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर दो वन फोर्टी फोर, है ना, यस, अपॉन आ रहा है यहाँ पर ट्वेंटी फाइव, और बाकी वही सारी टर्म्स हैं, यू स्क्वायर है, एप्सिलॉन नॉट है, रो है और आर है, ठीक है। आइए देखते हैं, तो यही आ रहा है। अच्छा मास से भी डिवाइड किया था हमने, हमारा एम रह गया था यहाँ पर, रो आर, अच्छा क्यू बाय एम भी था, इसको भी तो लगाना रह गया, तो यहाँ पर रख दो भाई, रो किधर है इसके साथ क्यू भी रख दो और यहाँ पर एम भी रख दो, रख दिया, एक एम भी आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा क्यू, यहाँ आ जाएगा एम। अब मैच करते हैं, M U square epsilon naught twenty five rho Q R, yes यही आ रहा है बच्चों, ठीक है। हाँ भाई अगर कॉन्सेंट्रिक हो गई तो ए जीरो हो जाएगा, क्लियर है सबको, ठीक है। चलिए तो आगे चलते हैं इसके बाद। अब देखिए बच्चों ये जो क्वेश्चन है, हाँ ये क्या लिखा दिख रहा है आपको? इसको नहीं देखो, ये देखोगे तो फिर होगा नहीं आपसे, होता है कई बार आईआईटी लिखा हुआ दिख जाता है, ऐसा लगता है आईआईटी का है, हमसे नहीं होगा ये, नाम से ही ऐसा है ना, इमेज ही ऐसी बनी हुई आईआईटी की, हो जाएगा। बड़ा रद्दी सवाल है बच्चों, देखें देखिए क्या है यहाँ पर, दो है प्लस माइनस के कारण कैविटी बनी है और यहीं पे आपसे पूछा है फील्ड और पोटेंशियल, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड जीरो होती है क्या वहां पर? कहाँ पूछा है? ओवरलैपिंग रीजन में पूछा है। ओवरलैपिंग मतलब जो कैविटी बन जाएगी ना बच्चों, प्लस और माइनस की वजह से कैविटी, यहाँ पूछा है। बता सकते हैं आप इसका आंसर? पॉज कीजिए, देखिए खुद बताइए, फिर बताइए, मैच कीजिएगा। सनी मजा ही आ गया, अरे बेटा thank you बेटा, thank you, है ना, आ रहा है ना समझ में? सच में क्या पढ़ाते हैं, Allen is incredible, thank you बेटा, thanks for है ना अप्रीजिंग एलन, ठीक है। कब तक क्लास चलेगी? अरे बच्चों देखो मजा दिक्कत आ रही है तो सो जाओ, बाद में देख लेना रिकॉर्डिंग, जैसे मजा आ रहा है ठीक है रहो, बस थोड़ी देर की और बात है है ना, बस आ गए हम जहाँ तक का आज का टारगेट है। इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड हम जानते हैं कैविटी में क्या होता है, मैंने कहा था फील्ड यूनिफॉर्म डायरेक्शन फिक्स। तो देखो भाई इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड जीरो है क्या? बिल्कुल नहीं। इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल कांस्टेंट होता है क्या? देखो फील्ड कांस्टेंट होती है, पोटेंशियल नहीं होता। फील्ड अगर इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म है तो पोटेंशियल जो है it decreases in the direction of electric field, ठीक है। Electrostatic field is constant in magnitude, yes yes, ये अपना ऑप्शन था, यही यही हमने पढ़ा है।
Field है same direction, yes uniform direction, yes multiple choice है भाई, जेई एडवांस के मल्टीपल आ जाते हैं कई बार। क्या आंसर आना चाहिए? बी नहीं है, देखो ई कांस्टेंट है तो वी नहीं होता कांस्टेंट, दोनों में से एक ही रहता है भाई, ध्यान रखना है ना। यस, तो आंसर आएगा सी और डी, इसके आंसर आ रहे हैं अपने तो। यस वेरी गुड, सही है बच्चों। अरे क्या बोलते हो भाई, क्या बोलते हो? देखो बिना पेन चलाया किया है बच्चों, है ना। हाँ दो आंसर हैं इसके, ध्यान रखिएगा, ठीक है, सी और डी, जस्ट सी और डी। हम सुबह चार बजे तक पढ़ सकते हैं सर। कौन है? पीयूष कुमार। अरे बच्चों ग्रेट स्पिरिट, मजा आ गया सुन करके तो। तो मुझे लगता है कि मुझे भी है ना, आप लोग तैयार हो तो मुझे भी पढ़ाने के लिए तैयार रहना पड़ेगा ऐसा। <laughs> नहीं नहीं नहीं, अरे दया करेंगे बच्चों, ठीक है, ये तो जोश जोश में बोल देते हैं हम लोग, पर समझदारी ही कहती है कि हमारी और भी क्लासेस और भी सब कुछ रहता है, सब मेंटेन करना होता है, ठीक है, पर थोड़ा सा चलने, थोड़ा सा और, है ना। आइए अगला देखें। हाँ बच्चों इसमें भी ये वाला मत देखना, अरे ये लिखा हुआ मत देखना भाई, कर लोगे तुम लोग। 2015 जेई एडवांस लिखा देख लिया तो नहीं कर पाओगे, पर अगर ये नहीं देखोगे तो उड़ा दोगे इसको आप, सही कह रहा हूँ मैं, ठीक है। But sir advance question seems tough but you made them easy, thank you बेटा, थैंक यू। हाँ क्या बोलते हो, अगेन वही है, कैविटी डिस्ट्रीब्यूशन 2015 फिर पूछा है इन्होंने कैविटी में, बताओ ना इतनी बार पूछ चुके हैं, आईआईटी पीछे पड़ा है कैविटी के तो पता नहीं। आपको मेरा नमन, थैंक यू बेटा नमन। अब देखो भाई कैविटी में पूछा है, क्या बोलोगे अब आप यहाँ पे? Vector is uniform, its magnitude is independent of R2, but direction depends on R. अरे डायरेक्शन तो डिपेंड ही नहीं करता भाई, A पे डिपेंड करता है, गलत ऑप्शन है। Is uniform, magnitude depends on R2, uniform और R2 पे डिपेंड बिल्कुल नहीं करेगा, करता ही, ये भी गलत है बच्चों। Is uniform, its magnitude is independent of A, magnitude is independent of A, ये भी गलत है। अरे A पे तो डिपेंड करता ही है ना बच्चों, है ना, तो ये होगा, ध्यान रखें, ठीक है। डायरेक्शन डिपेंड्स ऑन ए, तो गलत। Is uniform and both its magnitude and direction depend on vector A, yes ये सही है, मैग्नीट्यूड ए पे डिपेंड करता है, डायरेक्शन वेक्टर ए पे डिपेंड करता है, ठीक है। आई थिंक डी वाला बिल्कुल सही ऑप्शन आएगा इसके अंदर, yes D will be the correct answer. यही कह रहा था मैं आपसे, अरे बात समझ में आ रही क्या? तो ये अपना जो आंसर आया है यही है सही आंसर है। और आप देखो बिना पेन चलाए हमने सॉल्व किया है। <clears throat> वॉइस चेंज हुई सी आ रही है ऑल ऑफ सडन, क्या हुआ, दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए। वॉइस प्रॉब्लम है क्या कुछ? चेक करते हैं, चेक करते हैं भैया, चेक करना है जरा थोड़ा, है ना, सही चलना चाहिए, आवाज़ बच्चों को बढ़िया आनी चाहिए। बच्चे बड़े मस्ती से पढ़ रहे हैं, फुल एकदम मन लगा करके, इतनी देर तक टिके हुए हैं। सबसे बड़ी बात तो ये है कि इतनी हिम्मत है बच्चों, मजा आ गया सही में बच्चों, सलाम है आपकी इस हिम्मत को। साउंड एक बार भैया सही कर ले जरा देख के, है ना। चलिए बच्चों अपन चलते रहते हैं, वो उनका कर लेंगे, है ना। आइए, हाँ बच्चों अब देखो, हाँ भाई शानदार ट्रिक आने वाली बच्चों आपके लिए, ध्यान रखना, बहुत शानदार, ठीक है। देखो बच्चों सिग्मा माइनस टू सिग्मा, ये आपके लिए शीट्स है, ई ए बी और सी पे पूछा, ध्यान रखें। प्लस के कारण क्या होता है बच्चों, अवे, ये कितनी हो जाती है भाई सिग्मा, तो sigma upon two epsilon naught, minus के कारण टूवर्ड्स, तो two sigma upon two epsilon naught, तो ऐड कर दें, क्या सेपरेट कर दें? सेपरेट करना पड़ेगा बच्चों। तो यहाँ पर क्या आएगा, इस डायरेक्शन में बचेगी टू माइनस वन, तो sigma upon two epsilon naught. ठीक है, कैसे कर रहे हैं देखें आप, बनाएँ इस पॉइंट पे, इसके कारण बच्चों अवे और इसके कारण टू वर्ड्स, टू वर्ड्स भी इधर ही आएगा, दोनों को ऐड कर दो भाई, तो ये दोनों जो है ये टर्म आ जाएगी three times sigma upon two epsilon naught. Clear है, है ना? सी पे निकालते हैं, प्लस के कारण इधर, माइनस के कारण इधर, यानी सी पर अगर देखें तो उधर, उधर कौन सी वैल्यू आ रही है, अवे, इसके कारण, तो sigma upon two epsilon naught, इधर आ रही है two sigma upon two epsilon naught. बच्चों जब डायरेक्शन देख लेते हैं ना तो साइन नहीं रखते, फिर ध्यान रखते, साइन का मतलब ये कि हमने डायरेक्शन उसका यूज कर लिया साइन डायरेक्शन देखने में। ठीक है, तो बस अब देखें इधर इधर मतलब माइनस में बचेगा, इस डायरेक्शन में बच जाएगा sigma upon two epsilon naught. तो देखें जरा क्या यही आंसर आ रहा है हमारे पास, थोड़ा ओवरलैप हो गया पर समझ जाना। Sigma by two epsilon naught आ रहा है, थ्री सिग्मा बाई टू और ये भी सिग्मा बाई टू एप्सिलॉन नॉट आ रहा है। अरे क्लियर है, है ना? ठीक है, तो ये ऐसे चल रहा है, ध्यान रखें। और देखते हैं इसके बाद सिस्टम, एक ये भी है ए बी और सी, ये कैपेसिटर सिस्टम है बच्चों, कैपेसिटर में यही होता है। यहाँ पर क्या होगा बच्चों, सिग्मा माइनस सिग्मा कर दिया, एक अवे एक टू एच दोनों बराबर, यहाँ फील्ड जीरो आएगी बच्चों। ठीक है, बी पे पर, बी पे देखो सिग्मा के कारण, प्लस के कारण अवे, माइनस के कारण यहाँ ऐड हो जाएगी बच्चों, और sigma upon two epsilon naught को टू टाइम्स अगर हम कर देंगे तो ये आएगा सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट. सही है, ठीक है। और सी पे क्या होगा बच्चों, देखो फिर वही बात है, अवे टुवर्ड्स, यहाँ भी वैल्यू क्या आएगी, जीरो आएगी। समझ गए, कैपेसिटर, कैपेसिटर बाहर फील्ड जीरो अंदर होती है, वो यही कॉन्सेप्ट है। ठीक है, तो ध्यान रखना। अरे इसके क्वेश्चन बहुत आसानी से होते हैं, देखो आप यही आंसर आ रहे हैं। अब हम एक ट्रिक की तरफ अप्रोच कर रहे हैं, बहुत शानदार ट्रिक है, ध्यान से समझिएगा बच्चों। ये चार्ज ऑन ऑल फेसेस अगर हमें निकालना, ट्रिक ही बनेगी इससे, देखना आप। तो क्या करना है बच्चों, ध्यान देना। हम क्या करते हैं, यहाँ पर क्यू माना, यहाँ पर माइनस क्यू हो जाएगा इंडक्शन से, यहाँ क्या हो जाएगा बच्चों, क्यू माइनस क्यू, और यहाँ क्या हो जाएगा बच्चों, क्यू टू प्लस क्यू हो जाएगा। मैं यहाँ का चार्ज यहाँ लिख देता हूँ, that is Q two plus Q. ठीक है, अब देखो, ठीक है बच्चों, हम जानते हैं पी पॉइंट मेटल में है, तो फील्ड जो होगी वो पी पर वो होगी जीरो। क्या होगी बच्चों, जीरो होगी पी पर फील्ड। अब देखो इन दोनों के कारण, देखो क्यू के कारण बच्चों अवे, माइनस के कारण टू, ये दोनों तो कैंसिल कर रहे हैं, फिर भी अब इन दोनों के कारण जीरो है, इसका मतलब ये दोनों भी कैंसिल करेंगे तभी तो जीरो होगा। यानी कि हम लिख सकते हैं Q one minus Q upon में आप वही लिखोगे two F two A epsilon, sigma को मैंने क्यू बाय ए लिख दिया बच्चों, है ना, ठीक है। और इक्वल टू यहां से क्या आ जाएगा बच्चों, Q two plus Q upon two A epsilon naught. हमने काटा, क्यू गया तो two Q will be equal to आएगा बच्चों Q one minus Q two, तो क्यू आ जाएगा अपॉन टू, है ना। चलिए क्यू वन माइनस क्यू की वैल्यू निकाल लें तो बच्चों ये क्यू वन माइनस क्यू इसको रख दें, सॉल्व करें तो ये आ जाएगा अपने पास बच्चों Q one plus Q two by two.
तो देखिए सारे आंसर आ जाएंगे आपके पास, ये आ गया, ये भी आ गया, अंदर माइनस चारों क्लियर है? क्लियर? चलिए अब देखते हैं, इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अब ये ट्रिक जो बन रही है उसको बहुत ध्यान से समझे बच्चों, बहुत ध्यान से, शानदार। ये क्या लिखा है, अगर पैरेलल प्लेट आ जाए पैरेलल, तो क्या बोला है, विथ नो एक्सटर्नल फील्ड, बाहर से फील्ड अगर नहीं लगती है, ध्यान रखें, तो charges on the first and last faces are equal and are given by sigma Q by two, sigma Q by two. बहुत ध्यान से समझ लीजिएगा इसको, ठीक है। बहुत शानदार है ट्रिक, ये ट्रिक ने बहुत ही कमाल कर रखा है। देखें आप क्या करेगी ट्रिक, फर्स्ट और लास्ट पे सिग्मा क्यू बाई टू लगाना, बहुत ध्यान से समझना। देखिए ये क्वेश्चन है आपके पास, अगर हमें ये करें, सॉल्व करें इसको, है ना, ठीक है, तो देखें आप sigma Q by two first और लास्ट पे, फर्स्ट और लास्ट बताओ टोटल कितना हुआ, तीन और दो पांच, पांच में से गया चार, चार का आधा हुआ टू, तो बच्चों ये आ गया टू क्यू और यहाँ पर भी आ गया भाई टू क्यू। क्लियर है? अब जो है बस लिखते चले जाएं, थ्री क्यू में से टू क्यू यहाँ आएगा, क्यू है ना, चार्ज कंजर्वेशन होना चाहिए, क्यू है तो यहाँ क्या आ जाएगा बच्चों, माइनस क्यू, माइनस क्यू पूरा यहाँ है तो यहाँ जीरो, यहाँ होगा जीरो और ये पूरा यहाँ मिल गया। अरे आ गया सारा आंसर। अरे बच्चों दैट इज द ट्रिक, ये बात समझ में आ रही है? चलिए तो आगे बढ़ते हैं, है ना, देख लेते हैं यहाँ पर, देखिए sigma Q I by two से हमने देखा है, है ना, ये आ गया। इस पे सारे देख लें, है ना, सारे चार्ज कैसे आएंगे ध्यान से समझिएगा। सिग्मा क्यू कर लेते हैं, माइनस छह माइनस दो माइनस आठ और प्लस तीन कितना हुआ, माइनस पांच, तो ये हो जाएगा minus five Q by two और यहाँ भी आ जाएगा माइनस का फाइव क्यू बाई टू। हाँ minus two Q, minus two में से माइनस टू पॉइंट फाइव इधर आ गया है, है ना, तो यहाँ क्या आ जाएगा टू पॉइंट फाइव, यानी ये आ जाएगा बच्चों क्यू बाई टू, है ना, minus two point five plus five minus Q, Q by two, यहाँ क्या आ जाएगा बच्चों minus of Q by two, total Q है, आधा यहाँ आ गया माइनस का, तो ये क्या आ जाएगा भाई थ्री क्यू बाई टू, है ना, three minus one two, two by two one, three Q by two, तो यहाँ क्या आ गया बच्चों माइनस का three Q by two, zero था तो यहाँ आ गया प्लस का थ्री क्यू बाई टू और यहाँ आ जाएगा minus three Q by two, यहाँ क्या आ जाएगा तीन बनाना है minus half, minus one point five है, तो ये क्या आ जाएगा four point five, four point five Q by two और यहाँ आ जाएगा बच्चों minus four point five Q by two, और देख लो ऐड कर देंगे तो ये आ गया आपका आंसर, समझ रहे हैं, ठीक है, तो ये आ गया बच्चों, ठीक है। तो इस तरीके से ये देखो सारे के सारे आपके पास है ना, यहाँ पर आंसर आ जाएंगे भाई, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, इसके बाद पोटेंशियल पे थोड़ा सा ध्यान देते हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल बच्चों, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। वॉइस गड़बड़ हो रही है क्या? वॉइस सही कर दो भैया, नहीं हो रही भाई? हो रही बच्चों, हो रही है ना, सही चल रही है। अब आ रही वॉइस सही आ रही क्या?
ठीक है, चलिए आगे चलते हैं इसके बाद में। काव्या सक्सेना, हाँ यस आया है बच्चों, ठीक है। एक मिनट, पीछे वाले आंसर में आंसर नहीं आ रहे क्या ये वाला? अच्छा हाँ, ये कुछ गड़बड़ हुई है। कितना हुआ? छः, अच्छा माइनस तो छः और दो आठ, माइनस का आठ, आंसर ये वाले आएंगे minus five Q by two. देखो कितना, अच्छा ये क्यू भी है, अच्छा ये रह गया है, ओके रुक जाओ, फिर वापस सॉल्व करना पड़ेगा बच्चों इसको। एक क्यू रह गया भाई, एक क्यू रह गया है, इसकी वजह से सब कुछ चेंज हो जाएगा। फिर से सॉल्व करते हैं। हाँ ये अगर क्यू रखा हुआ है तो, तो आंसर सही होना चाहिए। रुक जाओ एक मिनट, इसको सही करके ही रखेंगे। हाँ जी, ये आंसर में पॉइंट नहीं आ रहा है ना, हाँ ठीक है। कितना आ रहा है? चार माइनस आठ, तो माइनस चार का आधा हुआ माइनस दो, माइनस का टू क्यू, इधर का आएगा माइनस का टू क्यू, माइनस सारा यहाँ आ गया तो यहाँ जीरो, यहाँ भी जीरो, यहाँ कितना था क्यू, सारा यहाँ दिखेगा, यहाँ आएगा माइनस क्यू, यहाँ जीरो था तो ये प्लस क्यू, प्लस क्यू तो यहाँ क्या आएगा माइनस क्यू, तीन आना चाहिए तो यहाँ आएगा फोर क्यू और यहाँ आएगा माइनस फोर क्यू और दोनों मिला के माइनस सिक्स क्यू। यस ये आना चाहिए। फिर अगर ये क्यू था, मुझे ये जीरो दिख गया था, है ना, ये क्यू है, अगर ये क्यू है तो फिर देखो सारे चार्ज आ रहे हैं, Q minus Q minus Q, yes yes ठीक है, ठीक है बच्चों, है ना, यस कल वो क्यू की वजह से, यस ये, ये वाला क्यू मिस हो गया था, है ना। चलिए आगे चलते हैं, पोटेंशियल, ठीक है, पोटेंशियल से रिलेटेड कुछ देख लेते हैं बस, अब थोड़ा मैं ज़्यादा नहीं रुकूंगा यहाँ पर, इसको जल्दी खत्म करेंगे। तो बच्चों देखिए पोटेंशियल जो है दो तरीके से कैलकुलेट करते हैं, तो मैं यहाँ बताना चाह रहा था, या तो integration of K D Q by R, या फिर आप लगा लें माइनस ऑफ ये जो ई डॉट डी आर होता है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब जैसे कंटिन्यूस सिस्टम है, रॉड है, इसकी वजह से पोटेंशियल निकालना है तो ध्यान दीजिए वी आएगा, इंटीग्रेशन करना पड़ेगा क्योंकि हर पॉइंट अलग अलग डिस्टेंस पर है, ठीक है, ध्यान से समझ लें। तो यहाँ पर क्या होगा, एक एलिमेंट मानो यहाँ से एक्स डिस्टेंस पे मान लो, तो क्या आ जाएगा बच्चों, ये चार्ज कितना हो जाएगा इसका, Q by L into D X. अगर इसकी लेंथ जो है डी एक्स है, वन की लेंथ पे क्यू बाय एल होता है, और K Q by R, R मतलब एक्स, कहाँ से कहाँ तक लिमिट लगेगी, पहला एलिमेंट are पे है और अगला कहाँ है, एल प्लस आर पे। तो बच्चों ये आ जाएगा आपका K Q by L, one by X का क्या आ जाएगा बच्चों, L N L plus R by R. तो देख लेते हैं, यस बच्चों लॉग ई का मतलब नेचुरल लॉग ही होता है, ठीक है बच्चों, है ना। तो ये हो गया, इस तरीके से सॉल्व हो जाता है। अब बच्चों रिंग का पोटेंशियल है भाई, ध्यान रखिएगा, रिंग है, केवल एक एलिमेंट मानना है, सारे एलिमेंट सेम डिस्टेंस पर होते हैं। तो बच्चों क्या लिख देते हैं, के क्यू बाई आर, तो डी क्यू रखेंगे, पर सारा का सारा टोटल चार्ज क्यू है तो ये आ जाएगा।
के क्यू है। इसकी सबसे खास बात है बच्चों, ये स्केलर क्वांटिटी है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि नॉन यूनिफॉर्मली भी रखा हो ना तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता, यही फॉर्मूला वैलिड होता है। तो हम यही रखते हैं, same formula hold even if charge distribution is non uniform. तो देखिए आप ऐसे रखा हो चाहे ऐसे रखा हो, यही फॉर्मूला लगेगा, चाहे आर्क दिया हो चाहे कुछ भी दिया हो, फॉर्मूला यही लगेगा। ये सबसे बढ़िया बात है इसकी, समझ गए। आगे बढ़ते हैं। रिंग के एक्सिस पर बच्चों पोटेंशियल निकालना होता है। एलिमेंट माना और यहाँ पर अगर हमने लिखा डायरेक्टली तो ये लिखेंगे, पूरा सब कुछ फिक्स है, केवल इंटीग्रेशन डी क्यू का होगा, तो ये फॉर्मूला बनता है, ध्यान रखें। ग्राफ बनाना है इस फॉर्मूले से, एक्स को जीरो रखेंगे, मैक्सिमम वैल्यू है, एक्स इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी रखने पर सिमेट्रिक ग्राफ है और ये इस तरीके से ग्राफ बनता है। यहाँ पर ये जो ग्राफ बनता है ध्यान दें, ये पोटेंशियल वर्सेस एक्स या आर का ग्राफ ही मान लें, तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। पोटेंशियल एनर्जी चाहिए बच्चों, तो एनर्जी जो आती है वो V into point charge Q लगा करके आ जाएगी, ठीक है। तो एनर्जी बन जाएगी, ध्यान रखना, K Q Q by root over R square plus X square, ठीक है। काम पड़ने वाला इसका ध्यान दें। चलिए अब जैसे ये रखा है V A minus V B की अगर बात कर रहे हैं हम, है ना, तो हम यहाँ पर देख लेते हैं। ए पर पोटेंशियल लिखना है, ध्यान दें, ए, ए पर क्या पोटेंशियल आएगा खुद के कारण, तो बच्चों क्या आता है K Q by X zero कर दो तो के क्यू बाय are, इसके कारण भी यहाँ पर आएगा, ध्यान रखना है ना। टू क्यू दिया हुआ है तो plus K into two Q by, अगर ये रूट थ्री आर है तो R square plus root three R क्या होगा, टू आर, है ना। तो मैं इसको लिख देता हूँ that is two R. B पर लिखते हैं बच्चों सिमिलरली, यहाँ पर इसके खुद के सेंटर पे के इंटू टू क्यू है ना, के क्यू बाय are, तो ये हो गया। प्लस इसके कारण क्या होगा बच्चों, तो के क्यू बाय वही रूट ओवर, तो अगेन ये भी टू आर है, बस ये रहा। चलिए दोनों को माइनस कर देते हैं, ठीक है। तो ये के क्यू बाय are आ गया, के क्यू बाय are, तो अपने पास ये कितना आ गया है, ये कट के आ गया है two times K Q by R, ये कितना आ गया है टू और वन बाय टू यानी कि फाइव बाय टू, ये आ गया। क्या पूछा है, V A minus V B, तो two minus two point five minus point five, तो ये आ जाएगा बच्चों minus K Q by two R, ठीक है। यस देखिए यही आंसर आ रहा है बच्चों। अरे ठीक है, तो इस तरीके से ये सॉल्व होता है। डिस्क का आ जाए बच्चों, ये भी ध्यान रख लेना, रिंग के तरीके से ही हमने जैसे फील्ड बनाई थी वैसे ही हम इंटीग्रेशन कर रहे हैं। इसका फॉर्मूला याद रखें, एनर्जी के लिए चार्ज का मल्टीप्लाई, तो ये भी याद रखें, है ना, डरना नहीं है, डिस्क पे आता है कभी कभार क्वेश्चन तो बनाए, एनर्जी ये लिखना होती है बस, और ये इसका इस तरीके से ग्राफ बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट बच्चों होलो स्फीयर की बात करें, बस दो तीन चीजें है ना। होलो, होलो में क्या होगा बात को समझ लें, इसमें दो वैरायटी से ग्राफ बनाए हैं मैंने, ध्यान रखिएगा।
लेस देन आर पे चाहिए तो क्या होता है, ये E dot D R, E dot D R लगाते हैं इन्फिनिटी से आर, और अंदर, अंदर क्या होता है, फील्ड जीरो होती है, ध्यान रखिएगा ये टर्म जीरो होने की वजह से सिर्फ और सिर्फ इसका इंटीग्रेशन होता है K Q by R, constant, पूरा सेंटर से बाहर तक जो है वो कांस्टेंट चलेगा, ध्यान रखना है ना। तो के क्यू बाय आर यहाँ से कांस्टेंट और बाहर आउटसाइड भी निकाल लेते हैं, ऑन द सरफेस पे ये वैल्यू आई जाती है K Q by R, surface पे वही वैल्यू आ रही है जो अंदर है। आउटसाइड चलते हैं आर ग्रेटर देन आर, अब बच्चों ये फील्ड जीरो नहीं होती, ध्यान रखना ये वाली आउटसाइड की फील्ड हम जानते हैं K Q X by R cube, put करें तो अपना ये आंसर आ जाता है, ध्यान रखिए के क्यू बाय है ना आर, आउटसाइड यही आता है इनवर्सली, ठीक है। तो अगर हम देखें ध्यान से समझिएगा है ना, तो ये हो गया अपने पास। अच्छा यहाँ पर तो आउटसाइड की बात हो रही है, आउटसाइड के लिए क्या करेंगे, शेल, शेल का तो हम जानते ही हैं, आउटसाइड तक लाना है तो आउटसाइड के लिए जो है केवल यहाँ से आर रख लेंगे और ई की वैल्यू क्या होती है K Q by R square. तो आउटसाइड पॉइंट के लिए it behaves like a point charge, point charge की तरफ की ही फॉर्मूले लगेंगे जब बाहर लिखना पड़ेगा, तो यही फॉर्मूले आ रहा है के क्यू बाय आर. याद रखना hollow sphere, solid sphere, outside point जो होते हैं उनके लिए पॉइंट चार्ज के फॉर्मूले होल्ड होते हैं बच्चों, ठीक है। सॉलिड स्फीयर के लिए भी बच्चों यही कहानी है, लेस देन जब हमें रखना होगा तो बच्चों बस यहाँ चेंज आता है, ये वाला फंक्शन मैं आपसे कह रहा था K Q X by R cube, ये जीरो नहीं होता है, इस वजह से ये एक फॉर्मूला शानदार बन के आएगा जो अंदर का फॉर्मूला है बस। बाकी सेंटर पे, हाँ अब इसमें खास बात है, सेंटर पे जब आप आर जीरो रखोगे तो बच्चों हमें फील आता है सॉलिड स्फीयर के सेंटर पे क्या होता है, पोटेंशियल जीरो, ऐसे फील आती है। कई बार पूछता हूँ बच्चों से पहले जब आंसर यही देते हैं, ये जीरो नहीं होता बच्चों, सबसे ज़्यादा होता है, और तो और डेढ़ गुना, 1.5 times value at the surface. Potential energy चाहिए three by two times K Q Q by R, तो बस ये होता है, और आर लग दें तो ये वाला के क्यू बाई आर. बाहर देखेंगे तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल, सेम वही मेथड है, सिर्फ अंदर चेंज आता है, बाकी पहले वाला ही है। तो ग्राफ बनाए तो देखिए ऐसा ग्राफ है। अच्छा पिछले वाले में ग्राफ हमने आधे पोर्शन का बनाया था क्योंकि अलग-अलग जगह अलग-अलग मिलता है, कई बार हाफ पोर्शन का ग्राफ मिल जाता है, यहाँ हमने लेफ्ट का भी बना दिया, तो मैंने दोनों वैरायटी दिखा दी आपको। सेंटर पे सबसे ज़्यादा वैल्यू है 1.5 के क्यू बाई आर, है ना, बाकी सब ये रहा, ठीक है। तो ये रिजल्ट याद रखें आप, ये बहुत काम आने वाले हैं, अपने को ध्यान दें। बच्चों एक क्वेश्चन है, शानदार क्वेश्चन होता है, ध्यान रखिएगा। एक स्फीयर है, पूरा उससे भरा हुआ है चार्ज से, अब एक पॉइंट मास प्लस चार्ज है, उसको फायर किया है, क्या वेलोसिटी से फायर करें, two R distance from the centre से, ठीक है। Minimum velocity so that it can penetrate R by two distance of the sphere, R by two तक चला जाए, बस ये देखना है। देखिए कैसे करते हैं बच्चों इसको, तो बात को समझें, ये कहानी थी, यहाँ से क्या वेलोसिटी है ना, बात करते हैं, वेलोसिटी we दे दी, यहाँ तक पहुँच जाए वापस घूम के आ जाए, ऐसा बोला है। एनर्जी कंजर्वेशन होता है बच्चों, कुछ नहीं है। इनिशियली क्या करना है, हाफ एम वी स्क्वायर की तो हो गई काइनेटिक, पोटेंशियल क्या हो जाएगी भाई, चार्ज क्यू है तो बाहर क्या होती है बच्चों, तो के क्यू बाय डिस्टेंस यानी टू आर, और चार्ज कितना है इसका, स्मॉल क्यू प्लस क्यू, ठीक है। यहां पहुंचा, काइनेटिक तो हो गई बच्चों zero, potential, potential inside, inside के लिए पोटेंशियल का फॉर्मूला लगाना पड़ता है अंदर, जो अभी मैंने ब्लॉक वाला बताया था आपको।
ये होता है बच्चों K Q Q by two R cube और ये होता है बच्चों three R square minus distance का स्क्वायर, डिस्टेंस है आर बाई टू, तो आर बाई टू का क्यूब क्या हो जाएगा बच्चों, आर क्यूब बाय एट, नहीं आर स्क्वायर है सॉरी, तो ये हो जाएगा अपने पास आर बाई टू का होल स्क्वायर, इसका मतलब ये हो जाएगा R square, R by two का square R square by four, ठीक है। बस अब सॉल्व कर लेते हैं, अपना आंसर आ जाएगा बच्चों half M V square equal to, यहाँ से आ गया बच्चों K Q Q by two R cube, है ना, यहाँ से क्या आ गया है ट्वेल्व माइनस वन, तो eleven R square by four, है ना, और ये टर्म हम इधर ले आए तो ये आ गया K Q Q by two R. तो बच्चों एक बार देख लेते हैं, half M V square will be equal to, हाँ ये क्या आ गया बच्चों आर कटा, K Q Q by R common, K Q Q by two R को भी कॉमन ले लेते हैं, चलिए टू आर, यहाँ से क्या बच गया बच्चों टू आर आ गया, इससे ये कटा, यहाँ बचेगा eleven by four minus one, तो eleven by four minus one का मतलब सेवन बाय फोर, है ना। तो टू से टू अगर हम कट कर दें, है ना, आर तो रहेगा, सॉरी आर नहीं कटेगा, तो बाकी बस मास का डिवाइड करें और इस टर्म्स में देखो seven Q Q, seven Q Q upon four, K को रखा है फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, इसलिए बन गया है सिक्सटीन पाई एप्सिलॉन नॉट और एम आर और रूट लग गया है। देखिए यही आंसर आ रहा है। अरे ठीक है बच्चों, ठीक है, हाँ, तो बस यही इसके अंदर ध्यान रखना होता है। मैं यही सिखा रहा था, पोटेंशियल इनसाइड वाला एक क्वेश्चन मैंने इसलिए करवाया है, इस टाइप के क्वेश्चन की प्रैक्टिस करें, ये ऐसे क्वेश्चन कभी भी आ जाते हैं, गलत नहीं हो, क्योंकि अंदर वाला पोटेंशियल यूज़ करना हमें जब कम आता है तो दिक्कत आ जाती है। तो ये वो वैरायटी है जहाँ पर फिर बच्चों को दिक्कत आती, गलत होता है, तो मैंने यही सिखाया है। देखो खास तौर से ये टर्म इनसाइड द सरफेस का पोटेंशियल, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं बच्चों। इसके बाद लॉन्ग वायर का पोटेंशियल डिफरेंस अगर हमें देखना हो बच्चों, है ना, तो ये लगा देते हैं फील्ड, और अपने पास डेल्टा वी इंटीग्रेशन से आता है टू के lambda R B by R A, ठीक है। तो ये आ गया है, इस तरीके से रहता है, साफ साफ रिजल्ट याद रखना है, तो ये आ जाता है। सिमिलरली लार्ज प्लेन शीट है बच्चों, इसकी फील्ड होती है sigma by two epsilon naught, तो डिफरेंस निकालते हैं अपन, तो ये आ जाता है E into D sigma by two epsilon naught R minus R, मतलब R B minus R A. बस बच्चों होने ही वाला है, बस खत्म ही है लगभग लगभग, ठीक है। तो एक ये रिंग है बच्चों, ये निकालना speed of the charge particle when it reaches centre of the ring, ठीक है, ध्यान दें बस, है ना, ये क्वेश्चन, इसके बाद एक और है, खत्म, ध्यान दें। अब ये ऐसे क्वेश्चन है, यहाँ भी बच्चों को दिक्कत आती है क्योंकि ये वर्क एनर्जी थ्योरम के क्वेश्चन हैं, एनर्जी कंजर्वेशन के क्वेश्चन हैं, इसमें मिक्स है बच्चों सब कुछ। कोशिश करना इसको कैसे करते हैं, एक बार बस एक दो क्वेश्चन हो रहे बच्चों, बस ज़्यादा नहीं रोकूंगा आपको, ठीक है। आइए सॉल्व करते हैं। क्या है, रेस्ट से रिलीज किया है, जब ये सेंटर से पास हो जाए तब हमें बताना है इसकी स्पीड, एनर्जी कंजर्वेशन लगाना है, कुछ नहीं करना है बच्चों। तो देखिए इनिशियली क्या थी, केवल पोटेंशियल एनर्जी थी। क्या होता है, पोटेंशियल इनटू चार्ज, रिंग के एक्सिस पे के क्यू और चार्ज क्या है माइनस, तो ये माइनस क्यू अपॉन कितना हो गया बच्चों अगेन टू आर, अरे root over R square plus root three R का स्क्वायर है ना, ये था इक्वल टू, जब ये चार्ज प्लस है माइनस है ये यहाँ से पास हो रहा होगा, क्या पूछा स्पीड के काइनेटिक स्पीड, तो हाफ एम वी स्क्वायर, यहाँ पोटेंशियल क्या आ जाएगी बच्चों K Q Q by R, centre पे के क्यू बाय आर होता है, ठीक है। सॉल्व कर लें बच्चों, इधर ले आते हैं तो अपने पास आ जाएगा half M V square equals to K Q Q by R minus K Q Q by two R. तो सॉल्व करें तो बच्चों हाफ एम वी स्क्वायर ये आ जाएगा K Q Q by two R, two से टू कटा, देखें स्पीड का आंसर हमारा यही आ रहा है, yes K Q Q by M R. Clear है बच्चों, इस टाइप के क्वेश्चन आपको करना आने चाहिए, ठीक है। चलिए ये वही है वायर वाला फॉर्मूला है, तो ये हमारे पास डायरेक्ट अपना फॉर्मूला आ गया था, डेल्टा वी हमने पढ़ा था याद है, two K lambda L N R two by R A, यानी ये टू आ जाएगा, बस बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व होता है बच्चों इससे, है ना। तो ये रहा, देखिए सेम आ रहा है अपना, क्लियर है बच्चों। चलिए आज के लिए बच्चों इतना ही हम रखेंगे, दो पार्ट में जो हमने पढ़ा है, आज का पार्ट हमने यहीं तक रोका है, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा, मज़ा आया होगा। वो ही क्वेश्चन और वही हमने एरिया ज़्यादा कवर किए हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं, बच्चों को दिक्कत प्रॉब्लम भी ज़्यादा आती है। I think आप रिलेट कर पाए होंगे, ज़रा मुझे लिख के बताइए कमेंट में, क्या आप इसको रिलेट कर पाए अपने प्रॉब्लम से। यस गर्ग जो आप लिख रहे हो बेटा, डायपोल नेक्स्ट वाले कल वाले सेशन में आएगा, क्योंकि आज तो पहुंच नहीं पाएंगे है ना डायपोल पे, डायपोल नेक्स्ट वाले कल के सीक्वेंस में आएगा। आज है ना कोशिश तो मैंने पूरी की है बच्चों आपको समझाने की कि ये कॉन्सेप्ट वैसे रिलेट करूं जिसमें आपको अपनी प्रॉब्लम दिखाई दे कि यार यही तो वो कॉन्सेप्ट है जहां मैं अटकता हूं, है ना। तो I hope बच्चों को मज़ा आया होगा, समझ में आया होगा, और सबसे बड़ी बात है आपके लिए फ़ायदेमंद रहा होगा, बेनिफिशियल रहा होगा। Yes sir, yes sir, thank you, yes absolutely बेटा, बहुत अच्छा लग रहा है सब देख करके कमेंट्स आपके कि यस मज़ा आ रहा है आप लोगों को, है ना। चलिए बच्चों तो आज का सेशन इतना ही, कल हमारा ये पार्ट टू आने वाला है, तो स्टे ट्यून्ड। ये भी I hope, I think बिल्कुल डेफिनेटली मैं मानता हूं कि ये भी आपके लिए बहुत अच्छा होगा। तो जो बच्चे एकदम बढ़िया से कर रहे थे मेहनत, ईमानदारी से सॉल्व किया, उन्हें मुझे पूरा भरोसा है कि आपको समझ में आया होगा। और क्या आपको फील आ रहा है कि यस सर स्मार्टली हमने काफ़ी कुछ कवर कर लिया है। और जो प्रॉब्लम वाली एरिया रहते हैं कि ये कॉन्सेप्ट वो कॉन्सेप्ट वहाँ उलझा देते हैं, ये नहीं समझ में आता है, वो मैंने यहाँ पे लिए हैं आपके सामने। जेईई मेंस के, जेईई एडवांस के क्वेश्चन भी अपन ने लेकर के सॉल्व किए हैं। तो I hope आपको ये सब क्लियर हुआ होगा। प्रतिभा, जो प्रॉब्लम थी वो सब क्लियर, मज़ा आ गया। यस बेटा, thank you बेटा, मेहनत हमारी सफल हो रही है, ये मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो ओके बच्चों, फिर ज़्यादा परेशान नहीं करूंगा, ज़्यादा नहीं रोकूंगा मैं आपको। यस आपकी भी क्लास है, हमारी भी क्लास है, ठीक है ना। तो यहीं तक रखते हैं, बाकी कल वाले सेशन में मिलते हैं बच्चों। तो स्टे ट्यून्ड, एंजॉय बच्चों, ठीक है, keep rocking, keep enjoying. Okay बच्चों, गुड नाइट।